Hello everyone, welcome to Aurous Academy. हम लोग आज की क्लास में जो चैप्टर देखने वाले हैं वो है P block elements. P block elements JEE mains 2024 के रिस्पेक्ट में जैसा आने वाला है उस एंगल से अपन बात करेंगे। इसके पहले तक अगर अपन बात करें तो बहुत सारा पोर्शन इंक्लूड था, लेकिन अभी रिसेंट जो जेईई मेंस होने वाला है उसमें most of the portion deduct कर दिया है। कुछ थोड़े बड़े टॉपिक ही बचे हैं, जैसे जनरल इंट्रोडक्शन बचा है, सम ट्रेंड्स बचे हैं, कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज बची है। बहुत आसान सा चैप्टर है, स्कोरिंग है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप कम से कम तीन क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं और जो आसानी से हो जाएंगे। मेरे साथ आप पी ब्लॉक सीखने वाले हैं और बहुत आसानी से हम ये आ, कवर कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपन पी ब्लॉक एलिमेंट्स। सबसे पहले हम देख लेते हैं पी ब्लॉक एलिमेंट्स का क्या जनरल इंट्रोडक्शन। अच्छा, पी ब्लॉक एलिमेंट्स में क्या क्या इंक्लूड है भाई? ग्रुप 13 से लेकर ग्रुप 18 तक के एलिमेंट्स जो है वो सारे के सारे कंबाइंडली क्या बोलते हैं अपन उन्हें? पी ब्लॉक एलिमेंट्स। अच्छा, ग्रुप 13 टू 18 ही क्यों है भाई? क्योंकि देखो पी सबसेल जो होती है ना उसमें टोटल छः इलेक्ट्रॉन आते हैं और ऐसे एक एक करके स्टेप वाइज जब आप फिलिंग करोगे तो टोटल आपके छः बन जाएंगे ग्रुप। तो 13 से लेकर 18 तक के एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं? पी ब्लॉक एलिमेंट्स। अच्छा, इन पी ब्लॉक एलिमेंट्स में एक खास बात और क्या है, इनमें मेटल्स हैं, इनमें नॉन मेटल्स हैं और इनमें मेटलॉइड्स भी हैं। केवल मेटल्स नहीं है, केवल नॉन मेटल्स नहीं है, साथ में मेटलॉइड्स भी हैं। एस ब्लॉक की बात कर लेते हैं, डी ब्लॉक की बात कर लेते हैं, जहां टोटली सब मेटल है तो काफ़ी हद तक सिमिलैरिटी मिल जाती है प्रॉपर्टीज़ में, लेकिन पी ब्लॉक की केमिस्ट्री थोड़ा टफ पड़ने वाली है। लेकिन अभी अच्छी बात यह है कि जेई ने कंपाउंड्स और रिएक्शंस काफ़ी कुछ हटा दिए हैं, इसलिए काफ़ी आसान भी हो गया ये। आगे की अगर अपन बात करते हैं, आ, पहले एलिमेंट्स हमें पता होना चाहिए। ग्रुप 13 से ग्रुप 18 में कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, एकदम कंठस्थ होना चाहिए, क्योंकि सारी बातें इन्हीं एलिमेंट्स में होनी है, इन्हीं की प्रॉपर्टीज़ में होनी है, इन्हीं के ट्रेंड्स में होना है। सो एलिमेंट याद कर लेते हैं। एक बड़ा आसान सा तरीका है एलिमेंट याद करने का। जैसे ग्रुप 13 की अगर अपन बात करते हैं तो ग्रुप 13 में क्या क्या है उसके लिए मैं एक कोड बताता हूँ आपको। एक बताता हूँ मैं आपको, जैसे कि ग्रुप 13 को याद करना है तो एक अच्छा सा तरीका बताता हूँ। आप क्या खरीदो, मार्केट जाओ, बैगन ले लो, आलू खरीद लो, बैगन आलू और गाजर, बैगन आलू गाजर लिया, इन हमने कहाँ रख लिया इनको, थैला। बैगन आलू गाजर खरीद के थैला में रख लिया। कोड क्या बन गया अपना, बैगन आलू गाजर इन थैला। बड़ा आसानी से याद हो जाएगा। कैसे? देखो, बैगन बोरोन हो जाएगा, आलू एल्यूमिनियम हो जाएगा, गाजर गैलियम हो जाएगा हमारे लिए, और इनका मतलब है इंडियम, थैला मतलब क्या है, थैलियम। इस तरीके से आसानी से एलिमेंट याद हो गए। बैगन आलू गाजर इन थैला, boron aluminium gallium indium and thallium. एकदम कंठस्थ होना चाहिए, एकदम फटाफट दिमाग से निकलना चाहिए ना, बिल्कुल याद होना चाहिए। 14 की बात कर लेते हैं। 14, 14 में कहें शिव जी सुनो पार्वती। आ, तरीके सबके अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन एक तरीका मेरे पास भी, आप इसे देख सकते हो। कहे शिव जी सुनो Parvati, carbon silicon germanium tin and lead, carbon silicon germanium tin and lead, बोलना नहीं है भाई। 15 की बात कर लेते हैं, इसके लिए भी एक कोड है मेरे पास, नाना पाटेकर, हाँ वही नाना पाटेकर, मूवी वाला नाना पाटेकर, और उसका एक दोस्त है असरानी, नाना पाटेकर और असरानी, तीनों के तीनों बेकार लोग हैं, इसलिए सब बेकार अपन ऐसा बोल देते हैं। सो नाना पाटेकर असरानी सब, यानी एस बी, एस बी मतलब एंटीमनी, बेकार, बेकार का मतलब हो गया हमारे लिए बिस्मिथ। सो याद रखना है, नाना पाटेकर असरानी सब बेकार, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. 16 की बात कर लेते हैं भाई, ग्रुप 16, ग्रुप 16 के लिए एक तरीका है। देखो भाई, मुन्ना भाई स्टाइल में चीटिंग करोगे तो पिटोगे, यानी ओल्ड स्टाइल से टीपोगे तो पिटोगे। सो ओल्ड स्टाइल से टीपोगे यानी टेलूरियम, पिटोगे यानी पोलोनियम। तो oxygen, sulphur, selenium, tellurium and polonium. 17 की बात करते हैं, 17 की बात करते हैं। 17 के लिए भी कोड है बढ़िया सा। फिर कल बाहर आई आंटी, फिर कल बाहर आई आंटी, फिर कल यानी क्लोरीन, बाहर ब्रोमीन, आई का मतलब आयोडीन है, आंटी से मैं 80 लिख रहा हूँ और आंटी जनरली, जनरली बच्चों को डरा रही है, अब मतलब है आंटी अपनी थोड़ी रेडियो एक्टिव टाइप की है भाई, है ना, मजाक कर रहा हूँ मैं, ध्यान रखना जरा इसको। अच्छा, इसमें पोलोनियम भी रेडियो एक्टिव है और रेडियो एक्टिव के लिए अपन क्या कर लेते हैं, स्टार लगा देते हैं। 18 एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं तो ये नोबल गैसेस कहलाते हैं और इसमें क्या-क्या आता है बात कर लेते हैं। तो हीलियम को मैंने थोड़ा साइड में रख दिया, उसका कारण यह है कि हीलियम पीरियड 1 का एलिमेंट है और यहाँ पर boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine ये सब के सब पीरियड 2 के एलिमेंट्स हैं। तो हीलियम पीरियड 1 का था इसलिए अलग कर लिया। हीलियम के अलग कर लिया का मतलब यह है कि हम उसे भी इंक्लूड करेंगे, बट अगर हम फ्लोरीन के साथ हीलियम को मैच करेंगे तो वो एक पीरियड में नहीं आने वाला है। तो हाँ, इंक्लूड जरूर कर लिया लेकिन अलग से लिख दिया। एंड देन हीलियम के बाद क्या हमारे पास, नियॉन है हमारे पास इस ग्रुप में, आर्गन है हमारे पास, क्रिप्टन है हमारे पास, जेनॉन है हमारे पास एंड रेडॉन है हमारे पास। और रेडॉन एक बार फिर रेडियो एक्टिव है। तो ये एलिमेंट्स हमें एकदम कंठस्थ कर लेने हैं। अच्छा, नाम वाम की बात करते हैं थोड़ा सा। बोरोन पहला मेंबर है इसलिए जनरली ग्रुप 13 को अपन बोरोन फैमिली बोलते हैं। यहाँ पर कार्बन पहला मेंबर है इसलिए ग्रुप 14 को हम क्या बोलते हैं, कार्बन फैमिली। फैमिली मतलब ये पूरा एक परिवार। ग्रुप 15 को नाइट्रोजन फैमिली बोलते हैं, ग्रुप 16 को ऑक्सीजन फैमिली भी बोल सकते हैं, ग्रुप 17 फ्लोरीन फैमिली। लेकिन ज़्यादा कॉमन टर्म जो है, ज़्यादा यूजफुल जो टर्म है, ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है वो है हैलोजन फैमिली। एंड ठीक है, ऐसे ग्रुप 18 को हम नोबल गैस फैमिली बोलते हैं। इनके और भी नाम होते हैं, वो हम एक एक करके आगे देखने वाले हैं। नोबल गैसेस। तो सबसे पहला काम था हमको ये एलिमेंट्स एकदम याद करने थे। सो फाइनली हमें याद रखना भैया, पी ब्लॉक में ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक के एलिमेंट है, मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स है, मेटलॉइड्स है। इस वजह से इनकी केमिस्ट्री टफ है, कॉम्प्लिकेटेड है, एक्सेप्शंस है, बहुत कुछ देखने मिलेगा। लेकिन अच्छी चीज़ क्या है, जेईई 2024 में बहुत सारी चीज़ें कट हो गई है, और कट हो गई है तो अब चीज़ें थोड़ी हो गई है आसान। पहले एलिमेंट्स याद करना था, वो हमने कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं अपन।
नेक्स्ट, पूरे पी ब्लॉक को समझने में इस, इस पर्टिकुलर फंडे की बहुत जरूरत पड़ेगी यार। इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या होता है? इनर्ट पेयर इफेक्ट के बिना चैप्टर में ट्रेंड समझना बड़ा मुश्किल काम होगा, इसलिए पहले अच्छे से हम एक बार इनर्ट पेयर इफेक्ट की फीलिंग ले लेते हैं। फीलिंग से मतलब क्या है जरा, फीलिंग से मेरा मतलब क्या है, इसको थोड़ा समझते हैं। देखो मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर ग्रुप 13 की बात की जिसमें क्या क्या था, बोरोन है ना, बैगन, आलू, याद करो जरा, गाजर, इन, थैला, थैला मतलब क्या था, थैलियम। ओके, इनके जरा एटॉमिक नंबर लिख लेते हैं। बोरोन का 5 होता है और ट्रिक क्या होती है, रूल क्या होता है, इसमें 8 ऐड कर दो तो ये 13 आ जाएगा। यहाँ से हमने एक 8 ऐड कर लिया। इन जनरल पी ब्लॉक के लिए आपको याद रखना है, पी ब्लॉक के लिए ग्रुप नंबर 13 से लेकर ग्रुप नंबर 17 तक पहले एलिमेंट में आप 8 ऐड कीजिए और उसके बाद वाले एलिमेंट्स में 18 18 एंड 32 32 ऐड करके आप उनका एटॉमिक नंबर निकाल सकते हैं। तो बोरोन 5 आ गया था अपना, एल्यूमिनियम आ गया 13, है ना। अभी इसमें 18 और ऐड कर लेते हैं, 18 ऐड कर लेते हैं तो गैलियम आ जाएगा 31 एंड देन फर्दर और 18 ऐड कर लेंगे अपन तो 31 प्लस 18 ये कितना हो जाएगा भैया 49। और अब इसके बाद ध्यान रखना है नेक्स्ट जो अब हमें ऐड करना है वो है 32, तो 32 और ऐड कर लेते हैं इसमें। देखिए 9 2 11 ये हो जाएगा आपका, 4 3 7 और एक कैरी 1 18 81 ये आ गया। तो सबके एटॉमिक नंबर हमने निकाल लिए। अब देखो ऑब्जर्व करना है, थोड़ा ध्यान देना जरा, इनर्ट पेयर इफेक्ट की अगर फीलिंग लेनी है ना तो थोड़ा ऑब्जर्व करना पड़ेगा अपन को भाई। इसको हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, इसको अपन बाद में भी देख सकते हैं। सबसे पहला काम ये है कि आपको थोड़ा सा हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन और जेनॉन के एटॉमिक नंबर याद कर लेने हैं। शॉर्ट कॉन्फ़िगरेशन अगर लिखना है तो इनके एटॉमिक नंबर याद करने से फायदा मिलेगा। हीलियम का कितना था भाई, 2 था, इसमें कितना ऐड करेंगे अपन, 8, कितना हो जाएगा नियॉन का 10, फिर 8 ऐड कर लें 18, 2 मैं 8 ऐड कर लिया, फिर 8 ऐड कर लिया, देन फर्दर अब क्या ऐड करेंगे 18, 36, फिर 18 ऐड करें 54। जेनॉन के बाद हमारे पास और भी एलिमेंट है, रेडॉन वगैरह है, जिसमें और 32 ऐड करके हम निकाल सकते हैं। ओके, तो इसका यूज कैसे करना है, जैसे फॉर एग्जांपल हम इसकी बात करते हैं, पीरियड 2 का एलिमेंट है, उसके लिए इनर्ट गैस हमने हीलियम ले लिया, हीलियम है ना, ग्रुप 13 का जनरल कॉन्फ़िगरेशन की अगर अपन बात करें तो N S two N P one लिखते हैं हम लोग, और ये जो कॉन्फ़िगरेशन है ये वैलेंस सेल का होता है। वैलेंस सेल मतलब जो आखिरी वाली सेल है उसमें है ना, मतलब आउटर सेल में 3 इलेक्ट्रॉन है, 2 एस में और एक पी में है अपना। तो यहाँ पे अपन बोरोन में देखो पहले ही 2 इलेक्ट्रॉन तो दिखा चुके हैं, अब अपने को क्या दिखाना है, टू एस टू और टू पी वन दिखा देंगे और एक बार काउंट कर लेंगे जरा, काउंट कर लें जरा, यहाँ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, 2, 2 यहाँ हो गए और एक यहाँ हो गया, 5, ठीक है, सही जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी एल्यूमिनियम में चलो जरा देखो क्या होता है, हीलियम के बाद क्या आएगा अब अपना नियॉन, नियॉन में हमने लगा दिया आगे एक एक एन की वैल्यू बढ़ाते जाते हैं, जैसे जैसे हम नीचे उतरेंगे एन की वैल्यू बढ़ती जाएगी। So three S two three P one आ जाएगा। चेक करें जरा ये कितना सही है, ये 10 हो गया, ये two plus one thirteen, okay ये भी ठीक लगा मुझे, कोई दिक्कत नहीं है। गैलियम में चलते हैं जरा, नियॉन के बाद अब नेक्स्ट इनर्ट गैस आप क्या ले लोगे, आर्गन, और जब आप आर्गन लेंगे और एन की एक वैल्यू बढ़ाएंगे तो यहाँ फोर एस टू लिखना चाहेंगे, यहाँ फोर पी वन लिखना चाहेंगे।
और जब ऐसा करेंगे तो आर्गन में देखो इलेक्ट्रॉन कितने हैं, अठारह अठारह, बीस, इक्कीस, कुछ गड़बड़ है, है ना। टोटल इकतीस होने चाहिए थे, हो इक्कीस रहे हैं, मतलब कुछ तो घोटाला है भाई। वो घोटाला एक्चुअली क्या है कि यहाँ फोर एस के पहले एक थ्री डी फुली फिल्ड होता है, और अब आप दोबारा काउंट करेंगे तो आपको देखने में मिलेगा हाँ भाई अब बराबर इकतीस हो गया है। इंडिया में देखते हैं फिर, तो इंडिया में क्या ऑब्जर्वेशन मिलते हैं, हीलियम ले लिया था, नियॉन ले लिया था, आर्गन ले लिया था, अब क्रिप्टन ले लेते हैं। नेक्स्ट इनर्ट गैस क्या है, क्रिप्टन। थ्री डी के बाद क्या आएगा, ठीक ऐसे ही फोर डी लगा लेते हैं, फाइव एस टू लगा लेते हैं और फाइव पी वन लगा लेते हैं और चेक कर लेते हैं कितना सही है ये। Thirty six, ten, forty six, forty eight and plus one, forty nine आ गया, बढ़िया है, ओके। और ठीक है, एक बार थैलियम को भी देख लेते हैं। तो थैलियम में हम इनर्ट गैस जो ले लेंगे, नियरेस्ट इनर्ट गैस वो है जेनॉन। अब यहाँ पर अगर हम एन की एक वैल्यू, एक एक वैल्यू बढ़ा देते हैं तो फोर डी की जगह क्या आ जाएगा भाई, फाइव डी आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा सिक्स एस टू और सिक्स पी वन आ जाएगा। अच्छा, एक बात और ध्यान देनी है, ये जो एन की मैक्सिमम वैल्यू है ये पीरियड नंबर भी है, इसका मतलब है बोरोन सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, एल्यूमिनियम थर्ड पीरियड का, गैलियम फोर्थ पीरियड का, इंडियम फिफ्थ पीरियड का, एंड फाइनली थैलियम किस पीरियड का है, सिक्स्थ पीरियड का एलिमेंट है। अच्छा, यहाँ पर अपन को एक बार जरा चेक करना चाहिए, काउंटिंग चेक करना चाहिए, क्या ये सही पर 81 हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। जेनॉन कितना था अपना, 54 था भाई, उसमें 10 ऐड कर लो, 54 10 कितना हो गया, 64 प्लस 2 66 प्लस 1 67, टोटल 81 है। 14 का घोटाला है भाई, 14 का। और ये 14 गए कहाँ? तो यहाँ पर भी ऐसा होता है, एक फोर एफ सब सेल है जो फुली फिल्ड होती है, फोर एफ फोर्टीन। तो ये तो पहली बात हमने कॉन्फ़िगरेशन लिखा, और इस कॉन्फ़िगरेशन से इनर्ट पेयर इफेक्ट का क्या लेना देना है, अब उसको पे काम करते हैं अपन। इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, इस चीज को हटा लेते हैं पहले, है ना, जरा ध्यान देंगे हम इसको कैसे समझ सकते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट को। यहाँ पर हम सभी को पता है कि स्क्रीनिंग जो पावर है या स्क्रीनिंग की जो अपन बात करते हैं, स्क्रीनिंग का जो ऑर्डर होता है, सबसे अच्छी स्क्रीनिंग करता है S then P then D, और सबसे पुअर स्क्रीनिंग होती है एफ की। और ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनका शेप इरेगुलर होता जाता है, डिफ्यूज्ड होता जाता है। एस सिमेट्रिकल है, स्फेरिकली सिमेट्रिकल है, तो न्यूक्लियस के आसपास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑल राउंड क्या है, एकदम सेम है। पी डी एफ में फिर क्या होता है, शेप डिस्टॉर्ट होने लगता है या बोले इरेगुलर होने लगता है, इस वजह से क्या होता है, स्क्रीनिंग पावर अच्छी नहीं होती है। अच्छा, अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें, इस एलिमेंट गैलियम को ध्यान से देखें, गैलियम में आप क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हो कि ये जो वैलेंस सेल का इलेक्ट्रॉन है फोर एस टू और फोर पी वन, ये दो, उसके पहले थ्री डी फुली फिल्ड है यहाँ पर। अब डी तो भर गया, डी दस इलेक्ट्रॉन आ गए, उसके साथ साथ यहाँ पर दस प्रोटॉन भी आए होंगे। पर एक दिक्कत है यहाँ पर, क्या है, दस इलेक्ट्रॉन आए, दस प्रोटॉन आए, पर ये दस इलेक्ट्रॉन आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन को अच्छे से क्या नहीं कर पा रहे होंगे, अच्छे से नहीं कर पा रहे होंगे सील्ड, उनको नहीं कर पा रहे होंगे स्क्रीन। तो फिर ये जो एस वाला है जो न्यूक्लियस के थोड़ा पास है, न्यूक्लियस उसको थोड़ा इफेक्टिवली ज्यादा अच्छे से पुल करने लग जाएगा।
अगर ऐसा है तो फिर हम जैसे ही नीचे जाएंगे फोर डी की स्क्रीनिंग और पुअर होती जाएगी, मतलब फाइव एस और स्ट्रांगली पुल होता जाएगा ऐसा। और अगर हम यहाँ पर पहुंचेंगे थैलियम तक, तो थैलियम तक तो कहानी काफी काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगी। यहाँ एफ की भी पुअर स्क्रीनिंग है, डी की भी पुअर स्क्रीनिंग है। एफ में टोटल 14 इलेक्ट्रॉन है, डी में 10 इलेक्ट्रॉन है। मतलब आपके पास एक तरह से 24 ऐसे इलेक्ट्रॉन है जिनकी वजह से 24 प्रोटॉन बढ़े, पर वो 24 प्रोटॉन वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को स्ट्रांगली पुल कर रहे हैं अपनी तरफ। पर ये जो 24 इलेक्ट्रॉन है उन वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को अच्छे से क्या नहीं कर रहे, स्क्रीन नहीं कर रहे हैं, इसलिए ये काफी टाइटली, काफी स्ट्रांगली न्यूक्लियस इसको पुल करने लगेगा। होगा क्या इससे, जब हम ऊपर से नीचे जाएंगे, ऊपर से नीचे जाएंगे तो हमें पता लगेगा कि अगर मान लेते हैं कि इनको प्लस थ्री स्टेट शो करना है जिनका configuration N S two N P one है, तो प्लस थ्री आएगा कैसे? अगर एन एस को अपन ड्रॉ कर लें तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन है, पेयर्ड है, और एन पी की अगर अपन बात कर लें तो एन पी सबसेल में तीन ऑर्बिटल है जिसमें एक इलेक्ट्रॉन ये रहा। तो इसे एक इलेक्ट्रॉन को हम लूज कर दें या इससे बॉन्ड बना लें, प्लस वन स्टेट आ जाएगा हमारा। लेकिन अगर मुझे प्लस थ्री बनाना है तो फिर मुझे इस पेयर्ड को अनपेयर्ड करना पड़ेगा, उसमें एनर्जी लगेगी और ज़रूरी है कि ये आसानी से पेयर्ड से अनपेयर्ड हो पाए तभी ऐसा हो पाएगा। लेकिन जब हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि लगातार न्यूक्लियस क्या कर रहा है, इस four S, five S, six S के इलेक्ट्रॉन को टाइटली अपनी तरफ खींच रहा है। खींचने की वजह से ये वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट क्या हो जाएंगे, इनर्ट हो जाएंगे, ऑलमोस्ट इनर्ट, मतलब ये पार्टिसिपेट करना बंद कर देंगे बॉन्डिंग में। और अगर बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करना बंद कर देंगे तो फिर सिंपल सी बात है प्लस थ्री शो नहीं कर पाएंगे, कर भी पाएंगे तो उतना थर्मोडायनेमिकली या काइनेटिकली फेवरेबल टाइप का नहीं होगा। तो ओवरऑल अपन को यहाँ से एक इंपॉर्टेंट बात समझ में आ रही है, जो ये समझ में आ रही है कि किसी भी ग्रुप में पी ब्लॉक में हम नीचे चलते हैं। अच्छा, किसी भी ग्रुप से मेरा मतलब ग्रुप 18 नहीं होगा, ग्रुप 18 एक अलग कहानी होगी। जनरली हम ग्रुप 13 से 16 या ग्रुप 13 से 17 की बात करते हैं। ग्रुप 18 की कहानी एकदम अलग है क्योंकि वहां सारे नॉन मेटल है, वहां कोई मेटल नहीं है, वहां कोई मेटलॉइड नहीं है। तो यहाँ पर अपन बात कर रहे थे, जब अपन नीचे जा रहे थे, ऊपर से नीचे जाएंगे तो होगा क्या अपना, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्लस वन की स्टेबिलिटी हम देखेंगे कि क्या होने वाली है, बढ़ने वाली है, क्योंकि जैसे हम ऊपर से नीचे आएंगे ये इनर्ट होते जा रहे हैं, एस वाले, केवल पी वाले पार्टिसिपेट करेंगे, और जब केवल पी वाले पार्टिसिपेट करेंगे तो प्लस वन ज़्यादा ज़्यादा फ्रीक्वेंटली ऑब्जर्व किया जाएगा। और ठीक ऐसे ही प्लस थ्री की स्टेबिलिटी हम देखेंगे घटने वाली है, और कारण वही है क्योंकि ये इनर्ट होते जा रहे हैं। इनर्ट होने से क्या होगा, इनका बॉन्डिंग में पार्टिसिपेशन बंद हो जाएगा। And this effect is called inert pair effect. और ये बहुत काम की चीज़ है, हमें बहुत अच्छे से इसको याद रखना है। इसके अलावा हम एक चीज़ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं, आप इसे एक बार देख लीजिए, अगर आपको कुछ डाउट है तो आप बता सकते हैं। होपफुली ये सभी को एकदम समझ में आ गया होगा, है ना। इनर्ट पेयर इफेक्ट से क्या होना है, हायर स्टेट की स्टेबिलिटी डाउन द ग्रुप घटनी है, हायर स्टेट की डाउन द ग्रुप घटनी है नहीं, हायर स्टेट की डाउन द ग्रुप बढ़नी है, लोअर स्टेट की डाउन द ग्रुप बढ़नी है। हाँ, कंफ्यूज कंफ्यूज कंफ्यूज। देखो अब मैं इस कहानी को बता दूं फिर से, हमेशा ध्यान रखना है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा पार्टिसिपेट करेंगे या कम पार्टिसिपेट करेंगे, नीचे जाओगे तो कम पार्टिसिपेट करेंगे, कम पार्टिसिपेट करेंगे तो क्या होगा, लोअर स्टेट आएगा, और ज्यादा पार्टिसिपेट करेंगे तो क्या होगा, हायर स्टेट आएगा। तो टॉप टू बॉटम जाएंगे तो क्या होगा, लोअर स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी और हायर स्टेट की स्टेबिलिटी घटेगी। तो मैंने थोड़ा कंफ्यूज करके वापस क्लियर किया, ये ध्यान रखना है अब अपन को। आगे बात करते हैं। तो जनरल इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। इस ग्रुप में कुछ कहानियाँ हैं जो कहानियाँ सबके लिए सेम होगी, उन कहानियों को पहले थोड़ा देख लेते हैं। जैसे कहानी में पहला पॉइंट क्या है अपने पास, first member, first member of each group from 13 to 17 differ in many respect from other members of their respective groups because of following reasons. हाँ भाई, कुछ कारण है जिससे पहला मेंबर थोड़ा पिनका हुआ है अपने ही ग्रुप वालों से। पिनका हुआ का मतलब मेरे लिए ये है कि जो नियम बनाए हैं कि ये प्रॉपर्टीज होना चाहिए, ऐसा नहीं होगा, वो थोड़ा डिविएट कर रहा होगा प्रॉपर्टीज में। उसके कारण क्या है? मेन मेन कारण जो लगभग सब में एप्लीकेबल है, फर्स्ट मेंबर पे एप्लीकेबल है। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले बात करते हैं स्मॉल साइज। स्मॉल साइज वाली फीलिंग ले लो। देखो पहला वाला जो मेंबर है, पहला वाला जो मेंबर है हर ग्रुप का, उसका एक बेसिक बात आपको ध्यान रखना है, वो एक्सेप्शनली साइज में छोटा है। इस बात को ऐसे समझो कि जब मैं फ्लोरीन से क्लोरीन गया तो 64 से कितना हो गया, 99। अच्छा, यहाँ पर जब आप चेंज देखोगे तो थोड़ा ज्यादा दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे चेंज थोड़ा कम होता जाएगा। मतलब पहला वाला मेंबर अगर हम मान लो उल्टा कर लें, यहाँ से यहाँ चलना चालू करें, यहाँ से यहाँ चलना चालू करें, और मुझे फीलिंग आ रही है कि यार पहले करीब 20 पिकोमीटर का डिफरेंस है, फिर 15 का है, तो मैं उसके बाद लास्ट वाले एलिमेंट यानी इस केस में फ्लोरीन का प्रिडिक्ट करूँगा तो शायद 70 80 के आसपास मैं प्रिडिक्ट कर पाऊँगा। लेकिन आया कितना, 64। 64 एक्सेप्शनली साइज में छोटा। छोटू बोल बोल के चिढ़ाओगे अगर तुम पहले वाले मेंबर को, पिनक जाएगा। बस यही एक कारण है, एक्सेप्शनली स्मॉल साइज। तो ये ध्यान रखना है, साइज में बहुत छोटा होता है पहला member, exceptionally small size, exceptionally small size और स्मॉल साइज फर्क है भाई। ट्रेंड के हिसाब से स्मॉल साइज नहीं है, जितना सोचा था उससे भी कम है, और इसी वजह से उसकी काफी प्रॉपर्टीज में वेरिएशंस मिलेंगे अपन को। हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फंडा बड़ा साफ है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है आपके साइज के होती है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। साइज अगर छोटा होगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी अपनी, ज्यादा ही होगी। तो साइज क्या हो रहा है, छोटा हो रहा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी। हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी, इसका भी फंडा साफ है, आयनाइजेशन एंथैल्पी भी साइज के क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अगर साइज छोटा होगा तो क्या होगा, जो वैलेंस सेल वाला इलेक्ट्रॉन है, जो सबसे दूर इलेक्ट्रॉन है, न्यूक्लियस उसको अच्छे से पकड़ के बैठा है, निकलने ही नहीं दे रहा है, बहुत एनर्जी देनी पड़ रही है तब जाके निकल रहे हैं, तो फिर क्या होगा, प्रॉपर्टीज में फर्क पड़ जाएगा, आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। Absence of vacant d orbital, ये बात तो एकदम अच्छे से याद रखें कि पीरियड 2 एलिमेंट्स में क्या नहीं होता, no vacant d orbital, no vacant d orbital. अच्छा होता क्या है फिर, बात क्या है ना, डी ऑर्बिटल थर्ड पीरियड के एलिमेंट से स्टार्ट होती है, तो इनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है। अब हुआ क्या, इससे हुआ ये कि ये कुछ ऐसी बात हो गई हमारे लिए कि इनके पास इलेक्ट्रॉन तो है, बट उस इलेक्ट्रॉन को पेयर्ड करने के लिए, अनपेयर्ड से अनपेयर्ड करने के लिए जगह नहीं है। अब जगह नहीं है तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना पाएँगे, तो फिर इनके बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी, कोवैलेंसी मैक्सिमम बॉन्ड जो एक एटम बनाता है वो एक तरह से क्या हो जाएगी, लिमिट आ जाएगी उसमें, है ना। तो ऐसा आप देखोगे कि maximum covalency of second पीरियड एलिमेंट आप ऑब्जर्व करोगे वो आएगी फोर, और कुछ केस में तो फोर भी नहीं होती। बोलने के लिए हम जरूर फोर बोल देंगे, लेकिन ऑक्सीजन वगैरह आप देख लो, बहुत ही रेयर है ऐसे कोई एग्जांपल आपको याद होंगे या मिल जाएँगे जहाँ पर फोर बॉन्ड होंगे, बट हाँ ऑन पेपर तो ये चार बॉन्ड तक बना सकता है। आगे की बात करते हैं, आगे क्या है भाई, मेटेलिक कैरेक्टर। मेटेलिक कैरेक्टर मैं आपको बोलता हूं कि आप एक छोटी सी बात याद रखें कि मेटेलिक कैरेक्टर भी साइज के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये दोनों इन्वर्सली थे, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था। मेटल वो अच्छा जो जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा भाई, मेटल वो अच्छा जो जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा। जल्दी कौन देगा? उसका साइज बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि साइज बड़ा होने से क्या होगा, न्यूक्लियस से उसका जो इलेक्ट्रॉन है ना वैलेंस सेल वाला, वो दूर होगा। अभी दूर होगा तो जल्दी निकल जाएगा, जल्दी निकलेगा तो जल्दी रिएक्ट करेगा, रिएक्टिविटी भी ज्यादा। तो डाउन द ग्रुप क्या होता है, जनरली साइज बढ़ता है क्योंकि सेल्स के नंबर बढ़ते हैं। सेल्स के नंबर बढ़ने से क्या होगा, metallic character decreases down the group. क्या डाउन द ग्रुप डिक्रीज होगा? नहीं, यहां गलत है, ये गलत है। क्या होगा, ये मेटेलिक कैरेक्टर आपका इंक्रीजेस डाउन द ग्रुप। जानबूझकर मैंने ये लिखा था ताकि मैं आपको ये बता पाऊं। तो अब एकदम ध्यान रखना है, रीजन क्या है metallic character down the group बढ़ने का, इंक्रीज इन साइज, साइज में लगातार क्या होना, इंक्रीज होना, आयनाइजेशन एनर्जी का क्या होना, घटना। तो ये कुछ बेसिक बातें थी, है ना। कुछ और आगे बात करते हैं अपन, आगे चलते हैं। ओके, जनरल इंट्रोडक्शन में और आगे कंटिन्यू करते हुए फर्स्ट मेंबर को देखो जरा। First member of a group differ from heavier members. Heavier member कौन से हैं भाई? वो लास्ट लास्ट वाले, लास्ट लास्ट वाले कौन से वाले? आ, जैसे बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम छोड़ दो, इंडियम, थैलियम की बात कर रहे हैं मेनली अपन। तो हैवियर मेंबर्स डिफर करते हैं किस एबिलिटी में, क्योंकि फर्स्ट मेंबर बहुत अच्छे से क्या बना लेता है, P pi P pi multiple bond बनाने की टेंडेंसी ज्यादा होती है। आप देखो carbon carbon multiple bond pi bond, यहाँ पाई बॉन्ड, यहाँ पर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का पाई, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का पाई, एग्जिस्ट करते हैं, स्टेबल होते हैं। वेरस हैवियर मेंबर्स के पाई स्टेबल नहीं होते। कारण क्या है? फिर से वही, न्यूक्लियस से आप जितना दूर जाओगे तो क्या होगा, आपका पी ऑर्बिटल का साइज बढ़ेगा और साइज बढ़ने से ओवरलैपिंग इफेक्टिव नहीं होगी, तो आपका जो पाई बॉन्ड है उतना स्टेबल होगा नहीं। तो आप मोस्टली देखो, ऐसा आप ऑब्जर्व करोगे, नाइट्रोजन आपने कई बार देखा है N triple bond N, N two molecule के फॉर्म में एग्जिस्ट कर जाता है, वेरस फॉस्फोरस नहीं करता, पी ट्रिपल बॉन्ड पी नहीं करता, क्योंकि फॉस्फोरस के पास है थ्री पी ऑर्बिटल, इस फॉस्फोरस के पास भी है थ्री पी ऑर्बिटल, तो थ्री पी थ्री पी। और यहाँ पर अगर अपन बात करते हैं इस नाइट्रोजन की, तो इस नाइट्रोजन को देखो आप ध्यान से, इस नाइट्रोजन में टू पी है, इस नाइट्रोजन में भी क्या है, टू पी है। तो टू पी टू पी की ओवरलैपिंग अच्छी है, साइज छोटा है, बढ़िया इफेक्टिव ओवरलैपिंग है, इसलिए इनका पाई स्टेबल है। लेकिन यहाँ पर जैसे जैसे साइज बढ़ेगा ओवरलैपिंग क्या होती जाती है, पुअर होती जाती है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड फैल सा जाता है, तो ओवरलैपिंग रीजन में कम से कम आता है। इसके अलावा और बात करते हैं, पर हैवियर मेंबर के पास फिर एक दूसरी खास बात आ जाएगी जो अपने किसके पास नहीं है, फर्स्ट मेंबर लोअर मेंबर के पास। हैवियर मेंबर क्या बना सकते हैं, D pi D pi bond बना सकते हैं, उनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है भाई। पी पाई डी पाई भी बना सकते हैं, डी ऑर्बिटल है उनके पास। फर्स्ट मेंबर नहीं बना पाएगा, उसके पास डी ऑर्बिटल ही नहीं है, अब डी है ही नहीं तो सवाल ही नहीं उठता बनने का। Heavier member D pi D pi बना लेंगे, पी पाई डी पाई बना लेंगे, बट एक समस्या है, डी ऑर्बिटल की जो एनर्जी है थोड़ी क्या होती है, पी ऑर्बिटल से ज्यादा। तो डी ऑर्बिटल की एनर्जी ज्यादा होगी तो उसको कंट्रीब्यूशन जो होगा स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल में कम होगा, मतलब वो पाई सिग्निफिकेंस का नहीं रह जाएगा। बना तो दो पर स्टेबिलिटी में ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि एनर्जी ज्यादा है, डी ऑर्बिटल की एनर्जी ज्यादा है। तो ये कुछ बेसिक जनरल इंट्रोडक्शन की अपन ने बात की जो हमें पूरे के पूरे पी ब्लॉक में देखने को मिलने वाली है। आगे की बात करते हैं। हाँ जी, एक और छोटी सी बात कर लेते हैं। यहां पर क्या है, पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट हर एक ग्रुप का अपन ने लिख लिया है, हर एक का ध्यान देना भाई, है ना। और उनमें कुछ स्टेबल है, हाँ कुछ लेस स्टेबल है, तो उनको भी मार्क कर लेते हैं क्योंकि उसके बेस पे काफी कहानी सुलझेंगी आगे। आ ग्रुप 13 की बात कर लेते हैं। ग्रुप 13, ग्रुप 13 की अगर अपन बात करेंगे तो ग्रुप 13 याद करो क्या था, वैलेंस सेल का कॉन्फ़िगरेशन होता है उसका N S two N P one. इधर से उधर जाओगे ना, एक एक करके भरता जाएगा। तो अगला इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा भाई, पी में ही जाएगा, एन पी टू, फिर कहाँ पहुंच जाएगा, N S two N P three, ठीक ऐसे एन एस टू, है ना, यहाँ पर एन पी थ्री आ गया, ठीक ऐसे चलता जाओगे N S two N P and so on. हमें इसकी जरूरत नहीं है, हमें बस किसी एक को अच्छे से ऑब्जर्व कर लेना है। मान लो अपन इसको ऑब्जर्व करते हैं, क्या हो अगर ये अपने पूरे वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में लगा दे, कैसे लगा देगा, एस के और पी के, तभी लगा पाएगा जब ये आसानी से पेयर्ड से अनपेयर्ड हो पाए। और उसके लिए क्या जरूरी है कि ये वाला जो है ना, ये वाला, इस वाले एन एस के इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस बहुत स्ट्रांगली पुल ना करे, पुल करेगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। अगर नहीं करता तो एक ग्रुप पे ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा, वो होगा अपना प्लस थ्री। और अगर ये वाला पार्टिसिपेट करना बंद कर दे तो दूसरा स्टेट हमेशा क्या आएगा, अदर स्टेट क्या आएगा अपना, अदर स्टेट की अगर अपन बात करें तो वो आ जाएगा प्लस वन। प्लस वन क्यों आएगा? क्योंकि जब ये पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो केवल ये करेगा, और ये करेगा तो केवल प्लस वन आएगा। अब थोड़ा ऑब्जर्व करो, इनर्ट पेयर इफेक्ट को लगाओ यहाँ पर। जब अपन ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो हम देख पा रहे हैं boron plus three minus three दोनों शो कर पा रहे हैं, aluminium plus three, gallium plus three and so on, इस तरीके से प्लस थ्री माइनस थ्री। यहाँ पर जो रेड रेड सर्कल्स आपको दिख रहे हैं वो स्टेबल स्टेट है। बोरोन का आपको स्टेबल फॉर्म क्या दिख रहा है, plus three, aluminium plus three state ज्यादा स्टेबल, गैलियम प्लस थ्री, और गैलियम वही प्राणी है जिसके बाद इनर्ट पेयर इफेक्ट थोड़ा डोमिनेट होने लगता है। गैलियम से ही स्टार्ट होता है क्योंकि गैलियम में ही जाके हमने देखा था थ्री डी आता है, थ्री डी टेन आता है, और थ्री डी की क्या होती है स्क्रीनिंग, पुअर। लेकिन इंडियम और थैलियम में हम जाएंगे तो इंडियम का अभी भी प्लस थ्री स्टेबल बना हुआ है। थैलियम में जाकर इनर्ट पेयर इफेक्ट बहुत डोमिनेट कर रहे हैं और फाइनली उसका ज्यादा स्टेबल स्टेट क्या मिल रहा है, प्लस वन। यहां पर चलते हैं जरा ग्रुप फोर्टीन में चलते हैं। ग्रुप फोर्टीन में क्या ऐसा हो रहा है देखो, अगर अपन ये दोनों इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल के क्या कर दें, लगा देते हैं बॉन्डिंग में, तो प्लस फोर शो कर लेंगे फिर अपन। एस वाला अगर किसी वजह से नहीं कर पा रहा हो, किसी वजह से का मतलब क्या है, पुअर स्क्रीनिंग से पकड़ लिया न्यूक्लियस ने अच्छे से, नहीं नहीं जाना ही नहीं तेरे को, अलाउ ही नहीं है तेरे को, तेरे को अलाउ ही नहीं है का मतलब क्या है, इफेक्टिव, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इनमें बढ़ गया। क्यों बढ़ गया? क्योंकि इसके जो अंदर वाले इलेक्ट्रॉन थे, डी वाले, एफ वाले, वो क्या कर रहे थे, इसको स्क्रीन नहीं कर पा रहे थे। तो अगर एस वाला ना करे तो प्लस टू पॉसिबल हो जाएगा फिर।
अब देखो जरा कार्बन में क्या क्या है, प्लस फोर है, प्लस टू है, माइनस टू है। अच्छा माइनस वाइनस वाले स्टेट जो है वो भी आएंगे, पर अभी अपन जरा हायर और लोअर स्टेट के एंगल से देखें जरा, वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे देखें जरा, silicon plus four minus four and so on, ऐसा सभी के साथ दिख रहा है, है ना। यहाँ प्लस फोर भी है, माइनस फोर भी है, ऐसा। पर आप ऑब्जर्व करो जरा स्टेबल स्टेट क्या आ रहा है, रेड वाला कार्बन प्लस फोर में ही ज्यादा स्टेबल है, सिलिकॉन जर्मेनियम टिन तक कहानी प्लस फोर ही चली, यहां और यहां की कहानी सेम है, पर लेड में जाके प्लस टू ज्यादा स्टेबल हो गया, लेड में जाकर प्लस टू ज्यादा स्टेबल हो गया। मतलब लेड अगर प्लस फोर में है तो प्लस टू में जाना चाहेगा भाई, क्योंकि प्लस टू उसका ज्यादा स्टेबल है। और अगर लेड प्लस फोर से प्लस टू जाएगा तो खुद ही दिमाग लगाओ ना क्या होगा, रिड्यूस हो रहा है, तो जो रिड्यूस होगा वो कैसा बिहेव करेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। मतलब लेड अपना प्लस टू में क्या है, प्लस टू में स्टेबल है, प्लस फोर में क्या है, एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्यों? खुद रिड्यूस होगा, दूसरों को ऑक्सीडाइज करेगा, जो इलेक्ट्रॉन फेंक के मारेगा लेड गेन कर लेगा। यहां की बात कर लेते हैं, ग्रुप 15 की बात कर लेते हैं। अब ग्रुप 15 में देखो nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. याद करो जरा, याद करो, नाना पाटेकर, असरानी, सब बेकार, सब के सब बेकार लोग थे। तो क्या क्या पॉसिबल था भाई, plus five, minus three and so on. अच्छा ये प्लस फाइव कहां से आ गया, प्लस फाइव एक्चुअली ऐसे आ गया क्योंकि अपना ये एन एस वाला दिख नहीं रहा था, अब दिख गया है ना। तो पांच तो ही हो गए, पांचों अगर लगा दे बॉन्डिंग में तो नहीं लगा पाए इसको तो प्लस थ्री हो जाएगा। एक तरीका और है, अब चूंकि अपने वैलेंस सेल में कितने हो गए हैं टोटल पांच, जब हमारे पास वैलेंस सेल में पांच हो जाएं तब हमारे पास एक ऑप्शन और है, आठ करने का, पांच देना तीन लेना, पांच देना तीन लेना, सुनने में अच्छा लग रहा है तीन लेना। तो यहां पर धीरे धीरे नेगेटिव स्टेट्स की स्टेबिलिटी भी बढ़ेगी और टेंडेंसी भी बढ़ेगी, इसलिए यहां पर एक माइनस थ्री भी मिल जाएगा। माइनस थ्री फॉस्फोरस के लिए भी मिल गया, आर्सेनिक के लिए भी मिल गया, एंटीमनी के लिए भी मिल गया, बिस्मथ के लिए नहीं मिल रहा यार। क्यों नहीं मिल रहा बिस्मथ के लिए, क्या परेशानी है बिस्मथ को? मेटल है, डाउन द ग्रुप अभी थोड़ी देर में हम देखने वाले हैं, मेटालिक कैरेक्टर बढ़ेगा। बिस्मथ को इलेक्ट्रॉन देना पसंद है, लेना पसंद नहीं है, नेचर मेटालिक है, नेचर मेटालिक है, ध्यान रखो। तो बिस्मथ में माइनस थ्री रेयरली ऑब्जर्व किया जाता है, का मतलब ये नहीं हो ही नहीं सकता। अच्छा स्टेबिलिटी की बात कर ले, नाइट्रोजन का यार स्टेबल स्टेट क्या है, जीरो, एन टू, खुश, बढ़िया खुश। Phosphorus plus five, arsenic plus five, antimony plus five और इन दो के लिए प्लस थ्री भी ठीक ठाक स्टेबल है, मतलब इक्वली स्टेबल टाइप की चीज है। बिस्मथ में क्या आ गया, प्लस थ्री स्टेबल, यहाँ प्लस फाइव नहीं है, यहाँ प्लस थ्री है। कारण क्या है फिर से, इनर्ट पेयर इफेक्ट, भूलना मत, इनर्ट पेयर इफेक्ट के बेसिस पे बहुत सारी कहानी हो जाएंगी अपनी। आगे बढ़ते हैं जरा, 16 को मैंने इंक्लूड नहीं किया है यहाँ पर, 17 की और बात कर लेते हैं। 16 भी हालांकि सेम ही है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, आप देख लो जरा, इनके वैलेंस सेल में एन एस टू और एन पी फाइव होने वाला है। अभी वैलेंस सेल में 7 इलेक्ट्रॉन है, क्या करें, एक लेने में तो बहुत भलाई दिख रही है क्योंकि जल्दी से ऑक्टेट हो जाएगा, तो सबके सब माइनस वन भी शो कर रहे हैं। अच्छा fluorine only minus one show करेगा, ये ध्यान रखना भैया, ओनली। लेकिन बाकी जो है क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, कपड़े बदलने की जगह है उनके पास, और कमरे हैं, जा जाके अलग अलग कमरों में बदल लेंगे। मेरा मतलब है कि उनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल आ जाएगी तो वो अपने पेयर्ड को अनपेयर्ड कर लेंगे।
पी वाले को भी अनपेयर्ड कर लेंगे, एस वाले को भी कर लेंगे, तो वो अदर स्टेट भी शो कर देंगे, plus one, plus three, plus five, plus seven भी शो कर लेंगे। थोड़ी देर में अपन इन सबको और डिटेल में देखने वाले हैं। तो अभी एक इतना, इतना बेसिक आइडिया अपन को लगने लग गया होगा, हाँ चल क्या रहा है चैप्टर में, क्या क्या जरूरत पड़ेगी चैप्टर में, जरूरत क्या क्या पड़ेगी, इनर्ट पेयर इफेक्ट की जरूरत पड़ेगी, स्टेबल स्टेट की जरूरत पड़ेगी, टॉप टेन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की जरूरत पड़ेगी साहब, टॉप टेन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट याद रखना है, अभी वो याद कर लेते हैं अपन। इसके अलावा कौन एम्फोट्रिक है, कौन एसिडिक है, इसको और याद कर लें, फ्लो बन जाएगा, बढ़िया आसानी से मजे मजे में हो जाएगा। तो मैं अब आपको क्या करता हूं, यहां पर, यहां पर मैं आपको एक टॉप टेन एलिमेंट्स याद करने की ट्रिक भी बता देता हूं, उसके बाद हमें मजा ही आ जाएगा एकदम। देखो जरा, सो टॉप टेन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स। अच्छा हंसना वसना नहीं है ना, कोड है, कोड एकदम चिल रहना, चिल। देखो क्या है कोड टॉप टेन इलेक्ट्रोनेगेटिव का, क्या नहीं करना है अपने को अभी भैया, जेई का पेपर देने जा रहे हो ना, जेई का पेपर देने जा रहे हो, थोड़ा सीरियस रहना, सीरियस। तो क्या नहीं करना है, फन नहीं करना, मजे नहीं करना बेवजह के, नकल सवाल ही नहीं उठता ना, बियर, हाँ बियर, बियर, फन, नकल, बियर प्रतिबंधित। और एक सबसे डेंजरस चीज मार्केट की, इश्क नहीं करना। और नहीं करना क्या है अपन को, पहलवानी भी नहीं करना है, करना ही नहीं है ना। वो एक एक रख, रख लेगा ना तो गड़बड़ हो जाएगी ना। तो क्या नहीं करना है, फन, नकल, बियर, इश्क, पहलवानी नहीं करनी है। इसे कैसे याद हो जाएगा, देखो जरा, फन, एफ ओ एन, याद हुआ, फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव, देन उससे कम ऑक्सीजन, उससे कम नाइट्रोजन, नकल, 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 ये रहा nitrogen chlorine, nitrogen chlorine, beer मतलब ब्रोमीन है भाई, और इश्क का मतलब क्या है, आई एस सी, और पहलवानी का मतलब है पी एच। तो ये टॉप टेन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट याद करने से ऑर्गेनिक में भी भला होगा, बड़ा फायदा होगा। क्या याद करना है अपन को, सबसे टॉप, सबसे टॉप में कौन है इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट में, fluorine, then oxygen, nitrogen, chlorine, same same, bromine, इश्क में आई एस सी और पहलवानी में पी एच। अच्छा एक बात और, पॉलिंग स्केल में इनकी वैल्यूज जो आती हैं वो भी देख लेते हैं। तो पॉलिंग स्केल में जो वैल्यूज हैं, पॉलिंग स्केल में जो वैल्यूज हैं, फ्लोरीन को दिया है फोर, है ना, रिलेटिव होगा क्योंकि कोई यूनिट तो है ही नहीं। ऑक्सीजन को लगभग three point five, nitrogen three and three, chlorine भी सेम है तो फिर सेम ही आएगा। ब्रोमीन का टू पॉइंट एट है भाई, टू पॉइंट एट है ब्रोमीन का, ध्यान रखना जरा। आयोडीन, सल्फर और कार्बन तीनों का टू पॉइंट फाइव होता है, पर एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, आयोडीन का एक्चुअल में होता है टू पॉइंट फोर, कोड बिगड़ जाएगा, रिटर्न ही जाएगा, इसलिए मैंने उसको इस कोड में फिट करने के लिए अभी लिख दिया। रियलिटी में टू पॉइंट फोर होता है, कुछ बुक्स में टू पॉइंट फाइव भी लिखा है। पहलवानी टू पॉइंट वन और टू पॉइंट वन फॉस्फोरस और हाइड्रोजन। तो ये टॉप टेन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट याद कर लो, काम आएगा, बहुत आसान हो जाएगा अपना चैप्टर। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं अब आगे क्या बोला गया हमसे।
हाँ जी, फाइनली ग्रुप थर्टीन स्टार्ट करते हैं। बोरोन का परिवार देख लेते हैं अच्छे से, बोरोन फैमिली में क्या कहानियाँ हैं, रहस्य क्या है उसके, जरा देखते हैं, देखते हैं। हमने ये काम कर रखा है ऑलरेडी, याद करो एटॉमिक नंबर बोरोन क्या था, पाँच, फिर आठ ऐड कर दो तेरह, फिर अठारह ऐड करना, आठ मत करना, अठारह ऐड करना, अठारह, आठ मत करना, ध्यान देना थोड़ा। इकतीस, अब अठारह ऐड कर लो फोर्टी नाइन, अब कितना ऐड करोगे थर्टी टू, करेक्ट थर्टी टू, कितना आएगा ये एट्टी वन। अभी ये कौन है, ये अभी अभी आए हैं मार्केट में, निहोनियम नाम है इनका, निहोनियम, एटॉमिक नंबर एक सौ तेरह। अच्छा एक काम करो जरा, इसमें प्लस थर्टी टू करके देखो क्या ये आ रहा है, आ रहा है, आ जाएगा निहोनियम, निहोनियम सिंथेटिक एलिमेंट। और ज़्यादातर रिसेंटली जो सिंथेटिक एलिमेंट है वो मुझे लग रहा है वर्ल्ड को ख़त्म करने के लिए बनाए जा रहे हैं, क्योंकि सब के सब भयानक वाले, भयानक वाले रेडियो एक्टिव है। तो ये वाला भी क्या है, सिंथेटिक एलिमेंट है, एक्सट्रीमली क्या है, रेडियो एक्टिव है। भैया जी की हाफ लाइफ दस सेकंड है बस, दस सेकंड, मतलब तुम्हारे पास अगर कुछ अमाउंट हुआ ना तो दस सेकंड में उसका आधा हो जाएगा, और दस सेकंड में उसका भी आधा हो जाएगा। वैसे है ही कितना अपने पास, नैनोग्राम माइक्रोग्राम में है, तो ये बात ध्यान रखनी है अपन को। तो इनकी अपन ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि ये लोग गंदे गंदे से लोग हैं ना, रेडियो एक्टिव वाले, अपन इनको मुँह नहीं लगाएँगे। मुँह लगाएँगे किसको अपन, इन लोगों को लगाएँगे। अब इनकी बात कर लेते हैं, कॉन्फ़िगरेशन हमको याद करना है, कैसे याद करना है भैया, हीलियम लिख लो पहले, फिर लिख लो यहाँ पर नियॉन, आर्गन, फिर लिख लो क्रिप्टन, और ऐसे ही क्या लिख लो आखिरी वाले के लिए जेनॉन। और अगर तुम्हें इसका भी लिखना है तो रेडॉन लिख ही डालते हैं ना, लिख ही डालते हैं, सब लिख डालते हैं, रेडॉन लिख लेते हैं, रेडॉन। अब हीलियम में पाँच है, या हीलियम में सॉरी बोरोन में पाँच है, तो हीलियम में कितने हो गए, दो हो गए। तो अगले तीन कहाँ गए भाई, two S two, two P one, फिर इसका क्या आ जाएगा भाई, थ्री एस टू लगा देना, थ्री पी वन लगा देना। इसमें ना four S two, four P one लगाने के पहले थोड़ा ध्यान देना, थ्री डी टेन आएगा, थ्री डी टेन आएगा, नहीं तो होगा नहीं वो इकतीस। देख लो अब अठारह ही हो जाएगा ये, अठारह, अठारह और दो बीस और इक्कीस, दस गायब है। वो गायब कौन है, थ्री डी वाले। इंडियम की बात करते हैं, थ्री डी के बाद क्या आ जाएगा, four D and five S two, five P one की बात कर लेते हैं। अभी जेनॉन का क्या करेंगे, three D, four D, five D, ठीक है भैया, फाइव डी लगा लिया जरा, देखो जरा फाइव डी आ गया, सिक्स एस टू आ गया, सिक्स पी वन भी आ गया। हिसाब लगा के देखो जरा कितना हो रहा है। पहले इनका हिसाब याद होना चाहिए। इसमें कितना था, दो, दस, अठारह, छत्तीस, चौवन, fifty four, fifty four, sixty four और तीन कितने हो गए, सिक्सटी सेवन। कितने का घोटाला चल रहा है, फोर्टीन का। फोर्टीन का घोटाला किस वजह से है, फोर एफ की वजह से। तो फोर एफ क्या आएगा, फोर्टीन। अगले वाले को प्रिडिक्ट करते हैं ना, फोर एफ की जगह क्या लगा डालना, फाइव एफ लगा देंगे बस, सिक्स डी हो जाएगा, सेवन एस टू हो जाएगा और एक सेवन पी वन हो जाएगा। अब मार्केट में आने के लिए यही बचा है, तो थोड़ा निहोनियम मिहोनियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखते आना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना ये बात को। क्यों इंपॉर्टेंट है भाई? ये सब लेटेस्ट एलिमेंट है, ज़्यादातर क्वेश्चन अब अपने ट्रेंड से आने वाले हैं, कॉन्फ़िगरेशन से आने वाले हैं, बेसिक केमिकल प्रॉपर्टी से आने वाले हैं। तो ट्रेंड का वेटेज बढ़ गया, कॉन्फ़िगरेशन का वेटेज बढ़ गया, basic topic inert pair effect का टॉप वेटेज बढ़ गया। अच्छा, एक खास बात और देख लेते हैं। अच्छा, ये वाला जो पोर्शन है, जितना मैं मार्क कर रहा हूं इतना, इसको हम बोलते हैं valence shell. Valence shell configuration सबका सेम है, वैलेंस सेल क्या नहीं है सेम सबका? कोर कॉन्फ़िगरेशन एनसीईआरटी बोलता है क्या पी ब्लॉक के एलिमेंट का कॉन्फ़िगरेशन कोर वाला सबका सेम होता है? तो आंसर इज नो। क्यों नहीं है? देखो यहाँ थ्री डी है, यहाँ फोर डी है, फिर यहाँ फोर एफ भी आ गया, तो डिफरेंट है। तो वैलेंस सेल कॉन्फ़िगरेशन क्या है सबका सेम, पर कोर कॉन्फ़िगरेशन वो ध्यान रखना साहब डिफरेंट है, डिफरेंट डिफरेंट। और स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आए तब ये फंसा देगा, इस अगर बात को नहीं पता हुआ तो ये ध्यान रखना है अपन को। तो ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स में क्या क्या है ये आ गया समझ में हमें। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं यार ये कितना मिलता है, अकरेंस वकरेंस कितना है इसका। बोरोन देखो, बोरोन नौ पीपीएम, बड़ा कम है यार, जितना इसको भाव मिलने वाला है ना चैप्टर के अंदर, उस हिसाब से इसका अकरेंस तो कुछ भी नहीं है। नाम रख देता हूं मैं इसका रेयर एलिमेंट। रेयर क्यों? दर्शन ही बड़ी मुश्किल से होंगे, बहुत कम अकरेंस है ना। Aluminium 83,000 pico parts per million, you could say ना, पार्ट्स पर मिलियन ज्यादा है, काफी ज्यादा है, इतना ज्यादा, इतना ज्यादा कि बन जाता है मोस्ट अबंडेंट मेटल। अच्छे से ध्यान रखना, मेटल बोला है, एलिमेंट नहीं बोला। अगर एलिमेंट का नंबर लगाओगे तो फिर एलिमेंट में एलिमेंट बता देता हूं, पहले नंबर पे ऑक्सीजन, दूसरे नंबर पे सिलिकॉन, तीसरे नंबर पे पहला मेटल और तीसरा एलिमेंट एल्यूमिनियम। ध्यान रखना, third most abundant element, most abundant metal, बोलना नहीं मेटल। गैलियम 19 पिकोमीटर, आ पिकोमीटर नहीं यार, पार्ट्स पर मिलियन, पिकोमीटर नहीं ना, पिकोमीटर तो रेडियस होता है ना, तो थोड़ा निकल जाता है, ध्यान रखना। इंडियम 0.24, थैलियम 0.5, ये सब भी थोड़े क्या है ना, इनके दर्शन के लिए कई इंतजार करना पड़ेगा, मिलना नहीं वाले आसानी से। तो अगर अपन इनके अकरेंस का फॉर्म देखें, फॉर्म देखें किस फॉर्म में मिलता है अर्थ क्रस्ट में, तो सबसे पहले अपन बोरोन की बात कर लेते हैं। बोरोन में आ जाता है बोरेक्स, बोरेक्स फॉर्म में मिल जाता है। बोरेक्स का फॉर्मूला कंठस्थ होना चाहिए। बोरेक्स क्या होता है अपना, ध्यान रखना जरा।
देखो बोरेक्स में ये बात ध्यान रखनी है अपन को कि फॉर्मूला क्या लिखा होता है, N A two B four O seven dot ten H two O. ऐसे बिल्कुल नहीं याद करना, ध्यान रखना, बिल्कुल नहीं करना, गलत है ये, सही तरीका नहीं है। सही तरीका ये है N A two B four O five O H whole four dot eight H two O. फर्क क्या पड़ गया इससे? फर्क ये पड़ गया कि मान लो कल को वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन पूछ ले और हमने कर दिया टिक टेन, तो हो गया वो गलत। तो एक तो ये याद रखना है, बोरेक्स का सही फॉर्मेट याद रखना है। कूलेमेनाइट एक तरह का मिनरल है, C A two B six O eleven dot five H two O. ये रहा बोरोन, ये रहा, दिख रहा है बोरोन। तो यहाँ से भी बोरोन को अपन एक्सट्रैक्ट करते हैं। कर्नाइट, कर्नाइट रटने का एक सिंपल सा तरीका है। बोरेक्स वाला जो ये फंडा है ना, एट की जगह बस टू कर लो, एट की जगह टू कर लो, आ जाएगा। कैसे? कर्नाइट हो जाएगा N A two B four O five O H whole four, और ये क्या आएगा dot two H two O. ठीक है, बोरिक एसिड बड़ा आसान है। क्या होता है भैया फॉर्मूला? एच थ्री, अरे बोलो भाई, H three B O three, H three B O three, बड़ा सिंपल है, है ना। कल तक तो ये इंपॉर्टेंट नहीं थे, लेकिन सिलेबस में अब यही इंपॉर्टेंट है, तो इनको कंटेस्ट करना है। आसान सा हो गया पी ब्लॉक, और पी ब्लॉक के आसान होने से क्या हो गया, स्कोरिंग हो गया ना, छोड़ना नहीं एकदम। ओके, एल्यूमिनियम की बात करें, एल्यूमिनियम बॉक्साइट, बॉक्साइट क्या होता है अभी? A L two O three dot H two O से लेकर थ्री एच टू ओ तक। वैसे बॉक्साइट में होता है टू एच टू ओ, लेकिन अलग-अलग फॉर्मेट है। अगर एग्जैक्टली बॉक्साइट बोलते तो L two O three dot two H two O, वरना उसके अलग-अलग फॉर्म भी है, डॉट एच टू ओ से डॉट थ्री एच टू ओ तक है। इसके अलावा एल्यूमिनो सिलिकेट रॉक्स के फॉर्म में मिलता है। सिलिकेट्स, सिलिकेट्स और सिलिकॉन्स, सिलिकेट्स और सिलिकॉन्स 95% अर्थ क्रस्ट का होता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, एल्यूमिनो सिलिकेट मतलब भर भर करें ये तो अपने पास। सच एस कुछ नाम भी है जैसे फेल्डस्पार, माइका, ये सब। क्रायोलाइट एक इंपॉर्टेंट मिनरल है, याद रखना है फॉर्मूला N A three A L F six, बोलना नहीं, N A three A L F six बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, बात कर लेते हैं गैलियम, इंडियम और थेलियम कैसे मिलते हैं अपन को। गैलियम जो है अपना, गैलियम एल्यूमिनियम, जिंक और जेरेमेनियम के ओर्स के साथ साथ मिल जाता है, है ना, एक के साथ एक फ्री वाला है ये। और इंडियम और थेलियम के सल्फाइड ओर्स है, जिंक और लेड के जो सल्फाइड ओर्स है उनके साथ मिल जाता है। अगर अपन बात करें अकरेंस किसका याद होना चाहिए, तो बोरोन का, एल्यूमिनियम का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरी तरफ से ये दो इंपॉर्टेंट है। छोटा सा तो चैप्टर बचा ही है पहली बात, तो पूरा ही कर लेते ना यार, तो इनको भी अपन एक एक बार बस रीड कर ले, याद हो जाएगा। तो ये हो गया अकरेंस की बात। अब अपन आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या है अपने लिए।
Forms, forms, boron, boron के पाँच क्रिस्टलीन फॉर्म है, बिल्कुल जरूरी नहीं है बात, मजा आ रहा था इसलिए बता दिया साथ में। बोरोन के पाँच क्रिस्टलीन फॉर्म, दो अमॉर्फस फॉर्म, थैलियम के दो फॉर्म है, अल्फा बीटा बोलते हैं उनको, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान नहीं देना इतना बहुत ज्यादा, पर हाँ सुन लोगे कभी टिक विक करने आ गया तो फायदा मिलेगा। एल्यूमिनियम, गैलियम और इंडियम कोई भी एलोट्रोप नहीं है, कोई भी दूसरा फॉर्म ही नहीं है। तो फिर ये बात थोड़ा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, हल्का हल्का, कि किसके एलोट्रोप है किसके नहीं है। बोरोन और एल्यूमिनियम के है, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम के नहीं है। सॉरी, बोरोन और गलत बोल गया मैं, थैलियम के है ना, बोरोन और थैलियम के है, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम के नहीं है। तीनों के तीनों अच्छे खासे मेटालिक भी है, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं अपन, बोरोन की बात कर लेते हैं पहले। बोरोन क्या है भाई अपने पास, देखो बोरोन याद रखो कि उसके दो आइसोटोप हैं, एक बी टेन और एक बी इलेवन। कभी किसी क्वेश्चन में अगर आपको बोरोन का मास पुट करना पड़ा तो आपको याद होगा कितना रखते थे, याद करो, याद करो, 10.8 नियरली इक्वल्स टू 11। हाँ हाँ सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो। ऐसा कैसे हो गया? अगर दो फॉर्म है तो फिर 11 और 10 के एवरेज एवरेज टाइप का होना था, नहीं, रियलिटी क्या है, इस फॉर्म और इस फॉर्म को ध्यान से देखो, है ना। एवरेज मास, एवरेज मास है ये, एवरेज मास जिसके क्लोज है उसका परसेंटेज ज्यादा और दूसरे वाले वर्ग का परसेंटेज कम। अगर परसेंटेज की बात करोगे तो जिसके क्लोज होगा उसका परसेंटेज क्या होगा, ज्यादा होगा। ऐसे याद कर लो, दो फॉर्म है बी टेन बी इलेवन, एक का नाइनटीन कुछ होता है, एक का एट्टी वन परसेंटेज कुछ होता है। इसके अलावा बोरोन की कुछ इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है। बोरोन क्या होता है, एक्सट्रीमली हार्ड, एक्सट्रीमली हार्ड, बहुत हार्ड होता है भैया, बहुत हार्ड। कैसे देखते हैं, एक्सट्रीमली हार्ड, नॉन मेटेलिक, इसके अलावा ब्लैक सॉलिड बोल सकते हो, और high, very high, very high, very high melting point भी होता है। और ये चीज थोड़ा इंपॉर्टेंट है, उसका कारण यह है कि बोरोन एग्जिस्ट करता है कैसे, बी ट्वेल्व फॉर्म में। मतलब बोरोन बोरोन आपस में बढ़िया से क्या बना लेते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बना के क्रिस्टल, बढ़िया वाला। और ये जो बी ट्वेल्व होता है लगभग इसको अपन बोलते हैं आइकोसोहेड्रल, का मतलब है 20 फेस वाला, जैसे ऑक्टाहेड्रल होता है ना, 8 फेस वाला, 8 फेस वाला, आइकोसा मतलब 20 फेस वाला। जब बहुत सारे मिलके इकट्ठे हो जाएँगे तो फिर तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, ज्यादा, बॉन्ड भी तो तोड़ने पड़ेंगे बहुत सारे, हार्ड भी है। तो ये बातें याद रखनी है। एक्सट्रीमली हार्ड है, नॉन मेटालिक है, ब्लैक सॉलिड है, ऑलमोस्ट वाटर में इनसॉल्युबल टाइप का है, वेरी हाई मेल्टिंग सॉलिड है, कंडक्टर पुअर है, नॉन मेटल ही है। तो अपन यहाँ पर यह भी लिख लेते हैं पुअर कंडक्टर, ये रहा, है ना। बाकियों का क्या हाल चाल है, जस्ट उल्टा, soft soft metal, low low melting point. तो बाकी सारे कैसे हैं, सॉफ्ट। क्यों है सॉफ्ट, वो सब भी अपन देखेंगे आगे। सॉफ्ट मेटल्स और लो क्या होता है उनका मेल्टिंग पॉइंट, तो ये ध्यान रखना है। तो बोरोन पिनक गया ना, हालाँकि पिनकने का कारण हर बार साइज भी नहीं होता, और भी चीजें होती हैं। फिलहाल तो ये ध्यान रखना है अपन को, बोरोन किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, बी, बी ट्वेल्व फॉर्म में। कितने फेस का क्रिस्टल बनता है, 20 फेस का। Extremely hard, black solid, very high melting point. बाकी सब के सब सॉफ्ट मेटल और लो मेल्टिंग पॉइंट वाले। तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया ग्रुप 13 का। आगे चलते हैं, देखो आगे क्या है अब अपने लिए। गैलियम, गैलियम का मेल्टिंग पॉइंट है कितना, मात्र 303 केल्विन। एक काम करो, इसको डिग्री में लेकर आओ, 30 डिग्री के आसपास है। मतलब अपने देश में तो ये पिघला ही रहेगा, अपन थोड़े गर्मीले लोग हैं ना यार, अपना 50-50 चलता है, सेंचुरी तो मार ही देते हैं, हाफ सेंचुरी अपन समर्स में, अपना रूम टेम्परेचर भी थोड़ा ज़्यादा ही रहता है। तो अपने यहाँ तो ज़्यादातर ये किस फॉर्म में मिलेगा, लिक्विड फॉर्म में, है ना। ठंड की बात अलग है, 2-3 महीने छोड़ दो तो। But very high boiling point, melting point कम, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, बहुत अच्छे से याद रखना। बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होने से क्या फायदा है, इसका एक इंपॉर्टेंट अलग ही तरह का यूज आ जाता है निकलकर, वो क्या है जरा ध्यान से सुनना। देखो अगर बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, ज्यादा होगा, और एक ऐसा मान लो कोई एक ऐसा लिक्विड है, लिक्विड जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, मतलब जिसको हम हीट देंगे तो एक तो वो वेपोराइज नहीं हो रहा है आसानी से, और वो क्या कर रहा है उस हीट के करस्पॉन्डिंग थोड़ा एक्सपांड कर रहे हैं। थर्मोमीटर बनाने के लिए ऐसे लोग बिल्कुल बढ़िया होते हैं, एंड दैट्स वाई ये जो गैलियम है अपना एक यूजफुल मटेरियल बन जाएगा for measuring high temperature. High temperature measure करने के लिए अच्छा मटेरियल है ये, है ना। बस अब एक ही सवाल अपने मन में रह गया, सर ये एकदम से गैलियम को हुआ क्या था कि ऐसा हाथ में भी लो सॉलिड फॉर्म में तो मेल्ट हो जाता है, तो उसका कारण क्या है, लो मेल्टिंग पॉइंट का कारण क्या है? सॉलिड स्टेट में, सॉलिड स्टेट में ये एग्जिस्ट करता है, exist as discrete Ga2 molecule, जिसमें 4p इलेक्ट्रॉन इंटरेक्ट कर जाते हैं और आपस में बॉन्ड बना लेते हैं।
छोटे छोटे हो गए, छोटे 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 डिस्क्रीट यूनिट हो गया, मॉलिक्यूलर सॉलिड टाइप का हो गया, जैसे आयोडीन हो गया। तो जितने भी मॉलिक्यूलर सॉलिड है उनके मॉलिक्यूल्स के बीच में वैंडरवाल फोर्स ही तो होते हैं वीक, इनमें भी वीक फोर्स हो गए, आसानी से क्रिस्टल टूट जाता है, आसानी से मेल्ट हो जाता है। तो ये कारण है। फिर बॉइलिंग पॉइंट क्यों ज्यादा है? एक बार अपन मेल्ट हो गए तो अपना फिर बॉइलिंग पॉइंट जो है ना वापस बाकी मेंबर्स के मास के रिस्पेक्ट में लाइन में आ जाता है और बॉइलिंग पॉइंट इसका फिर ज्यादा हो जाता है। बॉन्डिंग या फिर बोले कि एक तरह से पैकिंग या एक तरह से इनका इंटरेक्शन सॉलिड स्टेट में और लिक्विड स्टेट में अलग-अलग है, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट एकदम अलग है। मेल्टिंग पॉइंट कम होने का कारण डिस्क्रीट मॉलिक्यूल के फॉर्म में एग्जिस्ट करना, और बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होने का कारण मास ज्यादा, मेटेलिक बॉन्डिंग कैरेक्टर आएगी और भी चीजें आएँगी। ओके, आगे चलते हैं। आगे क्या है अब अपने लिए देखते हैं। Trends, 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 trends भयानक इंपॉर्टेंट है भाई। भयानक क्यों है? क्योंकि यही सारे अच्छे ट्रेंड मिलेंगे। मैं गारंटी ले सकता हूं पी ब्लॉक के ट्रेंड्स पे तीन में से एक क्वेश्चन तो तय है। तो वो ट्रेंड्स समझने हैं, बहुत अच्छे से समझने हैं, रीजनिंग भी आ सकती है। तो ट्रेंड में पहला ट्रेंड क्या है अपने पास? कोवैलेंट रेडियाई। पिकोमीटर में नाप लेंगे अपन, पिको तो छोटी यूनिट होती है, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व होता है। तो ट्रेंड क्या आता है जरा ये समझते हैं। देखो आपको ये समझना है कि अगर अपन इन जनरल बात करते हैं बैगन, आलू, गाजर इन थैला, तो जब अपन ऊपर से नीचे जाएँगे एक्सपेक्टेड क्या है भैया? एक्सपेक्टेड क्या है? एक्सपेक्टेड है कि साइज बढ़ेगा। सो जो ऑर्डर है, ऑर्डर, ऑर्डर क्या आएगा अपना? बोरोन सबसे छोटा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, सबसे बड़ा एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और सबसे बड़ा साइज में थैलियम। ऐसा तो नहीं है, ऐसा क्यों नहीं है उसको भी अच्छे से समझो। देखो एल्यूमिनियम के बाद जो गैलियम आ रहा है जिसका एटॉमिक नंबर था 31, सुनना ध्यान से, बहुत अच्छे से सुनना है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ज्यादा। ये 31 है, इसके पीछे जो एलिमेंट है उसका एटॉमिक नंबर कितना है? 30। 30 वाले का नाम क्या है? जिंक। जिंक क्या है? एक डी ब्लॉक का एलिमेंट। ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं बोलते हैं, बात अलग है, लेकिन डी ब्लॉक एलिमेंट तो बोलते हैं ना। लेकिन अपन क्या होता है जनरली यूज कर जाते हैं वर्ड ट्रांजिशन एलिमेंट। होता क्या है, यहां पर है स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम, ऐसे चलता जाएगा। अब इनमें क्या होता है, जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं, लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो इफेक्टिव चार्ज ज्यादा होता है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन से, क्योंकि डी डी में रिपल्सन भी होगा ना, डी डी के इलेक्ट्रॉन। भैया डी एक बास्केट मान लो तुम, उसमें इलेक्ट्रॉन भरते जाओ भरते जाओ भरते जाओ भरते जाओ, तो फिर एक टाइम बाद तो वो मारपीट करने लगेंगे ना, फैलेगा साइज में। फैलेगा का मतलब क्या है, थोड़ा सा क्या हो जाएगा, साइज बढ़ जाएगा। फिर, अ, साइज बढ़ेगा तो नो डाउट है ना, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन उस वक्त पक्का डोमिनेट कर रहा होगा, पर स्टार्टिंग में नहीं करता। मिडिल मिडिल में जाकर इफेक्टिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन एक दूसरे को क्या करते हैं? नेगेट करते हैं। इफेक्टिव चार्ज बढ़ेगा तो क्या होगा? मैं बाहर वाले को अच्छे से खींचूँगा, साइज क्या होगा? खुटेगा। और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन बढ़ेगा तो क्या होगा? साइज बढ़ेगा, बढ़ेगा। तो पहले लेफ्ट टू राइट अगर अपन चलते हैं तो थोड़ा सा क्या होता है? साइज घटता है, घटता है। घटने के बाद क्या होता है? कांस्टेंट टाइप का होने लगता है। एंड एंड में जाकर लास्ट लास्ट में इफेक्टिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन में ये डोमिनेट कर जाता है, साइज थोड़ा बढ़ जाता है। तो अगर अपन यहाँ पर एक ग्राफ बनाए, मान लो कि ये रेडियाई का ग्राफ है, रेडियस है और ये एटॉमिक नंबर है, है ना, तो क्या होगा? पहले घटेगा, फिर कांस्टेंट टाइप का होगा और फिर बढ़ेगा। पर इतना नहीं बढ़ता कि स्कैंडियम से ज्यादा हो जाए। बढ़ रहा है ना, बढ़ रहा है ना। ये जो हुआ, ये जो हुआ, इसको बोलते हैं ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन। और ये ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन किसमें एप्लीकेबल है? डी ब्लॉक के एलिमेंट्स में एप्लीकेबल है। डी ब्लॉक के एलिमेंट्स में के अलावा ऑब्जर्व किया गया है जिंक के अलावा, जिंक जहाँ पर खत्म होगा उसके अलावा, या ऐसा बोलो डी के अलावा गैलियम में और देखा गया है। This funda is applicable to D, D block elements and gallium, and gallium बोलना नहीं है। तो गैलियम में क्या हो गया? कॉन्ट्रैक्शन आ गया। कॉन्ट्रैक्शन आने का मतलब क्या है भैया? थ्री डी की पुअर स्क्रीनिंग आ गई। अच्छा, इंडियम और थैलियम में क्या करें? इंडियम और थैलियम में थैलियम आफ्टर लैंथेनॉइड होता है, आफ्टर लैंथेनम होता है, ऐसा भी बोल सकता हूँ मैं। तो इसमें होता है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन कहाँ से आ गया? फोर एफ की पुअर स्क्रीनिंग से आ गया, बोलना मत, फोर एफ की पुअर स्क्रीनिंग से आ गया, है ना। तो अब जो ट्रेंड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो थोड़ा अलग-अलग आने वाला है। अब थोड़ा अपन बता पाएँगे क्या आएगा। तो ओवरऑल क्या आएगा, ट्रेंड क्या आएगा, ओवरऑल आंसर क्या आएगा, ट्रेंड क्या आएगा, ओवरऑल रेडियाई का ट्रेंड क्या आएगा, ये बात कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आएगा? सबसे छोटा तो अभी भी बोरोन ही है, ठीक है। बोरोन से थोड़ा बड़ा कौन था? एल्यूमिनियम, और उससे बड़ा गैलियम था। लेकिन इस ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन से गैलियम छोटा, एल्यूमिनियम बड़ा। कितना छोटा बड़ा? मैंने ये डेटा लिखा है, 143 पिकोमीटर एल्यूमिनियम और गैलियम 135 पिकोमीटर, साइज छोटा हो गया भाई। कॉन्ट्रैक्शन का फंडा देख रहे हो, डी की स्क्रीनिंग देख रहे हो, जो पहले इतने से इतना होना था वो इतना तो हुआ नहीं और इतना हो गया। इफेक्टिव चार्ज कितना बढ़ गया होगा वैलेंस सेल वाले में। तो बोरोन के बाद क्या आएगा फिर? गैलियम, एल्यूमिनियम, और फिर आता है इंडियम और थैलियम। अच्छा, यहाँ पर भी एक खास बात ऑब्जर्व करनी है भाई, इंडियम और थैलियम के साइज का डिफरेंस चेक करो।
दस पिकोमीटर, मैं बता रहा हूं, सच बता रहा हूं, अगर मैं दोनों को लाके तुम्हारे सामने रख दूं ना, तुम बता ही नहीं पाओगे, बता ही नहीं पाओगे कौन सा कौन था, क्योंकि दस पिकोमीटर हम नहीं ऑब्जर्व कर पाएंगे। हम ऐसे इतना छोटा तो देख नहीं सकते। मान लो किसी वजह से अपन को ये वरदान मिल जाए तो भी ना हो पाएगा। ये वेरी लेस डिफरेंस है साइज में, इसका कारण वही lanthanoid contraction. So very less difference, और रीजन क्या है? लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस में बार बार रिपीट हो चुका है, अब इस बार गलती हमें नहीं करनी है। एकदम अच्छे से मैंने समझा डाला है, फिर भी कुछ लगता हो तो आप अलग से भी पूछ सकते हैं ना। आगे बढ़ते हैं अभी अपन आयनिक रेडियाई की बात करते हैं। तो आयनिक रेडियाई में तो कोई नाटक नहीं है, सीधा सीधा डाउन द ग्रुप साइज बढ़ता जाएगा, क्योंकि आपने सब में इलेक्ट्रॉन भर दिए, तो अब आपका वो फंडा जो है ना पीछे जो चल रहा था वो नहीं चलने वाला है। तो टॉप टू बॉटम क्या हो रहा है? टॉप टू बॉटम साइज बढ़ रहा है। ध्यान देना ये आयनिक रेडियाई है, आयनिक रेडियाई है ना। आयनिक रेडियाई कौन से वाले की? एनायन वाले की। ये सब जब एनायनिक फॉर्म में होंगे। आयनाइजेशन एंथैल्पी का ट्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझना एकदम, ठीक है। और एक सुपर ट्रिक बताऊंगा जिससे तुम्हें एक मिनट में याद हो जाएगा। पहले एक बात बताता हूं मैं तुम्हें, आयनाइजेशन एंथैल्पी को परेशान करने वाले या चेंज करने वाले फैक्टर क्या क्या है। पहला फैक्टर है भैया, it is inversely proportional to size, और दूसरा है ionization enthalpy is directly proportional to effective charge. तीसरा भी है ionization enthalpy depends upon penetration power, और पेनिट्रेशन पावर का मतलब होता है न्यूक्लियस के पास कौन है, सबसे पास कौन है, S, then P, then D, then F. और फाइनली अगर ये काम भी नहीं बना तब फिर अपन देखते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। मेरी एक बात बहुत अच्छे से याद रखना, अगर आपने ये ट्रेंड ऑर्डर में लगाए, मतलब मेरा मतलब ये फैक्टर अगर आपने ऑर्डर में लगा दिए, आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। जेई को पसंद है पहले दो फैक्टर पे क्वेश्चन पूछना, और हमारी आदत है आखिरी फैक्टर से क्वेश्चन को सॉल्व करना, तो हमें कई जगहों पे सदमे प्राप्त होंगे, सदमे नहीं मिलेंगे अगर आप ये ध्यान रखोगे। इसके अलावा एक और बात ध्यान रखना, साइज और इफेक्टिव चार्ज क्या एकदम सेम है? नहीं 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 नहीं, साइज और इफेक्टिव चार्ज का क्या लफड़ा है जरा देखो। हम कहते जरूर है कि इफेक्टिव चार्ज बढ़ेगा साइज घटेगा, बट यहाँ थोड़ी सी कहानी ट्विस्टेड है। आप उस बोरोन को याद करो जिसका साइज छोटा है, और आप उस थैलियम को याद करो जिसका साइज एक्सपेक्टेड से छोटा है। दोनों के कारण अलग है। बोरोन वाकई छोटा है, सेल्स कम है, लेकिन अगर अपन बात करते हैं किसकी, थैलियम की, तो थैलियम में इफेक्टिव चार्ज ज्यादा है, इफेक्टिव चार्ज ज्यादा, ध्यान रखना। अब जरा ट्रेंड देखते हैं, ट्रेंड क्या निकल कर आता है।
जरा यहाँ पर देखो, बैगन आलू गाजर इन थैला हम लिखने वाले थे, ये था, है ना। अपना तो यही था कि भैया ऊपर से नीचे चलोगे तुम, साइज क्या हो जाएगा, बढ़ेगा, तो आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या होगी अपनी, घटेगी। मतलब हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बोरोन का सबसे ज़्यादा, देन एल्यूमिनियम, फिर गैलियम, फिर इंडियम और फिर थैलियम। ऐसा तो नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है? क्योंकि जब रेडियाई का ट्रेंड ही अटपटा था तो ये कैसे सीधे सीधे आ सकता था। आता क्या है पहले याद कर लेते हैं, फिर समझ लेते हैं। देखो क्या करना है आपको, डब्लू बनाना है, डब्लू। पर ये वो डब्लू नहीं है जो बचपन में सीखा था, ऐसा वाला डब्लू होना चाहिए। अब किसी का डब्लू कुछ और बन जाए, मान लो किसी का डब्लू ऐसा बन जाए तो वो तबाह हो सकता है। एक क्वेश्चन बहुत मायने रखता है अब, तो ये डब्लू थोड़ा सा दिमाग में रख लो, इसकी पिक्चर बना लो अपने दिमाग में। अब इस डब्लू में क्या खास है भाई, इधर अपन बना लेते हैं आयनाइजेशन एंथैल्पी, इधर अपन लिख लेते हैं जेड एटॉमिक नंबर, वही बैगन आलू गाजर वाला। तो यहाँ पर देखो क्या है, सबसे पहले आता है बोरोन, फिर एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और यहाँ पर है थैलियम। और चलो जरा इनको प्लॉट करो इधर, ये है एक्चुअल ट्रेंड। मतलब एक्चुअल ट्रेंड जो है, आंसर जो है इसका वो ये है कि ionization enthalpy, ionization enthalpy boron की सबसे ज्यादा है, साइज छोटा, एक्सट्रीमली हार्ड, और आइकोसोहेड्रल भी तो है, बॉन्ड तो तोड़ने पड़ेंगे ना, और फिर वो साइज छोटा ही तो डोमिनेट कर गया, सबसे इंपॉर्टेंट बात। फिर उसके बाद कौन आ रहा है, thallium, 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 thallium क्या है ये? थैलियम बड़ा था, अभी आगे काफी आगे, आयनाइजेशन एंथैल्पी आगे। कारण क्या है, बोरोन में 5 प्रोटॉन 5 इलेक्ट्रॉन, ठीक है, 5 प्रोटॉन 5 इलेक्ट्रॉन, सोच लो। थैलियम में 81 प्रोटॉन 81 इलेक्ट्रॉन, मैं इतना साइज सोच रहा था इतना, पर है इतना, प्रोटॉन तो 81 है ना, इफेक्टिव चार्ज सोचो जरा, आखिरी वाला जो इलेक्ट्रॉन है वैलेंस सेल वाला कितना स्ट्रांगली पुल किया जा रहा होगा उसके, और जितना स्ट्रांगली पुल करोगे फिर तुम्हें उतना ही दमखम लगाना पड़ेगा उसे निकालने के लिए। एंड दैट्स वाई यहां ये फैक्टर डोमिनेट कर गया। थैलियम बोलना मत आगे है, बाकी तो तुम देखकर ही बता सकते हो आसानी से। इसके बाद आ रहा है गैलियम, गैलियम, इंडियम, हाँ एल्यूमिनियम और इंडियम, ये रहा। इस पर 5-10 चांद सितारे लगा लेना, बड़ा इंपॉर्टेंट है भैया, ध्यान रखना जरा। आ गया समझ में? ये एल्यूमिनियम, इंडियम, गैलियम ने थोड़े थोड़े मेटेलिक होते जाते हैं, मेटेलिक भी है तो इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी है। स्क्रीनिंग जो है ठीक ठाक है, थैलियम में पुअर हो गई थी इसलिए थैलियम आगे निकल आया। बिल्कुल अच्छे से याद रखना, ठीक है। चलो आ गया समझ में ये, आगे बढ़े।
इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को भी अफेक्ट करने वाले कुछ फैक्टर होंगे, एक फैक्टर बस काम का है अपने लिए। Again it is inversely proportional to size, जिसका साइज ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम। ऑब्जर्व करो जरा ये वैल्यू, समझ में आता है? बोरोन साइज छोटा है, टू है। एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम बहुत डिफरेंस नहीं है, थैलियम में डिफरेंस नहीं है उतना, लेकिन इन तीनों से ज्यादा क्यों हो गया? मेटल था ना वो तो, अच्छा मेटल था ना, डाउन द ग्रुप तो मेटालिक कैरेक्टर बढ़ता है ना। हुआ क्या जरा ध्यान से सुनना, effective charge, effective charge dominate कर गया। थैलियम क्या हो गया? थैलियम थोड़ा कंडेंस टाइप का प्राणी हो गया, जितना साइज होना था उतना है नहीं। अपने वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को तो स्ट्रांगली पुल कर रहे हैं, और आसपास अगर किसी और का आ गया, बॉन्डेड स्टेट में आ गया, तो उसे भी अपने पास ही खींचेगा, क्योंकि उसके 81 प्रोटॉन में कुछ इलेक्ट्रॉन जो, आ, वैलेंस सेल के अंदर वाले हैं, फोर एफ वाले, फाइव डी वाले, वो वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को भाड़, भाड़, भाड़ पे जाओ वाला बोल रहे हैं, हमको देखना ही नहीं, हम अलग रह लेंगे, हम तेरे को स्क्रीन ही नहीं कर रहे हैं। तो वो उसको स्क्रीन तो कर रहा है, नहीं कर रहा है, प्रोटॉन खींच रहा है, फिर उसको प्रोटॉन जब खींच रहा है तो उसके अगर आसपास और कोई इलेक्ट्रॉन होंगे तो उन्हें भी पुल करने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी। क्या ये इंपॉर्टेंट है? हाँ भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अब इंपॉर्टेंट है, पहले तो नहीं था उतना। Melting point, melting point, melting point, boron सबसे ज्यादा, वही बी ट्वेल्व एक्सट्रीमली हार्ड, याद करो आइकोसोहेड्रल ट्वेंटी फेस वाला। Then aluminium, thallium and so on. Aluminium ठीक ठाक मेटेलिक बॉन्डिंग की वजह से ऐसा हो रहा है, थैलियम का भी कारण वही है, लेकिन थैलियम में मेटेलिक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन जो पार्टिसिपेट करेंगे वो कम हो जाएँगे, क्योंकि ज्यादा इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर ही नहीं पाएँगे। भाई थैलियम में जाके एक समस्या हो जाती है ना, थैलियम में क्या समस्या हो जाती है? थैलियम में ये जो फोर एफ लिखा था और फाइव डी लिखा था और तुमने ये जो सिक्स एस और सिक्स पी लिखा था, तो यहाँ 81 प्रोटॉन और ये four F fourteen five D ten की पुअर स्क्रीनिंग के सामने सिक्स एस टू को लग रहा है कि मैं तेरह हुआ, न्यूक्लियस का हुआ, तो फिर मेटेलिक बॉन्ड में पार्टिसिपेट करने के नाम पे यही बचा, तो मेटेलिक बॉन्ड पुअर हो जाएगा, मेटेलिक स्ट्रेंथ पुअर हो जाएगा, मेल्टिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एंड दैट्स वाई ये ट्रेंड आता है, ये ट्रेंड रट लो, एकदम रट लो इस साल के लिए तो बिल्कुल अच्छे से रट लो। बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट को जरा ध्यान से देखो, एक बार आप जैसे ही मेल्ट हुए तो अब मेटेलिक बॉन्ड का कॉन्सेप्ट गया भाड़ पे, बिकॉज अब आप लिक्विड लिक्विड, तब आपको उठाकर हवा में उड़ाने के लिए आपका वजन भी थोड़ा मायने करेगा और कुछ चीजें भी होंगी, उस बेसिस पे ट्रेंड में थोड़ा सा चेंज है। बोरोन एल्यूमिनियम तो है ही, एंड देन उसके बाद जरा ध्यान से देखो, ये बोरोन की फिर वही समस्या है यार, बी ट्वेल्व खूब सारे बॉन्ड तोड़ो, ये करो वो करो, इस बेसिस पे आता है ऑर्डर। क्लियर है ये बात हमें। गैलियम, गैलियम, हाँ मास ज्यादा है, ठीक ठाक है। यहां पर गैलियम पीछे क्यों है, वहां पर क्यों पीछे था मेल्टिंग पॉइंट में? याद आ रहा है कुछ? G A two, G A two, discrete molecules, discrete molecules, solid state में ढंग का क्या नहीं बना इसका, लैटिस ही नहीं बना, मेटेलिक बॉन्ड ही अच्छे नहीं है, क्या है बल्कि ये कोवेलेंट सॉलिड टाइप की फीलिंग दिला रहा था, इसलिए। तो ये सारे ट्रेंड भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं वार्निंग दे रहा हूं, अच्छे से याद रखना जरा। डेंसिटी देखो जरा, डेंसिटी मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मास यहां से यहां बढ़ रहा है, डेंसिटी बढ़ती जा रही है। मान लो कि आपको ये पता ही नहीं है कि मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो आपको इतना तो पता होगा कि भैया यहां से यहां ठीक है प्रोटॉन बढ़ रहे हैं, न्यूट्रॉन बढ़ रहे हैं, मास तो बढ़ रहा है, ठीक है, वॉल्यूम घट रहा है। स्पेशली थैलियम को सोचो, इतना साइज का होना था, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन से वो इतना है, तो क्या होगा, डेंस हो जाएगा बहुत, डेंसिटी बहुत ज्यादा हो जाएगी। कितनी आ रही है, 11.85 कंपेयर टू बोरोन। देख लो कितना है बोरोन, ज्यादा नहीं है, 2.35, तभी वाटर में तो डुबकी लगा ही लेगा। वाटर की कितनी है, वन, वन ग्राम पर एम एल, 4 डिग्री पे ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है। Boron mainly forms covalent compound, ऐसा कहे को सोचो जरा, अगर बोरोन को आयनिक कंपाउंड बनाना होगा तो बोरोन को बनाना पड़ेगा पहले B three plus ion to form ionic compound, हाँ या ना? आयनिक कंपाउंड अगर अपने को बनाना है ना तो पहले अपन को कैटायन तो बनना पड़ेगा ना, या एनायन कुछ तो बनना पड़ेगा ना। मान लो कैटायन बनना है, 5 इलेक्ट्रॉन लेना तो अपने बस की है नहीं। ऐसे सोचो बोरोन का साइज छोटा सा है, उसमें वैलेंस सेल में 3 इलेक्ट्रॉन है, 8 करने के दो तरीके हैं, 3 दे दो 5 ले लो, 3 देना ना हो पाएगा, साइज छोटा है, न्यूक्लियस के पास इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन निकालने में बहुत एनर्जी लगेगी। मेरा मतलब यह है कि sum of, sum of first 3 ionization enthalpy values are very, are, are very high, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। So B three plus, so B three plus ना बन पाएगा, ना बन पाएगा, कभी नहीं बनेगा क्या? हाँ कुछ केस में बन जाता है पर मोस्टली नहीं बनता। क्यों? क्योंकि 3 इलेक्ट्रॉन निकालने में बहुत एनर्जी लगेगी। अच्छा दूसरा तरीका क्या है, 5 ले लें तो क्या दिक्कत है यार? 5 अगर लेंगे ना तो दिक्कत यह है कि आपके पास एक कमरा है जिसमें 4 बेड है, जिसमें 4 लोग सोते हैं और तुम 4 रिश्तेदार को और इनवाइट कर रहे हो, पॉसिबल है क्या? एक के ऊपर एक तो नहीं सोगे ना, साइज छोटा है, can't accommodate this much electron with this much proton, यानी 5 प्रोटॉन से और 5 इलेक्ट्रॉन लेकर वो ना झेल पाएगा, फैल ही जाएगा वो तो पूरा, ऐसा होगा ही नहीं ना, होल्ड ही नहीं करेगा प्रोटॉन। एंड दैट्स वाई फिर बोरोन को क्या करना पड़ेगा, फिर बोरोन को बनाना पड़ेगा शेयरिंग करके, शेयरिंग करके कोवेलेंट कंपाउंड। आयनिक तो फिर छोड़ ही दो, उसका सपना अधूरा रह जाएगा, है ना।
एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम यार कोवेलेंट भी बनाने को तैयार है, आयनिक भी बनाने को तैयार है, कोवेलेंट भी बनाने को तैयार है, आयनिक भी बनाने को तैयार है। कारण क्या है? देखो यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही अपन बोरोन से जब नीचे आते हैं, बोरोन से कहाँ आते हैं, एल्यूमिनियम में आते हैं, तो पहले तीन इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो एनर्जी लग रही थी यहाँ पर वो थी बहुत ज्यादा, लेकिन एल्यूमिनियम में जाते से ही साइज काफी बढ़ता है, काफी। पहला वाला छोटू था, याद करो, छोटू के बाद सीधे बढ़ जाता है ना, एक्सेप्शनली स्मॉल था। तो अब पहले तीन की जब वैल्यू साइज बढ़ने से पहले तीन इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो वैल्यू है वो घट जाएगी। मेरा मतलब यह है कि sum of again first three I E decreases, अब वो भी भयानक डिक्रीज होती है। सो क्या हो जाएगा, ए एल थ्री प्लस बन जाएगा, बन गया, ठीक है बन गया, आयनिक बॉन्ड बना लेगा, बना लेगा। अच्छा फिर कोवेलेंट क्यों बनाएगा? तो इसको ऐसे समझो, देखो जरा इस बात को ऐसे समझो, थोड़ा ध्यान देना है ना, मैं ये हटा देता हूं, ये हमने समझ लिया अच्छे से बहुत। देखो कोवेलेंट बनाने के पीछे कारण क्या है, एल्यूमिनियम थ्री प्लस, एल्यूमिनियम का साइज आप जितना समझते हो या जो भी फील कर पाते हो उसको, मान लो इतना फील करते हो, थ्री प्लस में वो इतना हो जाएगा, एकदम बहुत कम, चार्ज ज्यादा। एल्यूमिनियम पे थ्री प्लस चार्ज है, प्रोटॉन तीन, अ, ज्यादा होगा ये देखा जाए तो, तो साइज एकदम क्या होगा, बहुत कम हो जाएगा। अभी साइज कम कम होने से क्या होगा, साइज कम होने से क्या होता है, हम हमारे आसपास अगर कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन क्लाउड हुआ तो उसको अपनी तरफ खींचने की एक टेंडेंसी डेवलप कर लेते हैं। जैसे घूम फिर कर हम बोलते हैं पोलराइजिंग पावर, पोलराइजिंग पावर ज्यादा होगी, पोलराइजिंग पावर ज्यादा होगी, इसीलिए एल्यूमिनियम और क्लोरीन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये डंडा कोवेलेंट बॉन्ड ही तो है, डंडा कोवेलेंट बॉन्ड है ये डंडा। पर पता है क्या आपको, सॉलिड स्टेट में ये याद रखना, ये जो कहानी है वेपर फेस की है, और वेपर फेस में ऐसा भी नहीं है पूरी तरह से, तो फिर कैसा है वो आगे देखने वाले हैं अपन। लेकिन मान लो अगर यही कल को क्रिस्टल बना ले, क्रिस्टल बनाने की टेंडेंसी रख ले, तब फिर वो एल्यूमिनियम और क्लोराइड के बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स होगा और इस तरीके से अल्टरनेट कैटायन एटायन अरेंज हो जाएँगे, मतलब वो आयनिक बॉन्ड भी बना लेता है। कोवेलेंट उसकी जनरल टेंडेंसी है, क्यों है, साइज छोटा, पोलराइजिंग पावर ज्यादा। पोलराइजिंग वाले फंडे को भी अपन अभी देखने वाले हैं कहीं पर आगे, उसके बिना बहुत सारी चीजें अधूरी अधूरी सी लगती है ना। ओके, गैलियम इंडियम थैलियम का क्या हाल चाल है?
ये लोग प्लस वन और प्लस थ्री दोनों स्टेट में कंपाउंड बना लेते हैं, है ना, क्योंकि ये ठीक ठाक मेटालिक होते हैं, साइज भी बड़ा होता है। थैलियम की बात करें तो थैलियम में प्लस वन ज्यादा प्रीडोमिनेंट है, ज्यादा स्टेबल है, प्लस थ्री उसका ऑक्सीडाइजिंग है। मैंने बताया था आपको स्टार्टिंग में इनर्ट पेयर इफेक्ट याद करो जरा। Thallium three plus two thallium plus one जाओगे और इसके लिए एस आर पी की वैल्यू निकाल के ले आओ, एक्सपेरिमेंटली मेजर कर लो, पॉजिटिव आएगी भाई, क्योंकि भैया को प्लस वन पसंद है, प्लस वन पसंद है, क्या इससे करेगा, तीन इलेक्ट्रॉन लेकर या दो इलेक्ट्रॉन लेकर, प्लस थ्री से प्लस वन जाना, दो इलेक्ट्रॉन खा गया, जिसके खाया वो तो ऑक्सीडाइज हो गया ना, खुद रिड्यूस हो गया, प्लस वन में जाके स्टेबल हो गया, सामने वाले को क्या कर गया, ऑक्सीडाइज, क्या बन गया, अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ध्यान रखना। आगे बढ़ते, होपफुली ये आपको क्लियर हो गया होगा ना। ओके, कंपाउंड जो होते हैं प्लस वन में ज्यादा आयनिक स्टेट में हैं देन इन प्लस थ्री, ऐसा क्यों? ऐसा समझना है तो एक काम करते हैं, अपन फजांस को बुला लेते हैं। फजांस कुछ बातें बताएगा, राज की बातें। फजांस क्या कहता है जरा सुनो। फजांस कहता है, बहुत ही सिंपल भाषा है उसकी, बहुत काम की चीज बता रहा हूं मैं आपको, ध्यान देना अच्छे से, एकदम इंपॉर्टेंट है भैया ये बहुत, है ना। देखो फजांस क्या कहता है, फजांस का कहना बड़ा साफ है, पोलराइजिंग पावर जो कि कैटायन के लिए डिफाइन होता है, जितनी ज्यादा पोलराइजिंग पावर का मतलब होता क्या है, एनायन के इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ खींचना, डिस्टॉर्ट करना। जैसे मान लो ये अपना एक कैटायन है और ये बढ़िया से एक एनायन है और ये इसकी तरफ भाग रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स डोमिनेट कर रहे हैं, तो लेकिन जब ये पास पास आएँगे तो अपना कैटायन जो है थोड़ा सा हरकतें पटकेगा अपनी, कौन सी वाली, मेरा इफेक्टिव चार्ज ज्यादा, साइज छोटा, मैं अपने इलेक्ट्रॉन को तो संभाल ही रहा हूं, तेरे भी संभाल लूँगा, इधर ला, का मतलब ऐसा होने लगेगा, ऐसा ऐसा, यहाँ चार्ज थोड़ा न्यूट्रल होने लगेगा, और इस न्यूट्रल चार्ज, चार्ज के न्यूट्रल होने वाले फंडे को ही अपन बोलते हैं कोवलेंट कैरेक्टर का आना। आयनिक बॉन्ड आइडियल नहीं बन पाया, आइडियल तो तब होता जब ऐसा का ऐसा ही रहता। तो ये, ये जो कैटायन कर रहे हैं ना, ये कर रहे हैं पोलराइजिंग पावर लगा रहे हैं, और इस एनायन का जो हो रहा है उसे हम बोलते हैं पोलराइजेशन। तो मेरा ये कहना भैया कि पोलराइजिंग पावर जितना ज्यादा, पोलराइजेशन उतना ज्यादा, और पोलराइजेशन जितना ज्यादा कोवलेंट कैरेक्टर उतना ज्यादा, बोलना नहीं, कोवलेंट कैरेक्टर उतना ज्यादा, और अगर कोवलेंट कैरेक्टर ज्यादा तो सीधा हिसाब किताब है, बहुत सीधा हिसाब किताब है, आपका आयनिक कैरेक्टर कम, ionic forces, electrostatic forces weak, तो फिर क्या होगा, आपका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट भी घटने लगेगा।
कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ेगा, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट घटेगा। अच्छा, और आयनिक कैरेक्टर भी तो घटेगा, तो फिर क्या होगा? कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा, आयनिक कैरेक्टर कम, आयनिक कैरेक्टर जितना ज्यादा मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट उतना ज्यादा। तो कोवेलेंट कैरेक्टर अगर बढ़ गया तो और क्या क्या फर्क पड़ जाएगा? सॉल्युबिलिटी पे फर्क पड़ जाएगा। कोवेलेंट कैरेक्टर अगर बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी आपकी घटेगी वाटर में, वाटर पोलर है। इसके अलावा एक खास चीज ध्यान रखना, कलर सोइंग टेंडेंसी भी क्या होगी, कलर सोइंग टेंडेंसी भी क्या होगी, बढ़ जाती है कोवेलेंट कैरेक्टर से, है ना। अच्छा, अब इस क्वेश्चन पे जरा लौट आए जरा। पोलराइजिंग पावर कैटायन की किस पे डिपेंड करती है? पहला, साइज के एक तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, और साइज ऑफ कैटायन की अगर अपन बात करते हैं तो वो खुद किस पे होता है? चार्ज पे डिपेंड करता है, चार्ज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। मान लो किसी पे प्लस वन है और किसी पे प्लस थ्री है, इसका मतलब है कि प्रोटॉन तो सेम है, पर प्लस वन वाले में एक इलेक्ट्रॉन कम है, प्लस थ्री वाले में तीन इलेक्ट्रॉन कम है, तो उतने ही प्रोटॉन को कम इलेक्ट्रॉन संभालना है एक केस में, प्लस थ्री वाले में ज्यादा अच्छे से संभालेंगे, खींचेंगे, साइज छोटा होगा, साइज छोटा होगा, पोलराइजिंग पावर बढ़ेगी। And that is why plus one वालों का प्लस थ्री के सामने पोलराइजिंग पावर होता है कम, तो प्लस थ्री वालों का पोलराइजिंग पावर ज्यादा, उनका कोवेलेंट कैरेक्टर भी ज्यादा। ध्यान रखना है ये। चलते हैं कहानी में आगे बढ़ते हैं। लुईस एसिड नेचर, भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेरी तरफ से ना, ये एक और इंपॉर्टेंट पोर्शन, ध्यान देना जरा इस पे। पहले तो अपन ये लुईस एसिड नेचर की कहानी को थोड़ा समझने के पहले ये लाइन पढ़ ले, क्या लिखा है। ट्राइवेलेंट स्टेट में जो इलेक्ट्रॉन है ना, सेंट्रल एटम के आसपास छह होते हैं। अभी छह होने से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होगा, तो फिर क्या टेंडेंसी बढ़ जाएगी, लाओ एक लोन पेयर एक्सेप्ट करने की, और कैसा बिहेव करने लगेगा, लोन पेयर एक्सेप्टर क्या होता है, लुईस एसिड। बट, बट ये टेंडेंसी घटती जाएगी डाउन द ग्रुप, क्योंकि डाउन द ग्रुप अपना फिर वो मेटेलिक कैरेक्टर भी सामने आता है ना, लेना नहीं देना वाला है ना। मेटेलिक, मेटल कौन अच्छा जो जल्दी इलेक्ट्रॉन दे, नॉन मेटल कौन अच्छा जो जल्दी इलेक्ट्रॉन ले, इन जनरल। अब इस बात को ऐसे समझो, जैसे मान लो कि अपन बी सी एल थ्री बना लेते हैं, तो इसके आसपास केवल छह इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी एक टेंडेंसी होगी, अगर मान लो यहाँ पर मान लो हम इसको डुबकी लगवा दें, वाटर में डुबकी लगवा दें, क्या करेगा ये, एक लोन पेयर यहाँ डोनेट कर बैठेगा, है ना। अब पहला सवाल ये है कि सर अगर न्यूट्रल है, लोन पेयर लेगा, नेगेटिव चार्ज होगा, चार्ज बढ़ेगा, डेंसिटी, सॉरी चार्ज डेंसिटी बढ़ेगी, स्टेबिलिटी घटेगी, तो ऐसा करना ही क्यों है? ऑक्टेट कंप्लीट करना है। अच्छा, ऑक्टेट करना इतना जरूरी है? मैं इस बात को ऐसे समझाऊँगा तुम्हें, ये जितने भी एलिमेंट्स है ना, इनकी मम्मा लोगों ने समझा रखा है, बहुत अच्छे से समझा दिया, बेटा ज्यादा बॉन्ड ज्यादा स्टेबिलिटी, तो लोन पेयर के बदले बॉन्ड बना के आ, मेरे को खुशी होगी, भला ही तू चार्ज कुछ भी ले आ।
पर अगर तेरे पास बॉन्ड है और तू उसको लोन पेयर में कन्वर्ट करके लाया तो पिटाई होगी तेरी। यहां पर क्या हो रहा है, अपने पास एक खाली डब्बा और ये लोन पेयर उस पर दिया जा रहा है, वाटर न्यूक्लियोफाइल भी अच्छा। इससे क्या होगा, इससे थोड़ी देर के लिए ऐसा दिखेगा। समझने के लिए मैं अभी करेक्ट शेप या ज्योमेट्री पे जाने नहीं जा रहा हूं, मैं बस ये बता रहा हूं कि यहां एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन जाएगा ओ एच एच, और थोड़ी देर में ये देखने में ऐसा दिखेगा। चूंकि ऑक्सीजन, हम इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड को चाहें तो ऐसा भी लिख सकते थे, ऐसा यहां पर ऐसा दिखा देते, इस पे नेगेटिव और इस पे पॉजिटिव। ऑक्सीजन एक बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, उस पे पॉजिटिव तो मान कर चलो स्टेबल ही नहीं है। तुरंत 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 एक बॉन्ड पकड़ेगा, उसके पेयर खा जाएगा। पकड़ेगा कौन सा पर? ऐसा माना जाता है कि नया नया जो बॉन्ड बना है वो इरिवर्सिबल है, तो फिर ये जो पुराना बॉन्ड है ना, ये वाला, इसके पेयर खा जाएगा। ऐसा होने के बाद यहाँ OH आ जाएगा, यहाँ क्लोरीन दिख रहा है, यहाँ क्लोरीन दिख रहा है, पर इस बोरोन की समस्या बढ़ गई। बॉन्ड ज्यादा बन गया अच्छी बात है, लेकिन चार्ज कोशिश करेगा वो कि समूह निकल जाए। तो क्या होगा, यहां से क्लोरीन एक पेयर लेके भाग जाएगा, तो फिर ये होगा कि एक OH ग्रुप आ जाएगा, ऐसा दिखने लगेगा। फायदा क्या हुआ सर, वहीं तो पहुंच गए फिर से। नहीं नहीं फायदा होगा, थोड़ा रुको। क्या करना है, दो तीन बार और कर लो, टू टाइम्स और कर लो। तो अपन क्या हो रहे हैं, तीन OH ग्रुप में आ गए, तीन OH। अब भी कोई फायदा? हाँ है ना, अब फायदा है। अब क्या होगा, अब अपन फाइनली एक बार और वाटर से इंटरेक्ट करेंगे और एक H प्लस जो है वाटर में पहुंच जाएगा, जो H थ्री ओ प्लस के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। और क्या आएगा, B O H whole four, और इस पे चार्ज क्या आएगा, नेगेटिव। हो गया ऑक्टेट कंप्लीट। पर इस रास्ते में एक इंपॉर्टेंट चीज भी हुई थी, क्या, वाटर के टुकड़े टुकड़े हुए थे H और OH में, और वाटर का टूटना, हाइड्रो का लिसिस होना, हाइड्रोलिसिस भी हुआ। और मैं यही समझा रहा था कि यहां पर हाइड्रोलिसिस भी हो रहा है, यहां पर अपना ऑक्टेट भी हो गया लगे हाथ पूरा। तो ये प्लस थ्री स्टेट में सबके सब क्या होना चाहते हैं, हाइड्रोलाइज। क्यों होना चाहते हैं हाइड्रोलाइज? एक वैकेंट ऑर्बिटल है, दूसरा ऑक्टेट भी होगा, and that's why they undergo easily hydrolysis. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन लगा लेते हैं यार। बिना क्वेश्चन के ना ऐसे लगता है जैसे थोड़ा अजीब ही सा लगता है ना, मजा सा नहीं आ रहा है। मजा आना है तो फिर क्वेश्चन आना चाहिए। 22 में आया था ये, 2022 में। वो पूछ रहा है correct stability order of group 13 in plus one state. Plus one state का ऑर्डर बताना है। थोड़ा लैंग्वेज और अच्छी हो सकती थी। तो प्लस वन में क्या कैसे बताएं, तो पहले ये ग्रुप 13 को नीचे उतार के पूछ लो क्या क्या बताएगा भाई तू। ये प्लस थ्री बता लेगा, प्लस वन बता लेगा। Down the group, down the group stability of lower state, और कौन सा लोअर स्टेट? मान लो सर कल को plus three plus one minus three और भाला भालाना ढिकाना हो जाए तो कौन सा लोअर वाला? तो स्टेबिलिटी ऑफ लोअर स्टेट से मेरा मतलब है कि जो आपका ग्रुप स्टेट था, अभी ये ग्रुप स्टेट क्या था? Number of electron in V S for valence shell minus two, तो प्लस थ्री में माइनस टू कर दो, प्लस वन आ जाएगा, है ना? तो प्लस वन की बात हो रही है। तो डाउन द ग्रुप जो स्टेबिलिटी है लोअर स्टेट का क्या होता है? बढ़ता है। क्यों बढ़ता है? Inert pair effect. अगर ऐसा है तो फिर ऑर्डर क्या बनना चाहिए? ऑर्डर ये होगा कि हमारे पास बोरोन है, एल्यूमिनियम है, सबके सब प्लस वन है, गैलियम है, इंडियम है और एक थैलियम है। तो देखो इधर से इधर जा रहे हो, इधर से इधर जा रहे हो, है ना, टॉप टू बॉटम ही चल रहे हैं। स्टेबिलिटी प्लस वन की क्या होगी? ये हो जाएगी फिर। तो थैलियम प्लस वन सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा फिर अपना? दौड़ो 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 दौड़ो। तो इसमें बोरोन तो है नहीं, तो अपन यहां से देख लेते फिर एल्यूमिनियम से लेकर थैलियम तक। तो ये आंसर ठीक लग रहा है, है ना, क्योंकि एलियम से एल्यूमिनियम से थैलियम तक जब अपन चलेंगे तो प्लस वन की स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी। इनर्ट पेयर इफेक्ट पे बेस्ड क्वेश्चन। हाँ भाई, ये एक और शानदार टॉपिक है। A L C L three dimer बना लेता है, बी सी एल थ्री नहीं बना पाता। ये एक सवाल है, अपन को इसको सुलझाना है। दूसरा, A L C L three vapour phase में और सॉलिड स्टेट में कैसा होता है? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वो देख लेते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं डायमर बनाना ही क्यों है, अच्छे खासे न्यूट्रल व्यक्ति को डायमर बनाना ही क्यों है। होता क्या है, ये प्लस थ्री में इनके तीन बॉन्ड होते हैं, तो सेंट्रल एटम के आसपास होते हैं केवल छह इलेक्ट्रॉन, ऑक्टेट करने के चक्कर में बनाएंगे। तो अपन बोलेंगे थ्रस्ट जो है वो है टू कंप्लीट ऑक्टेट। तो अपने को क्या करना है, ऑक्टेट कंप्लीट करना है, इसलिए ऐसा कर रहे हैं अपन, ऑक्टेट कंप्लीट करना है, ठीक है। तो फिर A L C L three की दो यूनिट कंबाइन होकर A L two C L six इस फॉर्म में एग्जिस्ट कर जाएंगी। स्ट्रक्चर अगर बनाना है तो बड़ा सिंपल सा एक प्लेन बना लो ऐसा। इस प्लेन में क्या करना, दो एल्यूमिनियम रख लेना ऐसा और चार क्लोरीन ऐसे दिखा देना। ये टर्मिनल वाले क्लोरीन हो गए। एक क्लोरीन एक्चुअली यहां था, मैंने अभी यहां दिखा दिया, इसका एक क्लोरीन यहां दिखा दिया। एल्यूमिनियम में है वैकेंट ऑर्बिटल, है ना, वैकेंट ऑर्बिटल थ्री पी मिल जाएगी उसमें, तो अपन देख लेंगे आसानी से, three S two three P one. Chlorine में तीन तीन लोन पेयर, तो ये पूरा एक लोन पेयर इसको दे देगा और यहां से एक लोन पेयर इसको दे देगा। इससे क्या हुआ, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। और हाइब्रिडाइजेशन बात कर ले अपन, इस वाले बॉन्ड की बात कर ले, तो ये बॉन्ड लगता है बनाना बॉन्ड जैसा, लेकिन बोलते नहीं है जनरली। और ये जो बॉन्ड है इसमें एक दो तीन सेंटर है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन यहां पर है, दो इलेक्ट्रॉन यहां पर है, मतलब ये three centre four electron type का बॉन्ड बन गया।
और ऑक्टेट भी कंप्लीट हो गया। हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो एल्यूमिनियम अपना sp3 में पहुँच गया, चार बॉन्ड हो गया भैया, टेट्राहेड्रल हो गया, है ना। दो ऐसे, एक ऊपर एक नीचे। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये लेकिन कहानी जो है ये वेपर फेस की कहानी है। वेपर फेस में ऐसा होता है। सॉलिड स्टेट में, सॉलिड स्टेट में क्या होता है फिर? सॉलिड स्टेट में प्रॉपर लैटिस बनता है। लैटिस बनने का मतलब आप ऐसे इमेजिन कर लो कि कैटायन एनायन का एक अरेंजमेंट फॉर्म हो गया, इस तरीके से अल्टरनेट वे में कैटायन एनायन दिखा देना और इनके बीच में एक आयनिक फोर्स दिखा देना, ऐसा ऐसा चलता ही जाएगा, थ्री डी टाइप का। तो एल्यूमिनियम ने वेपर फेस में डायमर बना लिया, ऑक्टेट कर लिया और सॉलिड स्टेट में डायमर बनाने की जरूरत नहीं पड़ी, क्रिस्टलाइज टाइप का हो गया। BCl3 के साथ ऐसा होगा क्या? नहीं नहीं, BCl3 के साथ क्या होगा ये देखो जरा। मान लो टू बी सी एल थ्री लिखा है तो क्या B two C L six बनता है? नहीं बनता। कारण क्या होता है? कारण क्या होता है? बोरोन है साइज में छोटा और एक छोटे व्यक्ति के आसपास चार बड़े से क्लोराइड स्टीयरिक क्राउडिंग बहुत करेंगे, जिससे वो डायमर नहीं बना पाता। डायमर नहीं बना पाएगा मतलब इस तरीके से एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा। कारण क्या होता है? क्लोरीन का साइज बड़ा होने से बोरोन का साइज तो छोटा ही, तो क्लोरीन का साइज बड़ा होने से क्या होगा? क्लोरीन का साइज बड़ा होने से स्टीयरिक क्राउडिंग बढ़ जाएगी, नहीं संभाल पाएगा बोरोन, नहीं संभाल पाएगा चार चार क्लोराइड को, इसलिए उसके साथ क्या नहीं हो पाता, डायमर नहीं बन पाता। तो ये कहानी भी हमको अच्छे से अब समझ में आ गई होगी। आगे की बात करते हैं। नेक्स्ट, अच्छा कुछ एनामोलस प्रॉपर्टीज है बोरोन के। ये एनामोलस क्यों? एनामोलस का मतलब होता है कि जो आपके ग्रुप वाले शो कर रहे हैं, एक ट्रेंड बनाया उन्होंने, एक नियम बनाया कि हम ऐसा करेंगे, हम ऐसा करेंगे, बोरोन वो नहीं फॉलो कर रहा है, नियम विरुद्ध चल रहा है थोड़ा। तो अपना ये जो बोरोन है, बोरोन वो ये अलग सी प्रॉपर्टीज अपने ग्रुप से डिफर क्यों कर रहा है? मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, आप उसको छोटू कह के चिढ़ा रहे हो, आप कह रहे हो तेरे पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, ये सब कारण होते हैं। तो बोरोन की कुछ प्रॉपर्टीज अलग है, बहुत ज्यादा क्या-क्या अलग है वो देख लेते हैं। सबसे पहला, ट्राइक्लोराइड्स, ब्रोमाइड्स और आयोडाइड्स सभी के सभी के ग्रुप 13 में जिनके सेंट्रल एटम में होंगे 6 इलेक्ट्रॉन, वो सब के सब हाइड्रोलाइज होंगे। अच्छा, हाइड्रोलाइज कौन होता है? जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल होती है, तो इन सब में होगी ही होगी। पहले दो पे वैकेंट पी मिल जाएगी, अगले वाले पे वैकेंट पी के साथ डी भी मिल जाएगी।
अच्छा, एक छोटा सा क्वेश्चन कर लें जरा यहाँ पर, क्या होगा इसका? बोरोन ट्राइफ्लोराइड अमोनिया के साथ खेलेगा तो कैसे खेलेगा? तो बोरोन ट्राइफ्लोराइड को अच्छे से बताया कि भाई देखो अपना ऑक्टेट नहीं है कंप्लीट, अपने पास है वैकेंट ऑर्बिटल, और अमोनिया को भी पता है बहुत अच्छे से, मम्मा ने बोला था ये लोन पेयर के बदले में बॉन्ड बना के लाना, जम गई लोन पेयर आके किसमें, लोन पेयर आकर इसके वैकेंट ऑर्बिटल में दे क्या बॉन्ड बन जाएगा यहाँ पर, और इस तरीके से बन जाएगा B F three coordinate bond N H three. हम इसे कई बार ऐसा भी लिख देते हैं B F three dot N H three. ऐसे कंपाउंड को हम बोलते हैं एडक्ट। एडक्ट का मतलब है कि ये एक तरह से एडिशन कंपाउंड है। ओके, एक और छोटा सा क्वेश्चन उठाते हैं। B F six three minus नहीं आ पाता संसार में, पर A L F six three minus आ जाता है। कारण क्या है? बहुत सिंपल सा कारण है। अगर ऐसा होना है तो बोरोन हैज टू फॉर्म कितने? Has to form six bonds, but its maximum covalency याद करो कितनी होती है, इज फोर। तो ऐसा नहीं कर पाएगा वो, छह बॉन्ड नहीं बना पाएगा, है ना। तो ये भी आ गया हमें समझ में, क्योंकि बोरोन के पास क्या नहीं है, वैकेंट ऑर्बिटल। कौन सी वाली वैकेंट ऑर्बिटल चाहिए अपन को? है तो वैकेंट यार, यहाँ पे वैकेंट बोल रहा हूं, यहाँ नहीं बोल रहा हूं, ऐसा क्यों? एक नहीं, अगर आपको छह, छह बॉन्ड बनाने हैं तो आपके पास N S two N P से मिलाकर चार ऑर्बिटल हो पाती है, two S two two P में, टू पी की तीन ऑर्बिटल, टू एस की एक। पर अगर B F six three minus बनाना है तुम्हें तो तुम्हारे पास छह ऑर्बिटल होनी चाहिए, उसके लिए डी की जरूरत पड़ेगी और डी है नहीं, इसलिए ऐसा नहीं बन पाता। तो फिर क्या ये एग्जिस्ट करता है sir? B F four minus exist? बताओ बताओ, करेगा एग्जिस्ट? चार तक तो बना लेंगे ना। हाँ बिल्कुल ठीक है, यस करता है, करता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज, यहां से थोड़ी कहानी इंपॉर्टेंट होती जाएगी, ये थोड़ा ध्यान रखना है अपन को। सबसे पहले केमिकल प्रॉपर्टीज में अपन उठा रहे हैं कि अगर ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स को ऑक्सीजन या नाइट्रोजन that is air में प्रेजेंट है जो रिएक्ट कराते हैं तो क्या होता है। तो अपन को पहले ये ध्यान रखना है भैया कि ये ग्रुप थर्टीन वाले जो हैं या तो प्लस वन शो कर लेंगे या प्लस थ्री शो कर लेंगे in general, and that's why इनके दो टाइप के ऑक्साइड बनते हैं। जितने भी एलिमेंट है ऑक्सीजन के साथ कंबाइन अगर हुए तो ई टू ओ थ्री या ई टू ओ टाइप के ऑक्साइड बना लेंगे। एम टू ओ थ्री या E two O three plus three वाला है, एम टू ओ या E two O plus one वाला है, तो दो टाइप के ऑक्साइड बन जाएंगे corresponding to their oxidation state.
अगर बोरोन इंप्योर है तो बोरोन बी टू ओ थ्री बना लेता है, लेकिन प्योर बोरोन नहीं बनाता, है ना। प्योर बोरोन ध्यान रखना भैया, boron extremely hard high melting solid, mostly non reactive, ये ध्यान रखना है। एल्यूमिनियम क्या करेगा? एल्यूमिनियम पहले ऑक्सीजन के साथ थोड़ा सा कंबाइन होकर ए एल टू ओ थ्री तो बनाएगा, पर क्या होगा, ये मान लो एल्यूमिनियम है तो एल्यूमिनियम के टॉप वाले जो एटम है वो ऑक्सीजन से कंबाइन होते से ही एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन जाएँगे, और ये एक पैसिव लेयर होती है, मतलब नॉन रिएक्टिव लेयर होती है, इसका मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है। तो क्या होगा, फर्दर ऑक्सीजन अब अंदर जो एल्यूमिनियम है उसके साथ कॉन्टेक्ट में नहीं आएगा, नहीं आएगा तो फिर थोड़ा सा रिएक्शन होगी टॉप टॉप वाले एटम, टॉप लेयर वाले, और फिर रुक जाएगी ये रिएक्शन। मतलब इनडायरेक्टली देखा जाए तो यहाँ पर ये जो पैसिव लेयर है, ये जो कोरोजन जैसा हुआ फंडा, इससे एल्यूमिनियम को फायदा हो गया, एल्यूमिनियम इनर्ट टाइप का हो गया। तो एल्यूमिनियम क्या करेगा, रिएक्ट करेगा या नहीं करेगा? नहीं करेगा। थोड़ा सा भी नहीं करेगा, करेगा। थोड़ा सा कितना करेगा, ना के बराबर करेगा। क्यों? जैसे ही एक लेयर बनी कहानी रुक जाएगी। अच्छा, गैलियम इंडियम की बात कर लो, ये दोनों एयर से अफेक्ट नहीं होते, मतलब जनरली ये बहुत ज्यादा रिएक्ट करते नहीं है, है ना, नॉट अफेक्टेड बाय एयर, पर इनडायरेक्टली इनके ऑक्साइड बनाए जा सकते हैं, ये बात ध्यान रखना। डायरेक्ट हीटिंग से नहीं बन रहा तो क्या हुआ, स्टीम ले लेंगे और कोई फॉर्म ले लेंगे। थैलियम, थैलियम बना लेता है T L two O. T L two O three बनाने में कुछ दिक्कत है क्या? दिक्कत तो कुछ नहीं है, लेकिन थैलियम प्लस वन में ज्यादा स्टेबल है, तो ये ज्यादा प्रीडोमिनेंट फॉर्म है। क्या इसका ये मतलब है कि ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा? नहीं, किसी चीज के कम स्टेबल और ज्यादा स्टेबल का मतलब एग्जिस्टेंस से नहीं है, उनकी टेंडेंसी से है। तो यहाँ पर देखो मैंने सबके ऑक्साइड बनाए, बोरोन का, एल्यूमिनियम का, गैलियम, इंडियम और थैलियम का, बल्कि मैंने थैलियम और इंडियम है तो दोनों बनाए। यहाँ पर तो मैंने केवल प्लस थ्री वाला बनाया, क्योंकि इनमें इनर्ट पेयर इफेक्ट इतना ऑब्जर्व नहीं होता, तो फिर ये प्लस थ्री ही शो कर पाते हैं ज्यादा से ज्यादा। और यहाँ पर इनर्ट पेयर इफेक्ट होता है, होने से क्या होगा इनर्ट पेयर इफेक्ट, ये लोग जो हैं प्लस वन भी शो कर लेते हैं ठीक ठाक। अच्छा, नेचर की बात कर लें, ये नेचर बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रखना जरा, इंपॉर्टेंट कर रहा हूं मैं इसको। इसमें क्या इंपॉर्टेंट है भाई, इसमें इंपॉर्टेंट ये है, बोरोन का ये जो ऑक्साइड है वो एसिडिक होता है, एल्यूमिनियम का, हाँ याद करो, एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक, गैलियम, इंडियम और थैलियम क्वाइट बेसिक होते हैं बिकॉज ठीक ठाक मेटालिक होते हैं। यहां की बात कर लें, नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करा लेते हैं। वैसे नाइट्रोजन के साथ रिएक्टिविटी ज्यादा आसानी से मिलती ही नहीं है, क्योंकि ये जो नाइट्रोजन है अपना, ये वैसे ही इनर्ट टाइप की चीज है। इसकी बॉन्ड एंथैल्पी लगभग साढ़े नौ सौ किलो जूल पर मोल है, जो बहुत ज्यादा है, जो 25 डिग्री 50 डिग्री पे आसानी से नहीं मिल पाती, बॉन्ड टूट ही नहीं पाएगा, और जब बॉन्ड ही नहीं टूटेगा रिएक्ट होने का सवाल ही नहीं उठता। फिर भी बोरोन और एल्यूमिनियम दो ऐसे प्राणी हैं हमारे पास जो डायरेक्टली नाइट्रोजन से, जो डायरेक्टली नाइट्रोजन से क्या हो जाते हैं, डायरेक्टली नाइट्रोजन से कंबाइन कर जाते हैं। सिंपल सी बात है, बोरोन बना लेता है बोरोन नाइट्राइड, जो आगे चल के अपन चाहें तो ऐसा भी लगता है कई बार बी एन एक्स है ना, पॉलीमराइज अगर कर दें तो फिर इसे इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट बोलते हैं। ध्यान रखना जरा, इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट किसको सी में बोल रहे हैं, क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है काफी हद तक सिमिलर है। जैसे ग्रेफाइट में ऐसे हेक्सागोनल लेयर होता है ना, ऐसे इसमें भी होता है, हेक्सागोनल लेयर बन जाता है। और एल्यूमिनियम बना लेता है एल्यूमिनियम नाइट्राइड। अब ऑब्जर्व क्या करना है अपन को, नाइट्राइड बोल रहा हूं, नाइट्राइड मतलब ये थ्री माइनस और ये थ्री प्लस है, ये थ्री माइनस और ये थ्री प्लस, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और क्या मिलता है अपन को इसमें। अच्छा, केमिकल प्रॉपर्टीज में आगे बढ़ते हैं। ये एक प्यारा सा क्वेश्चन है जो अपन बता सकते हैं, जी में आया हुआ है, ईयर मुझे इसका याद नहीं और जरूरत भी नहीं हमें ईयर से। T L I three which is also called Ramleh salt, कई जगहों पे मैंने इसका नाम सुना है रैमले सॉल्ट, हो सकता है और कुछ भी नाम हो, आधार कार्ड तो बनवाया नहीं था ये लोगों ने, तो रैमले सॉल्ट। तो टी एल आई थ्री जो है, ये जो कंपाउंड है इसमें थैलियम और आयोडीन का स्टेट बताना है, फॉर्म बताना है। क्या लगता है आपको, थैलियम प्लस थ्री पसंद करेगा या प्लस वन पसंद करेगा? पहले तो ये डिसाइड कर ले। इसके साथ मैं नहीं जा रहा हूं, इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से हो नहीं पाता बहुत ज्यादा। स्टेबल स्टेट इसका प्लस वन है, तो इसका मतलब ये बाहर, और कौन बाहर, नन तो मेरे लिए पहली बार है, कोई ना कोई आंसर तो हो गई होगा, अपन देख लेते हैं। तो ये दो बचे, लेकिन थैलियम प्लस वन ऐसा ही होता है, ऐसे नहीं होता सब। आंसर आ गया फिर तो thallium plus one I three minus one, tri iodide है वो, आयोडाइड नहीं है, ट्राई आयोडाइड है, ध्यान रखना। अच्छा एक और क्वेश्चन लगा लेते हैं जरा, एल्यूमिनियम नाइट्राइड का हाइड्रोलिसिस करो। अभी अभी देखा था, ये एल्यूमिनियम थ्री प्लस है और एन थ्री माइनस है, और वाटर को आप ऐसे सोचो ना कि एच और ओ एच माइनस में टूट जाएगा। हालाँकि चीजों का एक तरीका है, एक मैकेनिज्म है, बट अभी तो हम इनऑर्गेनिक में आसानी से समझ लेंगे इनको। मेरे को लगता है कि नेगेटिव प्लस के पास जाएगा और प्लस नेगेटिव के पास जाएगा। न्यूट्रल करना है, न्यूट्रल। नाइट्रोजन में थ्री माइनस है, तीन हाइड्रोजन लग जाएँगे अपने को, अगर लग जाएँगे तो फिर बन जाएगा अमोनिया गैस, जिसका यूरिनल स्मेल होता है। यूरिनल स्मेल का मतलब है आप कभी भी पब्लिक टॉयलेट में चले जाओ, गंदी सी स्मेल आ रही होगी, वही अमोनिया की होती है। और एल्यूमिनियम के पास रास्ता क्या बचा, एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, A L O H whole thrice.
A L O H whole thrice. और ये क्या है? ये भी पीपीटी है। कैसा पीपीटी है ये? White gelatinous, gelatinous gel like appearance होता है, तो पीपीटी होता है, है ना। बोरोन और नाइट्रोजन को डायरेक्टली कंबाइन करो, करा लो। अभी अभी किया था क्या? क्या बोरोन और नाइट्रोजन डायरेक्टली कंबाइन कर रहे थे? केवल एल्यूमिनियम और बोरोन ही कर रहे थे अगर याद हो तो। क्या बन जाता था यहां पर? बोरोन नाइट्राइड, बोरोन नाइट्राइड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आगे अपने पास क्या है देखो जरा, हैलोजेंस के साथ चलते हैं हम जरा। हैलोजेंस के साथ जनरली ये सारे के सारे एलिमेंट ग्रुप 13 वाले ट्राई हेलाइड बनाते हैं। ट्राई हेलाइड, एक्स मेरे लिए एक हैलोजन है और वहां पर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन कुछ भी ले सकता हूं मैं। अब इसमें जरा बी एक्स थ्री की बात करते हैं अपन। एक्स कुछ भी हो सकता है यहां पर, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। ये कोवेलेंट है, मैंने बताया था बोरोन का साइज छोटा, बोरोन थ्री प्लस नहीं बनता। तो फिर सर प्लस थ्री, ये बी एक्स थ्री का ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे तो ये प्लस थ्री क्या है? हाइपोथेटिकल चार्ज है भाई। हाइपोथेटिकल का मतलब है कि जैसे ये डंडा बना दिया कोवेलेंट बॉन्ड, तो इस पे अपन ऑक्सीडेशन नंबर को समझने के लिए क्या करते हैं, एक कॉन्सेप्ट लगाते हैं कि जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है उसकी तरफ ये शिफ्ट होगा तो उसे माइनस वन देंगे, उसे प्लस वन देंगे, जिसके, जिससे दूर जाएगा। तो जिसपे प्लस वन है वो एक्चुअल में प्लस वन नहीं है, बस वो ट्रैकिंग या इमेजिनरी चार्ज समझ लो आप तो। तो ये कोवेलेंट होते हैं सारे के सारे। अच्छा, बी आई थ्री डायरेक्टली नहीं बन पाता। आयोडीन के ज्यादातर रिएक्शन रिवर्सिबल एंडोथर्मिक होते हैं। आयोडीन किसी के साथ भी जब बॉन्ड बनाता है ना, तो इतनी एनर्जी रिलीज ही नहीं करता कि अगला वाला पेयर्ड को अनपेयर्ड करके और बॉन्ड बना पाए। तो मोस्टली डायरेक्टली आयोडीन बहुत ही कम आयोडाइड्स वगैरह बनाता है। जो दो नोट है आपके लिए यहाँ पर, एकदम कंठस्थ कर लें, इंपॉर्टेंट है, याद रखना जरा, ये काफी इंपॉर्टेंट है सब। क्या क्या है? गैलियम, इंडियम, एल्यूमिनियम के फ्लोराइड आयोनिक है। क्या बोरोन के कंपाउंड भी आयोनिक है? बी एफ थ्री आयोनिक है या कोवेलेंट है? कोवेलेंट, भूलना ही नहीं है, सवाल ही नहीं उठता। अच्छा, गैलियम, इंडियम और एल्यूमिनियम का क्या कर लें? क्यों आयनिक क्यों हो रहा है भैया? एक तो मेटालिक करेक्टर अच्छा है और जनरली फ्लोराइड का साइज होता है छोटा, तो उसे पोलराइज हम कर नहीं पाते हैं, तो आयनिक करेक्टर ज्यादा होता है, तो इंपॉर्टेंट है ये बात। और एनसीईआरटी से ये लाइन मैंने उठाया है जिसमें ये बोला गया है कि ये जो एलिमेंट है, सारे के सारे एलिमेंट ग्रुप 13 वाले, हैलोजन्स के साथ कंबाइन करके ट्राई हेलाइड बना लेते हैं, एक्सेप्ट, जरा देखो इसको क्या लिखा है, T L I three. Sir आप कह रहे हैं यहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, यहाँ पर नहीं बन रहा है। भाई एग्जिस्टेंस और बनने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, बनाने के और भी तरीके हो सकते हैं, डायरेक्ट नहीं हो रहा है, इनडायरेक्टली भी बन सकता है, पर एक बार जब बन गया तो वो एग्जिस्ट किस फॉर्म में कर रहा है वो एक अलग बात हो गई। तो ये एनसीईआरटी से उठाया गया है, ये इंपॉर्टेंट बात है, ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सा ट्राई हेलाइड ग्रुप 13 एलिमेंट का डायरेक्टली नहीं बनता, इंपॉर्टेंट फैक्ट मार्केट है ना। चलो आगे चलते हैं, यहां देखो आगे अब वाटर के साथ रिएक्ट कर लेते हैं। तो बोरोन वाटर के साथ क्या लगता है, क्या उम्मीद है? बोरोन एक स्ट्रॉन्ग, अ, लैटिस टाइप का बना लेता है, in the sense B twelve बना लेता है, तो अच्छे अच्छे लोग उसको बहुत ज्यादा तोड़ फोड़ नहीं पाते, तो बोरोन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। एल्यूमिनियम एम्फोट्रिक, तो एल्यूमिनियम लो टेम्परेचर में बनाता है A L O H whole thrice, high temperature में लेकिन बनता है ए एल टू ओ थ्री। इसका मतलब यह हुआ कि कल को मैं इसको हीट कर दूं तो ये भी कन्वर्ट हो जाएगा ए एल टू ओ थ्री में। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ना, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है भाई, ये थोड़ा सेक्शन पे ध्यान लगाना है। गैलियम इंडियम का क्या हालचाल है? They are not attacked by water. क्यों ऐसा क्यों? अनलेस ऑक्सीजन इज प्रेजेंट। इसका मतलब है इनकी टेंडेंसी जो है कंबाइन करने की थोड़ी कम है, ठीक है। ऑक्सीजन होगा तो क्या होगा, इनके ऑक्सीडेशन में हेल्प करेगा। होगा क्या, ऑक्सीजन मान लो गैलियम है, ये गैलियम है और वाटर आ गया, बाकी इधर से मन ही नहीं कर रहा है अपने वाटर को, ऑक्सीजन आया तो ऑक्सीजन ने बोला रुक भाई पहले मैं आया हूं तो मेरा, मैं आया तो स्वागत कैसे करेगा। ऑक्सीजन बोलेगा ला इलेक्ट्रॉन ला, तो गैलियम इलेक्ट्रॉन देगा, ऑक्सीजन लेगा और फिर इनकी रिएक्टिविटी में थोड़ा सा चेंज आएगा और फिर वो कंबाइन कर जाएगा। Thallium, thallium also oxidizes in moisture and decomposes at red heat, ये ध्यान रखना है। अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, अगर मेटल रिएक्टिव है, अच्छा खासा रिएक्टिव है, जैसे सोडियम, कैल्शियम और कोई अच्छा पोटेशियम, एल्यूमिनियम, ठीक ठाक, जिंक वगैरह, जिंक भी मॉडरेट रिएक्टिव है, तो जो हाईली रिएक्टिव वाले लोग हैं वाटर से हाइड्रोक्साइड बनाएंगे, और जो मॉडरेट रिएक्टिव वाले आप देखोगे most of the time they forms oxide. इसका मतलब जब हम वाटर से रिएक्ट करेंगे तो हमेशा हाइड्रोक्साइड नहीं बनता, इसलिए आपको ज्यादातर केस में ऑक्साइड दिखेंगे। एसिड के साथ क्या हाल चाल है? अच्छा अपना ये जो बोरोन था ना, आप ये इसको देखो जरा, इन दोनों पहले एसिड को थोड़ा ध्यान लगाओ। ये दोनों एसिड जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है, इनमें ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी होती है। मेरा मतलब ये है कि ये जो दोनों हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तब है जब ये, ये तो है ही, लेकिन इसकी बात करें तो ये जब हॉट एंड कंसंट्रेटेड होता है तब इसमें थोड़े माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी आती है, तो बोरोन ऑक्सीडाइज हो जाता है।
हाँ, ऑक्सीडाइज होकर करस्पॉन्डिंग ऑक्सी एसिड भी बनता है। जैसे यहाँ बनता है एच थ्री बी ओ थ्री, और फिर अगर हम as a oxidising agent behave कर रहे हैं और सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं तो खुद तो रिड्यूस होंगे ना, और सल्फर पहले से प्लस सिक्स में है, प्लस सिक्स से घटकर चला जाता है प्लस फोर में। ठीक ऐसे यहाँ भी बनता है एच थ्री बी ओ थ्री, इसके साथ भी क्या बनता है एच थ्री बी ओ थ्री, और नाइट्रोजन का कोई ऑक्साइड बन जाएगा, नाइट्रोजन का कोई ऑक्साइड बन जाएगा, मोस्टली एन ओ टू या एन ओ बनता है। अच्छा इधर देखो, जब हम नॉन ऑक्सीडाइजिंग एसिड से रिएक्ट कर रहे हैं तब क्या हो रहा है, तब मैंने सबको इंक्लूड कर लिया, सबको इंक्लूड कर लिया मतलब aluminium, gallium, indium, thallium. Boron क्यों नहीं किया? क्योंकि बोरोन इस टाइप के एसिड से रिएक्ट कम ही करता है, नहीं करता लगभग। बोरोन ऑक्सीडाइजिंग एसिड से रिएक्ट करता है। Aluminium, gallium, indium, thallium sufficiently metallic है, तो ये नॉर्मल एसिड बेस रिएक्शन खेल जाते हैं, मतलब ये मेटल जाके बढ़िया से इसको डिस्प्लेस कर देते हैं। अच्छा, ये डिस्प्लेस करना नहीं होता है, एक्चुअली क्या होता है, ये मेटल जो है ना वो अपनी हरकतें भटकते हैं, जैसे ही पहुँचे इलेक्ट्रॉन फेंक के मारा, उनको इलेक्ट्रॉन लूज करना है, तो वो जो इलेक्ट्रॉन है ना बेसिकली जो H प्लस होगा इसके अंदर वो उसे गेन करेगा, और वो H और फिर दो ऐसे H, H2 बन के बाहर हो जाएँगे। अब उसे बोलते हैं रिप्लेस कर दिया। तो इन सभी का एक टेंडेंसी होगा एम सी एल थ्री बना लेंगे और क्या निकल जाएगा इसमें से, हाइड्रोजन। तो एक सिंपल सी reaction. Aluminium plus H C L क्या बनेगा बताओ, तो ये बन जाएगा A L C L three plus H two. Aluminium plus nitric acid important है भैया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सही मायने में बोला जाए तो रिएक्शन नहीं होती। क्यों नहीं होती रिएक्शन, जरा कारण सोचो। ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ये क्या करता है, इसको ऑक्सीडाइज करता है और ए एल टू ओ थ्री बना देता है। और वो ए एल टू ओ थ्री कैसी लेयर होती थी, पैसिव लेयर होती थी, ठीक है। अच्छा, एक फ्री का पॉइंट भी बता देता हूँ मैं तुम्हें कि ये जो नाइट्रिक एसिड होता है ना, दो व्यक्ति होते हैं जिसमें एक एम एन होता है और एक एम जी होता है, इनके साथ ही हाइड्रोजन लिबरेट करा पाता है, बाकी किसी के साथ नहीं कराता, किसी के साथ नहीं कराता। तो ये बात भी अपन को काम आ सकती है कभी भी। गैलियम का क्या करें भैया, NaOH के साथ जब रिएक्ट कर रहे हैं तो, तो गैलियम एम्फोटेरिक होता है, गैलियम होता है एम्फोटेरिक, तो गैलियम रिएक्ट कर जाता है और बनता है N A G A O two. भूल गया सर मैं, N A G O three हो गया था, तो ऐसे याद करना। गैलियम को क्या पसंद है, प्लस थ्री, तो यहाँ पर देखो प्लस थ्री आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है तो आपका फॉर्मूला गलत है। बढ़िया ट्रिक है भैया, काम आएगी बहुत ज्यादा, तो ये ध्यान रखेंगे अपन को, है ना। आगे चलते थोड़ा और सीखते हैं, देख लो इसको जरा।
ये कुछ और रिएक्शन कर लेते हैं और फिर मैं आपको एक चीज बताता हूं, दैट इज एम्फोटेरिक। सर कौन होता है कौन नहीं होता है, आप जब चाहे किसी को एम्फोटेरिक बोल देते हो, कभी नहीं बोलते हो। तो इसके बाद अपन जरा उसको भी देख लेते हैं, पहले इसको देख लेते हैं थोड़ा। बोरोन एसिडिक है, याद करो जरा, बोरोन एक एसिडिक सब्सटेंस है, एसिडिक इन नेचर। तो एसिड बेस तो हो जाएगा ना, एसिड बेस तो हो जाएगा। तो बोरोन क्या बना लेता है, जरा ध्यान देना, इंपॉर्टेंट कर लेना, ये बढ़िया इंपॉर्टेंट है, ये बहुत काम की चीज है, जरा ध्यान से सुनना। NaOH के साथ रिएक्ट कर रहा है लेकिन वाटर है, दूसरे केस में फ्यूज्ड NaOH के साथ जिसमें वाटर नहीं है, तो यहां पर बनता है NaBO2, सोडियम मेटाबोरेट, और हाइड्रोजन गैस तो निकल ही जाती है यहां से। अच्छा ये मेटाबोरेट क्या होता है, BO2 माइनस आयन को अपन बोलते हैं मेटाबोरेट आयन, ध्यान रखना जरा, मेटाबोरेट आयन है ना, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, सोडियम मेटाबोरेट। लेकिन जब यहां पर अपन फ्यूज के साथ कराते हैं तब बनता है Na3BO3। अच्छा यहां पर बोरोन देखो जरा, plus one plus x minus four आएगा जीरो करने से प्लस थ्री, और यहां कितना आ रहा है जरा यहां चेक करो, plus three plus x minus six बराबर जीरो करने पर आ रहा है प्लस थ्री। हाँ दोनों ठीक है। अब इसका क्या नाम रखूं मैं, सोडियम बोरेट बोल सकते हैं, क्योंकि हमारे पास एक आयन होता है BO3 है ना, थ्री माइनस, इसको बोरेट बोल सकते हैं अपन, बोरेट बोल सकते हैं, borate H three B O three से डराइव होता है ना, तो ऐसे याद कर लो। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम एम्फोटेरिक, फिर वही सर चालू हो गए आप, एम्फोटेरिक फिर से अपने मन से ले आए। अभी बस थोड़ा सब्र कर लो, अभी थोड़ी देर में सबको रटा दूंगा मैं। एम्फोटेरिक तो बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है, एल्यूमिनियम एक मेटल है, मेटल बेसिक नेचर का होता है, जनरली मेटल बेस से रिएक्ट नहीं करते हैं, बट एक बात ध्यान रखो, कुछ करते हैं जो एम्फोटेरिक है, लेकिन जब वो करते हैं तो केवल स्ट्रॉन्ग बेस यानी एल्कली से रिएक्ट करते हैं, अमोनियम हाइड्रोक्साइड से नहीं करेगा फिर। ये बहुत काम की चीज है, जरा ध्यान रखना, इसको मार कर लेना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। NaAlO2, सर भूल जाओ तो क्या करना है सर, ऐसा कर लो ना आप, देखो जरा NaAlO बना लो, आपको ये देखना है कि आपका फॉर्मूले में चार्ज बैलेंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सोडियम वन होता है, एल्यूमिनियम प्लस थ्री और ऑक्सीजन माइनस टू, आप देख लो ये जीरो नहीं आ रहा है, मतलब ये फॉर्मूला क्या है, गलत। एक मिनट में पहचान लोगे। नाम क्या रखें फिर, इसका नाम है सोडियम मेटा एल्यूमिनेट, ध्यान रखना भैया, मेटा एल्यूमिनेट। अच्छा मेटा एल्यूमिनेट आयन क्या होगा फिर, Na प्लस हटा दो, AlO2 माइनस आ जाएगा।
ठीक ऐसे यहाँ पर जब फ्यूज से किया था तो यहाँ भी फ्यूज से करके जब देखा तो थोड़ा सा बना तो वही सोडियम एल्यूमिनेट, बट फॉर्मूला ध्यान देना जरा, N A L O three, N A O L O three, और साथ में दोनों में हाइड्रोजन गैस भी निकाल देना, वो भी जरूरी है, है ना। तो ये दो चार रिएक्शन बड़े इंपॉर्टेंट थे, तो इसको ध्यान रखना है अपन को। आगे की बात करते थोड़ा और, अगला क्या है अपने पास, अगला इस सेक्शन को कंप्लीट करते हैं, फिर एम्फोट्रिक के अपन ने कसम खाई है ना, तो एम्फोट्रिक करेंगे। एम्फोट्रिक मैं अभी रटा दूँगा पाँच मिनट में, ध्यान रखना। पहले इसको देखो जरा, गैलियम भी डिसॉल्व हो जाता है अल्कलीज में, ऐसा काहे को? आपको तो ये सोचना है कि गैलियम मेटल है नॉन मेटल है, तो आपका आंसर है मेटल, और मेटल अगर बेस में डिसॉल्व हो रहा है तो कारण amphoteric, because gallium is also कैसा होता है अपना, एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक होता है, एम्फोटेरिक, है ना। तो रीजन तो मैंने लिख ही दिया है यहाँ पर। तो गैलियम क्या है अपना, एम्फोटेरिक। तो फिर गैलियम और NaOH की रिएक्शन करो, पता नहीं अगर क्या है तो एक काम करते हैं, एक तरीका है कि आप क्या कर लो, ये तो पता है आपको Na, Ga और O आएगा। अब बना लेते हैं ना फॉर्मूला, अपन बना लेते हैं। Na को प्लस वन, गैलियम को प्लस थ्री, ऑक्सीजन को माइनस टू, और इसको न्यूट्रल करना है। देखो ये प्लस फोर हो गया, तो यहाँ पर बढ़िया से क्या लगा दो एक टू, फॉर्मूला क्या बन गया Na Ga O two. तैयार, आसान है कि नहीं है? ओके चलो नेक्स्ट इज मेटल के साथ देख लेते हैं। मेटल के साथ क्या हरकतें कर रहे हैं, मैग्नीशियम बोरोन के साथ रिएक्ट कर रहा है और बनाता है मैग्नीशियम बोराइड। फॉर्मूला बोराइड पहले पता कर लो। देखो जरा बोराइड आयन क्या है, B three minus ion, boride होता है। अच्छा मैग्नीशियम की बात करें तो मैग्नीशियम टू प्लस है और बोराइड है थ्री माइनस, बनाओ थ्री यहाँ कर लो, टू यहाँ कर लो, तो M G three B two बन जाएगा, मैग्नीशियम बोराइड बन गया। कैल्शियम भी सेम ही बनाएगा क्योंकि कैल्शियम भी टू ही शो करता है, तो कैल्शियम बोराइड ये भी बन गया। आसान था, बहुत आसान था। तो इस तरीके से याद रखेंगे अपन। आगे एक दो चीजें और हैं पक्का, इसके बाद एम्फोट्रिक, अरे भरोसा करो भाई पक्का। रिड्यूसिंग, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी में चलते हैं। देखो बोरोन एक ठीक ठाक रिड्यूसिंग एजेंट है, और रिड्यूसिंग एजेंट है तो खुद क्या होगा, ऑक्सीडाइज। ऑक्सीडाइज कैसे होगा, ऑक्सीजन ये खा जाएगा, तो बोरोन और ऑक्सीजन का कंपाउंड बनता है बी टू ओ थ्री। अच्छा पिछली स्लाइड में मैं ये कह रहा था कि सर ये बोरोन तो अब माइनस थ्री है ना, तो ये पॉसिबल है? हाँ ये पॉसिबल है, प्लस थ्री नहीं पॉसिबल है, तीन इलेक्ट्रॉन ना निकल पाएँगे, पर माइनस थ्री पॉसिबल है, तो ये ध्यान रखना।
तो यहाँ पर क्या बना दिया था अपने बी टू ओ थ्री। अब सिलिकॉन को क्या करना है, रिड्यूस करना था, सिलिकॉन अलग कर दिया। चलो इसको रिड्यूस करो, क्या बना लोगे, पी टू ओ थ्री बना लोगे, कार्बन रिड्यूस हो जाएगा इस तरीके से, हो गया, बड़े आसान है, एकदम आसान है। एल्यूमिनियम भी रिड्यूसिंग एजेंट की तरह यूज होता है, बट एक समस्या है, क्या है, एल्यूमिनियम जब रिड्यूसिंग एजेंट की तरह यूज होगा तो एक तो हम जनरली उसको यूज करते हैं पाउडर फॉर्म में, और पाउडर फॉर्म में यूज करने से क्या होता है, प्रोडक्ट जब बनता है तो वो बनता है ए एल टू ओ थ्री, यानी A L O two minus के बीच में एक बढ़िया वाला लेटिस। और एल्यूमिनियम की एफिनिटी ऑक्सीजन के लिए बहुत ज्यादा है, क्योंकि ये जो लैटिस बनता है वेरी हाई एनर्जी होती है, very high dissociation energy, and that's why, that's why aluminium जब भी रिड्यूसिंग एजेंट की तरह यूज करोगे तो मोस्टली रिएक्शंस हाईली एक्सोथर्मिक होंगी, और इतनी एक्सोथर्मिक होती है कि नौ सौ हजार डिग्री हो जाता है। ज्यादातर मेटल कभी-कभी तो वेपराइज होने लगता है, तो बहुत ज्यादा यूज तो करते नहीं है अपन, पर अगर कर लिया तो याद रखना जरा, प्रोसेस को हम बोल देते हैं जनरली उन सभी को गोल्ड स्मिथ एल्यूमिनो थर्मिक प्रोसेस। हमने सुना होगा ना टेंथ में, हमने सुना होगा पहले वो रेलवे लाइन में जो क्रैक आते थे वो ऐसे ही जोड़ते थे, इसी रिएक्शन में जोड़ते थे, बस वहां पर एल्यूमिनियम पाउडर फॉर्म में और आयरन लेते थे, इनकी जगह आयरन ले लो, F E two O three ले लो। अच्छा, फिलहाल अपन को ऑक्सीडाइज करना है, ऑक्सीजन को प्यार है किससे, एल्यूमिनियम से, एल्यूमिनियम को है ऑक्सीजन से, स्ट्रॉन्ग घर बनाते हैं वो अपना, क्या बनेगा फिर, ए एल टू ओ थ्री बन जाएगा और एम एन आ जाएगा, है ना। जनरली ये लिक्विड स्टेट में होगा मेटल या वेपर फेस में होगा, बहुत सारा वेपर फेस में चला जाता है। ठीक ऐसे यहाँ पर ए एल टू ओ थ्री हो जाएगा और क्या हो जाएगा, क्रोमियम हो जाएगा, है ना। तो आसान है, एकदम आसान है। अब यहां पर देखो जरा, when aluminium is used as reducing agent all such processes are called, क्या बोलते हैं, Goldsmith alumino thermic processes. But such reactions are highly exothermic. Why? अब आपको वाई पता है, क्योंकि एल्यूमिनियम की ऑक्सीजन के लिए एफिनिटी ज्यादा है और जो लैटिस बनता है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। जितना स्ट्रांग लैटिस बनेगा उतनी एनर्जी निकलेगी, क्योंकि सिस्टम फिर उतनी कम एनर्जी का होगा और एनर्जी अगर कम होगी तो स्टेबिलिटी क्या होगी, ज्यादा। अब एम्फोट्रिक, चलो एम्फोट्रिक रट लो, ठीक है। तो देखो एम्फोट्रिक सब्सटेंस, एम्फोटेरिक एलिमेंट कर लेते हैं एंड कंपाउंड कर लेते हैं।
अब यहाँ पर मैं आपको कुछ अभी बता रहा हूँ, कुछ आगे बताऊँगा। अभी पहले थोड़े थोड़े करके याद करेंगे, है ना। याद करने का एक सुपर ट्रिक है, बड़ा अच्छा सा ट्रिक है, बड़ा आसान सा है। आपको क्या करना है, बेसन लेना है, अपने गाल और जीभ पर लगा लेना है। लिख लो जरा इस बात को। तो बेसन, गाल, जीभ पर, है ना। इससे क्या फायदा हुआ सर? देखो बेसन, गाल, गाल एक साथ रीड करो जरा इसको, गाल, जीभ पर, ये हो गया। अच्छा, ये सारे के सारे एलिमेंट एम्फोटेरिक है और है इनके ऑक्साइड भी, इनके कंपाउंड्स भी, इवन, इवन एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जो कि खुद एक बेस है वो भी एम्फोटेरिक है। मतलब इनके कंपाउंड्स भी क्या है, सारे के सारे, सारे के सारे कंपाउंड्स भी क्या है, एम्फोटेरिक। बेरिलियम ऑक्साइड, टिन के दो ऑक्साइड अभी है, S N O, S N O two, gallium G A two O three बना लेता है, एल्यूमिनियम अपना A L two O three बना लेता है, जिंक का जेड एन ओ बना लेना, लेड के भी दो बना लेना, पी बी और पी बी ओ टू। ये रहा, याद हुए दस बारह तो अभी याद कर लिए अपने, कुछ और है ना, एक एक करके राज उठाएँगे भाई, इकट्ठे बता दूँगा मजा कैसे आएगा, सब्र रखो, आगे चलते हैं। आ, जेई का ये क्वेश्चन निपटा देते, देखते साथ जेई का क्वेश्चन देखते साथ अब आग चमक जानी चाहिए क्योंकि आसान है बहुत। Lewis acid character of boron trihalide follows order. Lewis acid character. अच्छा देखो, पहले ये समझो कि बोरोन के ट्राईहेलाइड्स की अगर अपन बात करते हैं तो उसमें हमारे पास बोरोन ट्राईफ्लोराइड है एक, हमारे पास बोरोन ट्राईक्लोराइड है, और बना लेते हैं अभी अपन ट्राईब्रोमाइड भी। ये क्या बन रहा है, इसको सही करो, तो इसको सही करते हैं पहले, ठीक है, और आयोडाइड भी बना लेता हूं मैं, ठीक है। सर वो बोरोन आयोडीन तो बन नहीं रहा था ना, ट्राईआयोडाइड यार, टेट्रा नहीं है। अच्छा देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना जरा, ध्यान से सुनना इस बात को, है ना। बोरोन है छुट्टू सा, फ्लोरीन का भी है साइज जो ऑर्बिटल है वो टू पी है, ये टू पी है, ये भी टू पी है। अभी इधर ये बोरोन तो ऐसे ही है, लेकिन ये देखो जरा ये ऐसा हो गया, इसको देखो जरा और ऐसा हो गया। क्या लगता है आपको यहां से जो ओवरलैपिंग होगी वो बड़ी अच्छी होगी? छोटे साइज के ऑर्बिटल है, न्यूक्लियस के पास भी है, यहां ओवरलैपिंग थोड़ी पुअर होगी। या मैं ये कह रहा हूं कि हमें ना इस रीजन के साथ ओवरलैप करना है जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, तो अगर तुम उधर खिसकोगे तो इधर छूटेगा, और इधर ओवरलैप करोगे तो देखो लो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वाले रीजन से कर रहे हो, तो काहे का बॉन्ड फिर बनेगा अच्छा। एक तो ये बात ध्यान रखना, ये जो हुआ इस फंडे को हमने नाम भी दिया है पहले बैक बॉन्डिंग, अच्छा एक बात बताओ, बैक बॉन्डिंग का मतलब क्या है? ये वाला फंडा जिसमें ये लोन पेयर बेसिकली पाई में चेंज हो रहा है। तो जब हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, तो बैक बॉन्डिंग की टेंडेंसी कम हो रही है। क्यों? क्योंकि ऑर्बिटल के साइज में डिफरेंस बढ़ रहा है। तो इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि अब यहाँ तक आते आते, यहाँ तक आते आते ये बैक बॉन्डिंग होगी ही नहीं। अब मान लो कि अमोनिया खड़ा है यहाँ पर जो लोन पेयर देना चाहता है, और हमारे सामने है बोरोन ट्राइफ्लोराइड जो कह रहा है कि भैया देखो मेरा जो है ना सेटिंग हो रखी है मेरी ऑलरेडी फ्लोरीन के साथ अच्छी वाली, पर आयोडीन कह रहा है मेरी नहीं हो रही है। तो ये लोन पेयर वहाँ जल्दी जाकर ये दे पाएगा जहाँ वैकेंट हो स्पेस, जहाँ पर ऑर्बिटल खाली मिले। यहाँ तो बढ़िया वाली बैक बॉन्डिंग चल रही है, मेल मिलाप चल रहा है उधर पर, तो कहाँ पर जल्दी दे देगा? यहाँ पर। फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो हमें यह लगता है कि सर बी एफ थ्री में फ्लोरीन तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो बोरोन पे डेल्टा प्लस बढ़ेगा, लोन पेयर जो आएगा वो यहाँ ज्यादा अट्रैक्ट होगा। नहीं, उसका उल्टा उल्टा हो रहा है, सब उल्टा उल्टा हो रहा है, क्योंकि बैक बॉन्डिंग है यहाँ पर। जिसका बैक बॉन्ड बना हुआ है उसकी वैकेंट ऑर्बिटल इन्वॉल्व है, अवेलेबल किसकी है ज्यादा। मेरा मतलब यह हुआ कि अगर, अगर बैक बॉन्डिंग ज्यादा हो रही है तो फिर आपका लोन पेयर लेने की टेंडेंसी कम, क्योंकि अवेलेबिलिटी ऑफ ऑर्बिटल कम, और लोन पेयर नहीं लोगे तो लुईस एसिड कैरेक्टर क्या होगा? घटेगा, घटेगा, घटेगा तो क्या होगा बताओ जरा, लुईस एसिड कैरेक्टर क्या आएगा? अब सबसे पहले लोन पेयर कौन लेगा? जिसकी बोरोन की पी ऑर्बिटल बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रही है, बैक बॉन्डिंग नहीं कर रही है, तो कौन है फिर वो? ये ठीक लग रहा है ना? क्यों? इसमें बहुत कम बैक बॉन्डिंग है, तो बैक बॉन्डिंग कम, लुईस एसिड कैरेक्टर ज्यादा, फिर यहाँ से इस तरीके से चलता जाएगा। ये आ गया, बड़ा आसान था, लास्ट ईयर का है भाई, देख लो जरा कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। मतलब पी ब्लॉक का क्वेश्चन गलत करना पाप है, और तुम पाप नहीं करोगे अगर अच्छे से सुनोगे तो। आगे सुनो एक और क्वेश्चन, अभी क्या कह रहे हैं? Assertion boron is unable to form B F six minus. सही बात है? हाँ सही बात है। याद करो बोरोन पे क्या नहीं है? वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है। चार तक बना लेगा, छह तक नहीं बना पाएगा। रीजन क्या बोल रहे हैं? Size of boron is very less. Size छोटा होना ठीक है, लेकिन क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि साइज छोटा होने से डी ऑर्बिटल नहीं होगी? क्योंकि साइज की कोई वैल्यू नहीं है, साइज का कोई पैरामीटर नहीं है। ऐसा तो है ना कि अपन एल्यूमिनियम और फिर बोरोन के साइज में एल्यूमिनियम बड़ा है, लेकिन वही एल्यूमिनियम फिर दूसरों के लिए तो छोटा है ना, नीचे वालों के लिए।
तो मेरे हिसाब से यहाँ पर ज्यादा अच्छा वर्ड था no vacant orbital, no vacant d orbital. P मत बोलना, पी तो होती है। तो क्या माने फिर, रीजन मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादा अच्छे से नहीं समझा पा रहा है किसको, असर्शन को। असर्शन तो पक्का सही है। तो फिर एक काम करते हैं अपन, both assertion and reason are correct, और अपन ले सकते हैं यहां पर कि reason is not correct explanation. का है? अब यार ए और बी में हमेशा धर्म संकट आएगा तुम्हें, तो तुम्हें ना बिल्कुल ठूस ठूस कर सुनना है, बहुत अच्छे से सोचना है, क्या कहीं से भी रीजन समझा पा रहा है। हाँ साइज छोटा है, तो क्या साइज छोटा होने का मतलब क्या हो सकता है, वैकेंट डी ऑर्बिटल ना होना, कह नहीं सकते, कह नहीं सकते। एल्यूमिनियम भी तो बहुत बड़ा नहीं है साइज में, पर है तो ना वैकेंट डी ऑर्बिटल, इसलिए तो अपन इसके साथ चलते हैं और चेक कर लेंगे। बोरेक्स, ये कुछ एडिशनल टॉपिक हैं जो हमें तैयार रखने हैं, बट इनके कंपाउंड्स, इन कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज नहीं तैयार रखनी है, इनकी केवल हमें क्या तैयार रखनी है, केवल हमें इनके स्ट्रक्चर, उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन हो सकते हैं, इसलिए स्ट्रक्चर वाले क्वेश्चन देख लेते हैं। डॉट टेन एच टू ओ वाला फॉर्मेट गंदा होता है, ये मत याद किया करो, ये वाला कर लिया करो डॉट एट एच टू ओ वाला, क्योंकि इसमें क्या होता है ना, पता लग जाता है आठ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। बनाओ जरा, बनाओ इस कॉम्प्लेक्स को बनाओ। बनाने का तरीका देखो सिंपल है, पहले तो तुम बी ओ बी बना लो, कितने बनाओगे, ऐसे चलते चलो भाई। नेचर का ना सिस्टम बड़ा साफ है, हम सिमेट्री सिमेट्री खेलेंगे, सिमेट्री लीड्स टू स्टेबिलिटी। तो मैं भी अभी सिमेट्रिक वे में जो ऐसा बनता जा रहा है बनाते जा रहा हूं। अच्छा एक और ऑक्सीजन यहां गई, फिट कर दिया मैंने, कर दिया। तो देखो अब तक बी फोर हो गया है, ओ फाइव हो गया है, ओ एच चार, एक यहां लगा देते हैं, एक यहां लगा देते हैं। वैसे ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा है ओ एच वाला, क्योंकि बोरोन के तीन बॉन्ड हो गए, ये हो गया। अब क्या करें, अब अपन ये देखें कि ये जो स्पीसीज हमने बनाई है, इन दो बोरोन पे वैसे कायदे से नेगेटिव होगा, जिसके चार बॉन्ड हो रहे हैं, इसके हो रहे हैं, इसके हो रहे हैं, इसके नहीं हो रहे भैया, इसके तीन ही हो रहे हैं। तो ये वाली यूनिट एस पी टू हो रही है, ये वाली यूनिट भी क्या हो रही है, एस पी टू हो रही है, ठीक है। अच्छा इसको देखो जरा, ये वाला चार बॉन्ड बना रहा है एस पी थ्री टेट्राहेड्रल, ठीक ऐसे ही ये वाला भी टेट्राहेड्रल हो रहा है, तो ऐसे भी लिख लेते हैं अपन एस पी थ्री, ठीक है। अच्छा टोटल चार्ज कितना है अपने ऊपर फिर, टू माइनस, बाहर क्या लगा दे, दो सोडियम लगा देते हैं, एन ए प्लस वाले दो लोग, वही आयनिक फोर्स से जुड़े हुए हैं, और ये इनके लैटिस में कैटायन एनायन के बीच में जो स्पेस है उसमें अपने ये वाटर ट्रैप्ड है। पर मॉलिक्यूल पर फॉर्मूला यूनिट आठ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है।
तो इसमें बीओबी लिंकेज कितने हुए गिनो, एक दो तीन चार, और ये वाला एक पांच। अच्छे से देख लेना भैया, बीओबी लिंकेज बोला है मैंने, यहां से तो है ही नहीं, तो ये पांच करीब हो रहे हैं अपने, और चेक कर लेंगे अपन अभी। Number of boron in sp2 hybridization, sp3, sp3, sp2, sp2, दो। और क्या पूछे, number of boron in sp3, तो sp3 में तो हो गए कितने, दो। और जो भी पूछेगा तो हम बता सकते हैं। इसमें दो यूनिट प्लेनर है, दो यूनिट नॉन प्लेनर जैसा लग रहा है। ओके, तो बोरेक्स इंपॉर्टेंट है मेरी तरफ से। Borax bead test, borax bead test salt analysis में हम पढ़ते हैं इस टॉपिक को, लेकिन अभी हम इतना पी ब्लॉक पढ़ लें कि सॉल्ट के एंगल से जो चीजें आएंगी वो भी कवर करते चलेंगे तो फायदे में रहेंगे। और बोरेक्स बीड टेस्ट हमें एनसीईआरटी में विद इन टेक्स्ट ही मेंशन्ड है, सॉल्ट में तो है ही। तो इस बोरेक्स बीड टेस्ट को बहुत अच्छे से अपन को तैयार करना है भाई। कलर जहां आया कंठस्थ तो करना है, लेकिन समझना भी है। तो मैं आपको बोरेक्स बीड का पहले एक कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, उसके बाद हम आगे की बात करेंगे। पहले ये समझो कि ये टेस्ट किसके लिए होता है। ये होता है कलर्ड सॉल्ट्स के लिए। कलर्ड सॉल्ट किसके होते हैं? डी ब्लॉक के होते हैं, मतलब ट्रांजिशन मेटल आयंस और सॉल्ट्स। उठाओ कॉपर सल्फेट को उठा लो ना आप, ब्लू कलर ऐसे, ठीक है। अब इस टेस्ट में करते हैं क्या है, कहानी क्या है टेस्ट की, जरा ये समझो। कहानी ये है, ध्यान से सुनना। मान लेते हैं एक ऐसा कुछ बीकर वगैरह है जिसमें अपने पास ये सॉल्ट का सैंपल है, है ना। एक तो ये हो गया। दूसरा ये जो है आगे चल के हीटिंग वीटिंग करते हैं तो अपन यहाँ पर बुनसेन बर्नर यूज कर लेते हैं, बुनसेन बर्नर यूज करते हैं। बुनसेन बर्नर में क्या होता है जरा देखो, इसमें, अ, फ्यूल जो हम यूज करते हैं वो है ऑक्टेन। तो इसको ऐसा दिखा देते हैं भाई अपन, इस तरीके से दिखा दिया मैंने कि बुनसेन फ्लेम दो तरीके से दिखा दिया, एक आप, बाहर वाला फ्लेम, एक अंदर वाला फ्लेम। अच्छा, यहां पर ऑक्सीजन का सप्लाई बाहर के लिए ज्यादा है तो उसमें कंप्लीट कंबसन हो जाता है, कंप्लीट कंबसन हो जाता है, या नहीं होता है, इनकम्प्लीट होता है, इनकम्प्लीट। तो यहां पर जो प्रोडक्ट होंगे वो CO2 H2O होंगे और डेल एच इसका आएगा, डेल एच वन आएगा नेगेटिव। नेगेटिव मतलब exothermic, all combustion processes are exothermic. तो ये वाला जो पोर्शन है इसमें एक्सोथर्मिक तो है ही है, तो अंदर वाला भी एक्सोथर्मिक, बट यहाँ पर कंप्लीट कंबसन होने से जो हीट रिलीज होगी ज्यादा होगी, टेम्परेचर जनरेट होगा वो ज्यादा होगा। इधर देखो जरा इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट में क्या है, यहां पर आपका अनबर्न्ड कार्बन बनेगा थोड़ा और एच टू ओ रहेगा। तो जो बाहर वाला जो फ्लेम का रीजन होता है हम इसे ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम मानते हैं और अंदर वाले में अनबर्न्ड कार्बन होने से, और कार्बन एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है तो हम उसे मानते हैं रिड्यूसिंग फ्लेम। रिड्यूसिंग फ्लेम ये कर लिया। चलो अब कहानी में क्या करते हैं अपन, सबसे पहले हम लेते हैं बोरेक्स और बोरेक्स में मिलाते हैं थोड़ा सा वाटर और उसका बना लेते हैं एक पेस्ट, और उस पेस्ट को लगाते हैं किस पे, प्लेटिनम लूप या वायर पे, और उस प्लेटिनम लूप को इस तरीके से इस मिक्सचर से अपन इस सैंपल पे ले जाकर अपन अप्लाई करेंगे आगे चल के, आगे चल के, अभी नहीं। तो सबसे पहले तो क्या करो, इस प्लेटिनम लूप पे लगाओ, अभी नहीं करना है ना, या फिर अब ऐसा कर लो, जैसे जैसे करते आएँगे अपन वैसे वैसे देखते चलेंगे, अभी नहीं कर रहे हैं तो अभी नहीं लिखते हैं, अभी ऐसे दिखा दो। अब इस प्लेटिनम लूप पे जो अपना बोरेक्स पेस्ट लगा हुआ है उसे करना है हीट। हीट करने से क्या होता है, डिस्क्रिप्टेशन। डिस्क्रिप्टेशन का मतलब है पट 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 करके आवाज आती है, जिससे वो थोड़ा फूल जाता है, फूल जाता है, स्वेल्स। और स्वेल होने के बाद और हीट किया जाए तो हमें ग्लासी ट्रांसपेरेंट बीड मिलती है। और अब इस बीड को क्या करना है, एक प्लेटिनम नेट लेना है जिसमें ये बीड रखी है, याद रखना ये बीड है, बीड, और ये प्लेटिनम है ना, प्लेटिनम का ये बना हुआ है। तो इस बीड को ले जाकर टच कराते हैं सॉल्ट सैंपल से, टच कराते हैं सॉल्ट सैंपल से, और फिर इस सॉल्ट सैंपल जो कि बीड पे लग गया है, अब उस बीड को ले जाकर पहले आप ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ले जाओगे और बीड का कलर ऑब्जर्व करोगे, और फिर दूसरे नंबर पर रिड्यूसिंग फ्लेम में लेकर जाओगे और फिर कलर ऑब्जर्व करोगे। ऐसा करोगे आप। कहानी समझ में आई? बोरेक्स लो, हीट करो, बीड बनाओ, सॉल्ट सैंपल से टच करो ताकि सॉल्ट उसके सरफेस में थोड़ा छप जाए, फिर ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में लेके जाओ, फिर रिड्यूसिंग फ्लेम में लेके जाओ, और फिर बीड का कलर अच्छे से ऑब्जर्व करना है। अब जो थोड़े रिएक्शंस यहां पर इन्वॉल्व है पहले उनको देख लेते हैं, तो आगे देखते हैं। देखो पहले अपन रिएक्शन जो इन्वॉल्व है वो देख लेते हैं, रिएक्शन इन्वॉल्व। तो रिएक्शन इन्वॉल्व क्या क्या है, देखो अपना बोरेक्स क्या था, N A two B four O seven dot ten H two O, इसको हीट किया पहले, पेस्ट बना के हीट किया था, याद रखना पेस्ट बना के हीट किया था। तो पहले तो ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन जो है वो निकल जाएँगे और यहीं पर आवाजें आएँगी, कौन सी वाली, डिस्क्रिप्टेशन साउंड आएगा, क्रैकलिंग साउंड आएगा। और ये क्रैकलिंग साउंड का मतलब क्या है मेरे लिए, पटपट करके ये जो आवाज़ आती है उससे वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन निकलने से बोरोन थोड़ा स्वेल हो जाएगा, फूल जाएगा। और ज्यादा हीट करने पर, रेड हीट टाइप का करने पर आगे चल के बनता है N A B O two plus B two O three, है ना। बैलेंस नहीं करते अभी, अपना मोटिव बैलेंसिंग नहीं है, तो बनता क्या है ये देख लो जरा, सोडियम मेटाबोरेट एक साथ लिख लेना, और इसे हम बोलते हैं बोरिक एनहाइड्राइड। ध्यान देना भैया, बोरिक एनहाइड्राइड और सोडियम मेटाबोरेट बनता है, बन गया। और ये बीड है अपनी, एक्चुअल में यही अपनी बीड है, पर आगे चल के जब हम बीड का कुछ भी करेंगे तो आप देखोगे ये वाला पार्ट, अ, पार्टिसिपेट करेगा ये नहीं। लेकिन जब भी बीड का फॉर्मूला पूछा जाए दोनों को लिखना है, दोनों को लिखना है, ये ध्यान रखना। अब आगे की बात करते हैं। देखो अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और बता दूँ छोटा सा, फिर उसके बाद अपन काम चालू करेंगे। कॉन्सेप्ट ये है कि सबसे पहले अपन ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में जब रिएक्शन लिखेंगे तो क्या होगा, होगा क्या, तो ट्रांजिशन मेटल का जो सॉल्ट होगा हीट करने से वो ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड बनेगा, जनरली कुछ ना कुछ गैस निकलेगी, और फिर वो ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड जो है बी टू ओ थ्री यानी बीड के साथ, बीड के साथ रिएक्ट करता है और बनता है कलर्ड मेटाबोरेट, बल्कि मेटल मेटाबोरेट जिसका कुछ कलर होगा, मान लो कि ये कलर है ए, जिसको अपन ऑब्जर्व करेंगे, जिससे अपन पहचानेंगे कौन सा मेटल आयन था। फिर उसके बाद हम इसे रिड्यूसिंग फ्लेम में लेकर जाएँगे, वहाँ पर दो ऑप्शन हमारे पास होते हैं। अब रिड्यूसिंग फ्लेम में जब हम जाएँगे तो होगा क्या, ये जो आपका, आ, बेसिकली ये मेटाबोरेट बना था, ट्रांजिशन मेटल मेटाबोरेट जो बना था, अब क्या होगा इसको हीट करेंगे तो, तो अब अपन रिड्यूसिंग फ्लेम में जा रहे हैं, तो हमारे पास दो ऑप्शन है, याद रखना दो ऑप्शन है। एक तो ऐसा हो सकता है कि लोअर वैलेंसी का मेटाबोरेट बन जाए, कई बार ऐसा होता है लोअर वैलेंसी का मेटाबोरेट बन जाए, और कई बार ये होता है कि रिड्यूस हो जाए, रिडक्शन हो जाए, क्योंकि अनबर्न्ट कार्बन है हमारे पास, रिडक्शन होगा तो क्या होगा, फिर से मेटल मिलेगा, फिर से बी टू ओ थ्री बनेगा और कार्बन, अ, अ, कार्बन मोनोऑक्साइड में चला जाएगा। हर केस में सेम नहीं होता ना। जैसे एक एग्जांपल से इस बात को मैं समझाता हूँ कि ये क्या किया मैंने। देखो एग्जाम्पल के फॉर्म में मैं लेता हूँ कॉपर सल्फेट। तो कॉपर सल्फेट सबसे पहले हम लेकर गए ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में, बीड, बीड पे लगा रखा है, ये बीड पे लगा रखा है, बीड पे लगाने के बाद ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में गए पहले, तो वहाँ क्या हुआ, कॉपर सल्फेट हीट की प्रेजेंस में कॉपर ऑक्साइड और एसओ थ्री में टूट गया।
ठीक है, डिकम्पोज हो गया। अब देखो, अब ये जो कॉपर ऑक्साइड है ये कंबाइन हुआ किसके साथ? अब ये कंबाइन हुआ बीड के साथ, बी टू ओ थ्री के साथ, और बना लिया C U B O two whole twice. Metaborate ion याद करो, B O two minus. Copper यहाँ प्लस टू में था, यहाँ प्लस टू में था, यहाँ प्लस टू में था, और यहाँ भी प्लस टू में। दिक्कत ही नहीं यार फॉर्मूला लिखने में। तो ये जो है ये एक कलर बनता है यहाँ पर, इस कलर को मैं नाम दे देता हूँ ए, इसका जनरली कलर आता है ब्लू, है ना। अच्छा, ये ब्लू भी डिपेंड करता है कि बीड अभी गर्म है कि ठंडी हो गई, तो उसमें भी डिफरेंस होता है। मैं तब का लिख रहा हूं जब बीड आपने ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में रख लिया और उसके बाद ठंडा कर लिया, तो उसके बाद जो कलर आया मैंने उसको नाम दे दिया ब्लू। अब इसके बाद हम पहुंचे कहां पर, रिड्यूसिंग फ्लेम में। तो अब रिड्यूसिंग फ्लेम में क्या होगा, रिड्यूसिंग फ्लेम में क्या होता है, ये C U B O two whole twice को की प्रेजेंस में रिड्यूस हो जाता है। दो ऑप्शन थे, दो ऑप्शन, या तो लोअर वैलेंसी का मेटाबोरेट बनेगा या रिड्यूस होकर मेटल बनेगा। इस केस में मेटल बनता है, मेटल बनता। तो यहां पर क्या बन जाता है, सी यू प्लस क्या बन गया, पर से बी अलग हो गई, बी टू ओ थ्री और सी ओ बन गया। अच्छा, ये जो सी यू है ये ध्यान रखना है किस कलर का होता है, यहाँ पर रेड। वो बीड का कलर पहले जो ब्लू था अब रेड है, कब है, ठंडा करने के बाद। तो सारे कलर जरा अब एक साथ देख लेते हैं। मेरे हिसाब से आपको बोरेक्स बीड का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये रहा रिजल्ट। कॉपर टू प्लस देखो जरा, जब कोल्ड थी तो बीड ब्लू थी और रेड ओपेक रेड कलर की हो गई थी, ओपेक आर पार नहीं देखे। फिर ये कलर का क्या करे सर, देखो ऐसे केस में मेरी एक एडवाइस है, अगर हमसे सारे कलर याद हो पा रहे हैं तो कर लो, नहीं हो पा रहे तो कम से कम ये वाले और ये वाले कर लो। पूरे हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, ना हो तो कम से कम ये कर लो, क्योंकि सामने वाला जब क्वेश्चन पूछता है तो वो ये मानता है कि बीट का कलर ऑब्जर्व करो, का मतलब जलती हुई फ्लेम में नहीं ऑब्जर्व करो, निकालो बाहर, ठंडा करो, फिर बीट देखो। तो कोल्ड वाले केस ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो copper two plus hot green, ठंडा होने पे बीट ब्लू कलर की, और रिड्यूसिंग फ्लेम में क्या है, कलरलेस हो जाती है बीट फिर से, और फाइनली रेड कलर की हो जाती है, वो कॉपर का ही कलर था। Nickel two plus light violet red is brown, अगर बीट गर्म है तो लाइट वॉयलेट ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में, वरना रेड इज ब्राउन। और यहां पर देखो दोनों में कलर सेम है, ग्रे। कलर चेंज हो गया है मतलब पक्का बीट का फॉर्मूला चेंज हुआ होगा, अगर कलर सेम है तो बीट का फॉर्मूला सेम होगा। यहां पर देखो जरा आयरन, देखो आयरन, आयरन का ये कलर याद रख लो येलो वाला। वैसे आप ना ऑब्जर्व करना, आयरन टू प्लस में जब जब आएगा ना तो ग्रीन होता है, और अगर भूल जाओ कलर याद करने का एक सबसे अच्छा तरीका है कंपाउंड याद कर लो, फेरस सल्फेट ग्रीन विट्रियोल। लेकिन आयरन थ्री प्लस याद रखना थोड़ा येलो है।
अच्छा ये बीड जब ठंडा होगा रिड्यूसिंग फ्लेम में तो क्या होगा? ग्रीन कलर आ रहा है, ग्रीन। यहाँ देखो जरा, एम एन टू प्लस के लिए क्या है? लाइट वॉयलेट, और यहाँ वाला क्या है? कलरलेस। तो ये ध्यान रखना है। अच्छा मैं एक बात और बता दूँ, इसके अलावा और भी लोग हैं जो ये टेस्ट देते हैं, वो भी डी ब्लॉक के ही हैं, पर हम अभी JEE Mains 24 के रिस्पेक्ट की बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने लैब मैनुअल वाले ही रिजल्ट्स इंक्लूड किए हैं, सारे नहीं किए हैं। तो आपके दो काम होते जा रहे हैं भैया, सॉल्ट भी तैयार होते जा रहा है, ध्यान देना, एक पे एक मिल रहा है, है ना। चलो आगे चलते हैं। मेंस का ये क्वेश्चन पढ़ो, 22 में आया था ये, 22 में क्या कह रहा है? When borax is heated with cobalt oxide platinum loop पे रखकर, ब्लू कलर का, ब्लू कलर का क्या मिल रहा है? बीड मिल रहा है। तो वो ब्लू कलर की बीड क्यों बन रही है? अच्छा तो ये तो बताया नहीं ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग, तो ऑक्सीडाइजिंग मान लेते हैं, हीट ही कर रहे हैं अभी स्टार्टिंग में, तो कुछ मेटाबोरेट बना होगा, ये बाहर, ये बाहर, मेटाबोरेट क्यों बाहर? क्योंकि B O two two, B O two minus form में होना चाहिए, है ना। तो ये भी बाहर, फिर बात खत्म हो गया। देखो यहाँ कोबाल्ट किसमें था? प्लस टू में, यहाँ भी कोबाल्ट किसमें है? प्लस टू में। बड़ा आसान था, लॉलीपॉप था ये, लॉलीपॉप, है ना, अच्छे से। पर अगर क्वेश्चन आसान है, चारों ऑप्शन देखना है, जरूर देखना है, एक बार देखना है। 3 सेकंड 5 सेकंड में क्वेश्चन नहीं होना चाहिए, दो बार कर लो, पांच पांच दो बार ले लो, देख लो पूरा देख लो, गलती तो करने का स्कोप नहीं रखना है। डायबोरिन, इसका भी स्ट्रक्चर काफी इंपॉर्टेंट है यार, तो इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं अपन जरा। डायबोरिन एक्चुअली में डायमर है, तो बी एच थ्री के दो यूनिट कंबाइन होकर बनते हैं यहाँ पर बी टू एच सिक्स, है ना। स्ट्रक्चर बनाने का तरीका क्या है? बड़ा सिंपल तरीका है कि आप क्या करो, पहले एक प्लेन बना लो, ऐसा बना लिया। अब यहाँ पर दो बोरोन बना लो, चार टर्मिनल वाले हाइड्रोजन दिखा देना, ऐसा ये दिखा दिया अपन ने। अब इसमें एक हाइड्रोजन यहां दिखाओ जो एक्चुअल में बॉन्डेड है, और एक यहां दिखाओ। अब ये बोरोन का एस पी थ्री एक हाइब्रिड ऑर्बिटल खाली पड़ा था, पहले ये एस पी टू था, पर अभी ये डायमर बनाने जा रहा है, ये ब्रिज वाले हाइड्रोजन बना लेते हैं अपन। तो यहां पर ही दिखा दो, ये देखो हाइब्रिड ऑर्बिटल एक ये है, है ना। तो ऐसा चल रहा है कि ये जो तो बोरोन है जिनकी एक एक S P three hybrid orbital जो ऐसे दिखा रहे हैं, दोनों के साथ साइमल्टेनियसली बोरोन इस तरीके से ओवरलैपिंग कर रहा है। मतलब यहीं पर ये दो इलेक्ट्रॉन थोड़ी देर में यहां पर भी दिख रहे हैं और यहां वाले यहां भी दिख रहे हैं, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आने वाला है। मतलब अगर हम इसको देखें तो ये ऐसा दिखा सकते हैं लाइक दिस। अब ये बॉन्ड तो भाई पर डेवलप तो है नहीं ना, पक्का तो बॉन्ड ऑर्डर वन होगा ही नहीं, क्योंकि भैया जी को तो बोरन संभाल लेते, तो यहाँ वहां यहाँ वहां यहाँ वहां चल रहा है। ठीक ऐसे यहां पर देखो जरा, ऐसा दिखाते हुए ये वाला जो बॉन्ड एंगल है 120 डिग्री पाया गया, लगभग लगभग ये बॉन्ड एंगल संतानवे डिग्री और ये सतासी डिग्री के आसपास आता है, 87 के आसपास। क्या बॉन्ड एंगल इंपॉर्टेंट है? थोड़ा ही बहुत। अब इंपॉर्टेंट कर लेना, एक दो जितने मैं बता रहा हूं उतने इंपॉर्टेंट है। ये वाला देखो, ये वाला जो बॉन्ड है टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाला ये बॉन्ड, और ये वाला बॉन्ड ध्यान से देखो three centre two electron bond, क्योंकि यहां पर तीन सेंटर जरूर है, इलेक्ट्रॉन दो ही है। बनाना बॉन्ड बोलते हैं इसको अपन। तो ये अपना क्या हो गया, बनाना बॉन्ड। तो कितने फिर इसमें, कितने इसमें three centre two electron bond हो गए। तो एक ये वाला हो गया, एक ये वाला हो गया, टोटल कितने हो गए दो, और टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन कितने हो गए चार। एक बार जेई ने पूछा कि ये बताओ देखकर अच्छे से, maximum number of atom in a plane, किसी एक पर्टिकुलर प्लेन में, कोई भी प्लेन आप ले सकते हो, मैक्सिमम कितने एटम है। तो ये वाला जो प्लेन है, ये वाला ऐसा, इसी प्लेन में दो बोरोन है, चार हाइड्रोजन है, छह, एक ऊपर एक नीचे। हाइब्रिडाइजेशन बोरोन का क्या अब sp3, और क्या जरूरी है sp3, इस हाइड्रोजन का क्या है फिर वन एस ऑर्बिटल है, ये तो, ये तो है ना वही होगा। अब कुछ दो तीन बातें और देखो जरा यहां पर। अच्छा, अगर आपसे पूछूं कि ये वाला जो बॉन्ड ऑर्डर है, क्या ये वन है, क्या ये बॉन्ड ऑर्डर वन है? नहीं यार, अब नहीं है वन, है ना, अब वन नहीं है, वन से कम हो गया है। और ये वाला बॉन्ड ऑर्डर ये पक्का अभी भी वन है। और हम सब जानते हैं कि बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ एक दूसरे के क्या होते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा, बॉन्ड लेंथ घटेगी। क्यों? ज्यादा बॉन्ड बनाना है, पास पास आना पड़ेगा ना, दूर दूर से थोड़ी ना बन जाएगा। पास आओगे तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस भी तो कम होगा। तो हमेशा याद रखो कि ये जो ब्रिज वाले हैं, ब्रिज वाले, उनकी बॉन्ड लेंथ देखो मैंने कितना लिखा है, मतलब ये वाली जो बॉन्ड लेंथ है एक सौ चौंतीस, वन थर्टी फोर पिकोमीटर हो रही है, और ये वाली बॉन्ड लेंथ छोटी है वन वन नाइन पिकोमीटर आ रही है। और आना भी चाहिए ना, इसका बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है, इसका बॉन्ड ऑर्डर कम है। क्लियर है अब हमें? और डायबोरेन से रिलेटेड जो बातें, क्वेश्चन देखते हैं जरा। अच्छा, एक टॉपिक और छोटा सा, फिर क्वेश्चन देखते हैं थोड़े। ऑर्थोबोरिक एसिड और रह गया, तो ये एक वीक मोनोबेसिक एसिड है, नॉट अ अरीनियस और अ ब्रॉन्स्टेड और अ प्रोटोनिक, प्रोटोनिक एसिड का मतलब है कि ये H प्लस नहीं देता। क्या करता है फिर ये, क्या करता है, वाटर को बोलता है टुकड़े टुकड़े करेगा पहले तो, H O H minus type का होगा और B O H whole thrice इस तरीके से लिख सकते हैं। और जैसे ही इसके सामने वाटर रखेंगे तो इस पे है एक वैकेंट ऑर्बिटल। अब होता क्या है, अब होता क्या है जरा ये समझो, होता ये है कि भैया वाटर के ओ एच माइनस वाले पार्ट को तो ये खा जाएगा। वाकई में वाटर टूटता है क्या पहले? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, बस समझने का तरीका है। एक्चुअली यहीं से लोन पेयर आता है। तो बन क्या जाता है ये B O H whole four, और इस पे चार्ज क्या आएगा? माइनस वन। और देखो एच प्लस बढ़ गए ना, पर ये एच प्लस अपने नहीं थे, मेरे नहीं थे, मैंने वाटर के टुकड़े किए, ओ एच खा गया, एच प्लस ऑटोमेटिकली बढ़ गए, क्योंकि प्योर वाटर में हर टेम्परेचर में एच प्लस और ओ एच का कंसंट्रेशन इवन नंबर सेम होते हैं। पर अब एक ऐसी प्रोसेस होने लगी वाटर में जिससे कुछ एच प्लस बढ़ने लग गए, तो वाटर एसिडिक हो गया ऐसा। अच्छा, और एक खास बात, इट हैज लेयर्ड स्ट्रक्चर, जिसमें ये B O three three minus की यूनिट जो है ना आपस में एच बॉन्ड के थ्रू जुड़ी हुई है। ये क्या कहानी है भाई? ये कहानी कुछ ऐसी है कि आप इसको ऐसे समझो, बी ओ ओ ऐसा बना लो, ऐसा नहीं यार, अच्छा ऐसा नहीं लग रहा है, दोबारा बनाते ना। देखो दोबारा जब मैं बना रहा हूँ तो मैं ऐसा बना रहा हूँ, B O O O, actual में एक एच भी है यहाँ पर, है ना, ऐसा दिखा दो। फिर ये एक और यहाँ कहीं बोरोन बना लो, उसका एक ओ दिखा देना, एच बॉन्ड बना देना, ऐसे करते जाना। ड्राइंग मेरी है ना, उस पर जनरली लोग माशाअल्लाह बोलते हैं, तो आप समझ गए होंगे। तो ऐसा ऐसे चलता जाएगा, ऐसा एच बॉन्ड बनाते जाना, एक आध यहाँ पर और ऑक्सीजन ले लो और बोरोन ले लो, ये बना देना, यहाँ एच ऐसा दिखाते जाना। इस तरीके का एक सीट लाइक स्ट्रक्चर है। क्यों कि हमारी ये रिपीटिंग यूनिट जो है उसमें बोरोन का हाइब्रिडाइजेशन देखो क्या आ रहा है, एस पी टू, इसलिए ओवरऑल एक सीटें बनती है, सीट। तो ये बात भी काम की थी, ध्यान रखेंगे हम इसको। आगे देखते हैं, मेंस अठारह का ये क्वेश्चन निपटा देते, इसको भी निपटा देते। क्या बोला है? Which one of the following are Lewis acid. कौन होता है लुईस एसिड? जो लोन पेयर एक्सेप्ट करता है। काय को करता है? या तो वैकेंट ऑर्बिटल होती है तो मम्मा बोल देती है ज्यादा बॉन्ड बना के लाना, दूसरा नहीं तो ऑक्टेट कंप्लीट करना रहता है। A L C L three देखो ये रहा, हाँ ये लोन पेयर एक्सेप्ट करेगा क्या? बिल्कुल करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि इस पे नियर बाय इलेक्ट्रॉन छह ही हो रहे हैं और वैकेंट ऑर्बिटल भी है, तो ये तो बन गया। अमोनिया नहीं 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 नहीं, अमोनिया पे लोन पेयर है, अमोनिया लोन पेयर नहीं लेगा, मम्मा मारेगी उसकी, बोलेगी तेरे पे लोन पेयर था, तेरे को बोला था ना मैंने क्या बना के लाना, बॉन्ड पेयर, पर क्या ले आया तू उल्टा और लोन पेयर, तो ये ना हो पाएगा बाहर। फॉस्फीन में भी यार इसी तरीके से बाहर कर देते फिर। हाँ ये ठीक लग रहा है, ये आंसर आ गया। क्यों? क्योंकि देखो बी सी एल थ्री में भी तो ऐसे ही होता है, बी सी एल थ्री में भी तो एक वैकेंट ऑर्बिटल होती है भाई, और A L C L three में तो है ही। यहां पर फॉस्फीन ने नाटक कर दिया, उस वजह से ये भी बाहर आ गया एक सेकंड में। इधर देखो जरा 2023 का ये क्वेश्चन क्या है, स्टेटमेंट वन में बोल रहा है कि बोरोन एक्सट्रीमली हार्ड है इंडिकेटिंग हाई लैटिस एनर्जी। हाँ जी, परम सत्य है ये। B twelve icosahedral. Boron has highest melting boiling point compared to other group members. दूसरे ग्रुप मेंबर से क्या है, ज्यादा है। हाँ ये बात भी ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है भाई। High melting boil point, boiling point का रीजन ही क्या था उसका, वो कोवेलेंट नेटवर्क टाइप का स्ट्रक्चर बना लेना, बी ट्वेल्व के क्रिस्टल्स बना लेना, आइकोसोहेड्रल बना लेना। तो दोनों स्टेटमेंट फिर सही है, तो one and two both are correct हो गया। आप ऑब्जर्व करो, मैं पूरा क्वेश्चन पढ़वाता हूँ, जबरदस्ती पढ़वाता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर पी ब्लॉक गलत हुआ तो फिर क्या है ना, बहुत आसान क्वेश्चन गलत हो जाएगा, इसलिए अच्छे से एक बार जरा रीड कर लेना, कोई वर्ड वर्ड ऐसा ना आ जाए जो हम मिस कर गए। H three B O three is a weak acid. हाँ भाई याद करो जरा, ये H three B O three water में जब हम इसे डिजोल्व करेंगे तो ये थोड़ा बहुत किसमें कन्वर्ट हो जाता है, बी ओ एच होल फोर में, और एच प्लस देता है। वीक एसिड तो होता है। H three B O three is not able to release H plus ions on its own. It receives O H minus from water and releases H plus. याद करो यही तो हुआ है यहाँ पर, ओ एच तो ले लिया उसने, तो एच प्लस ही तो बढ़ गए, खुद का थोड़ी ना है वो एच प्लस, वाटर का है। तो ये बात भी सही है। तो both assertion and reason are correct, है ना, तो दोनों सही हो गए। फिर से H three B O three weak acid हो गया क्योंकि वो खुद से रिलीज करता नहीं है, तो अपन यहाँ पर ए ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वीक एसिड तो है ही। असर्शन क्या रीजन उसको समझा पा रहा है, तो yes it is not able to release H plus on its own. भाई स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होता है अपना, जो एच प्लस दे दे, फटाफट दे दे, पूरे दे दे, जितने हैं उतने दे दे, थोड़े से वाटर में दे दे, ऐसा कुछ यहाँ हो ही नहीं रहे। चलो इस पे चलो, correct statement about B two H six, अभी पर पढ़ा था डायबोरेन अपन ने, नीचे से ऊपर चलते हैं ना यार। Its fragment B H three behaves as Lewis acid. हाँ ठीक है, ये बात कुछ हद तक ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, है ना। तो ये रहा, देखो हो तो जाएगा बी एच थ्री इस तरीके से, है ना। आगे बात करते हैं, all B H B bond angle are same. नहीं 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 नहीं, वन ट्वेंटी के अलावा एंड ऑल्सो अपना आया था नाइन्टी सेवन, तो ये तो नहीं होगा। दो boron hydrogen bond are almost of same length, नहीं नहीं ये भी नहीं था। याद करो एक लगभग एक सौ चौंतीस पिकोमीटर का था और एक एक सौ उन्नीस पिकोमीटर का था। ये टर्मिनल वाला था, ये ब्रिज वाला था। ब्रिज वाले की बॉन्ड लेंथ हमेशा ज्यादा होती है। अच्छा, terminal boron hydrogen bond have less P character. पहले इस बात को समझो कि एक बोरोन यहां था जो, है ना, बाहर चले गए यार स्क्रीन के, अपन वापस लौट आते हैं।
इस बात को समझो कि एक बोरोन हाइड्रोजन बॉन्ड ऐसा जो हम दिखा रहे थे, अगर हमें याद हो तो, तो यहाँ बॉन्ड एंगल 120 डिग्री था और यहाँ 97 था। और क्या होता है, जितना ज्यादा बॉन्ड एंगल, स्पेसिंग उतनी ज्यादा, परसेंटेज एस कैरेक्टर भी ज्यादा, ध्यान रखना जरा, थीटा ज्यादा, परसेंटेज एस कैरेक्टर ज्यादा। तो यहाँ 120 है और यहाँ 97, तो ये टर्मिनल वाला जो है, टर्मिनल वाला, इसमें एस कैरेक्टर ज्यादा है, इसमें कम है, इसमें पी कैरेक्टर ज्यादा। फिर तो वो कह रहा है टर्मिनल बी एच में, ये जो टर्मिनल है हैव लेस पी कैरेक्टर, हाँ बात सही है, when compare to bridging bond. Terminal वालों पे, टर्मिनल कौन से, ये वाले, उसमें पी कैरेक्टर कम है, हाँ कम है ना, क्योंकि स्पेसिंग ज्यादा है, एस कैरेक्टर ज्यादा। So terminal have less P character और मोर एस कैरेक्टर, तो यार ये बात भी सही हो गई, तो ये तो सही हो गया। अब ये देखना पड़ेगा अपन को, देखो मैंने ये ट्रिक भी लगा था यहाँ पर आपके लिए, कैसे पता करना है। तो ये वाला जो है its fragments B H three behaves as Lewis acid, तो कह नहीं सकते अभी अपन इस बारे में, तो इसको थोड़ा और एनालाइज करने की जरूरत है, क्योंकि हम यहाँ दो में फंस गए। दो में फंस गए का मतलब ये है कि ये जो बी टू एच सिक्स है फ्रेगमेंट से उसका मतलब क्या है ये स्पेसिफाई नहीं हो रहा है। हालाँकि बी टू एच सिक्स ऐसे भी एग्जिस्ट करता है, है ना, बी एच टू माइनस और B H four plus form में, लेकिन वो फॉर्म अभी हम नहीं बनाते हैं। तो अगर अपन ध्यान से देखें तो अपन को यहाँ पर अब डिसाइड करना पड़ जाएगा, क्या करें, ए बी सही हो गया, बी गलत हो गया, सी गलत हो गया। Its fragments B H three behaves as Lewis acid, क्या उसका fragment B H three Lewis acid की तरह बिहेव करेगा? एज पर अगर अपन यहाँ देखें तो हाँ जी करेगा, लेकिन उसके फ्रैगमेंट सिमेट्रिक होते नहीं है। जब भी अपन बात करते हैं बी टू एच सिक्स जब टूटता है तो कुछ ऐसे टूटता है कि बी एच टू प्लस और बी एच फोर माइनस के फॉर्म में होता है, पर ये थोड़ा बहुत बातें उसकी कंपाउंड के केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ इशारा कर रही है जो कि अब इंक्लूड नहीं है। तो अगर मैं इस बात को सही मान लूँ तो आप फिर क्या करोगे, इसको भी हटा दोगे और आंसर ए के साथ चले जाओगे, क्योंकि ए का तो पक्का गारंटी बन रहा है। आगे देखते हैं, hardest substance among the following. अच्छा ये मैंने वही ऐड कर दिया था ताकि आपको थोड़ा सा ना मैं ये बता पाऊँ कि अपना जो डायमंड है, डायमंड जिसको अपन क्या समझते हैं हार्डेस्ट सब्सटेंस, नहीं, उसका सही नाम है naturally occurring hardest substance. So naturally occurring hardest substance अलग बात है, और हार्डेस्ट सब्सटेंस में मैन मेड भी इंक्लूड हो जाएँगे। तो अगर अपन मैन मेड सिंथेटिक वाले भी इंक्लूड कर लें तब आंसर अपना क्या नहीं है, डायमंड नहीं है। अच्छी चीज है, इसमें वैसे भी डायमंड था ही नहीं, पर आंसर फिर फैक्ट हो जाएगा। याद रखना है बोरोन कार्बाइड, भैया याद कर लेना, एक फैक्ट है, एक आधा तो अपन कर ही लेंगे, ऐसा कुछ तो है नहीं ना। चलो ठीक है, फिर आगे चलो।
देखो जरा ग्रुप 14 में आ जाते हैं अब, है ना। तो ग्रुप 14 स्टार्ट करते हैं अपन। ग्रुप 14 में क्या क्या है, फिर से भाई कहे शिव जी सुनो पार्वती, एफ एल फ्लेरोवियम, है ना। इसका नाम नहीं लिखा यार, मैंने नाम लिख देता हूं मैं इसका पहले आपको। फ्लेरोवियम बोलते हैं इसको, याद रखना जरा, फ्लेरोवियम। हाँ, लेटेस्ट एलिमेंट है, 114 एटॉमिक नंबर है। कैसे, इसका कितना है 6, 8 ऐड करो 14, और अब 8 मत करना, पी ब्लॉक के लिए याद रखना 13 से 17 तक क्या बताया था, पहले 8 फिर 18 फिर 18 फिर 32 फिर 32, 8 8 नहीं करना। अच्छा 18 ऐड करेंगे तो ये 32 आएगा, फिर ये और 18 में 50 आएगा, अभी ये 82 हो जाएगा 32 ऐड करने पर। अब देखो जरा यहाँ पर, अभी इसमें और 32 ऐड कर लो तो 114 ही तो आएगा, 2 और 2 ये 4 हो जाएगा। अच्छा अच्छे से नहीं दिख रहा है, सुधारता हूँ अब, ठीक है। देखो और 32 तो 2 और 2 4 8 3 11 फ्लेरोवियम। अच्छा फ्लेरोवियम भी लेटेस्ट एलिमेंट है, सारे नए के नए जो बन रहे हैं ना, बेकार के ही हैं सारे के सारे। क्यों? क्योंकि सबके सब रेडियो एक्टिव है, धूम धड़ाका करने वाले हैं यहाँ के, धूम धड़ाका समझ रहे हो ना। ओके अच्छा कॉन्फ़िगरेशन देख लो, तो एटॉमिक नंबर तो यार मैं यहाँ लिख गया, यहाँ फिर से लिख देता हूँ 6 14, ऐसे याद होना चाहिए, 32 फिर 50 फिर 82 एंड सो ऑन। कॉन्फ़िगरेशन का तरीका बड़ा सिंपल है, हीलियम लिख लो यहाँ पर, नियॉन लिख लेना, आर्गन, अब मैं ऐसे बना दे रहा हूँ, फिर क्रिप्टॉन और जेनॉन, और ऐसे इसके लिए रेडॉन ले लेना अगर लगता है तो। अब देखो क्या करना है, हीलियम में 2 इलेक्ट्रॉन हो गए, तो अब बचे हुए 4 का गए, two S two, two P two हो गए 6, ऐसे चलते चलो जरा, three S two, three P two, दस बारह और दो चौदह, ठीक है भैया, 14 हो गए, 14 हो गए, 14। हम आगे देखो अब क्या आएगा, four S two, four P two, अठारह बीस बाईस, चौ दस का गायब है ना, तो थ्री डी लगा देना। इसके बाद वाले में भी क्या लगा देना, थ्री डी के बाद four D, five S two, five P two लगा देना। अब याद करो जरा ग्रुप 13 में बताया था थ्री डी फोर डी, अब फोर एफ भी आ जाएगा, फोर एफ लगा दो, four F fourteen, five D ten, six S two, six P two, हो गया। ऐसे इसमें क्या करोगे, फोर एफ के बाद फाइव एफ लगा देना, लिख ही लो फिर, five F fourteen, six D ten, seven S two और सेवन पी टू भी आ गया। आसान था, आसान था। अच्छा ये जो पहले दो है ना, कार्बन और सिलिकॉन, याद रखो ये नॉन मेटल है। अगले वाले दो जो है मेटलॉइड टाइप के, मतलब मेटल वाला कैरेक्टर भी मिल जाएगा ना। और आखिरी वाला लेड एक टिपिकल मेटल ही है ऑलमोस्ट। अब क्या करना है, इसमें खास बात क्या है, इसमें खास बात यह है कि टॉप टू बॉटम क्या हो रहा है, मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है, साइज बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है, आयनाइजेशन एंथैल्पी घट रही है। तो ऐसे याद कर लो।
आगे चलते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और ग्रुप 14 में एक खास ही अलग बात आती है, वो है कैटेनेशन टेंडेंसी। कैटेनेशन का मतलब क्या है? आपस में सेल्फ लिंक हो जाने की टेंडेंसी, प्रॉपर्टी या टेंडेंसी ऑफ सेल्फ लिंकिंग, है ना। तो कार्बन की ये जो टेंडेंसी है ना, पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा है कोवेलेंट बॉन्ड बना के आपस में लिंक होने की, जिससे वो चेन बना लेता है, रिंग बना लेता है, पता नहीं क्या क्या बना लेता है, और फिर वो बन जाता है क्या, मोस्ट वर्सेटाइल, सबसे ज्यादा कंपाउंड बनाने वाला। कहीं पढ़ा था मैंने, अकेले कार्बन के ना कुछ 190 लाख वाख कुछ है, 19 मिलियन है, बाकी सबके 5-6 मिलियन कुछ है। अच्छा देखो रीजन क्या है इसका, पर रीजन क्या है इसका, कार्बन तो कैटेनेशन जो है ना वही शो करता है जिसका साइज छोटा होता है। तो एक तो स्मॉल साइज और दूसरा बस साइज छोटा नहीं होना चाहिए, आपका जो डंडा है ना, डंडा मतलब सिग्मा बॉन्ड जो है, सिंगल बॉन्ड जो है, वो होना चाहिए स्ट्रॉन्ग, मतलब यूनिक स्ट्रेंथ होनी चाहिए उसकी। तो unique strength of carbon carbon bond, है ना। तो ये दो कारण होते हैं। यहां पर देखो जरा, मैंने सबके बॉन्ड, अ, एनर्जी की वैल्यूज लिखे हैं, उनको कंपेयर करो। कार्बन कार्बन जो बॉन्ड है ना, उसको तोड़ने के लिए इतनी एनर्जी लग रही है, इतनी मतलब किलो जूल पर मोल में ये सब। तो डाउन द ग्रुप आप आओ, कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम टिन, तो बॉन्ड की लेंथ लंबाई बढ़ेगी तो बॉन्ड जल्दी टूटेगा, है ना, बॉन्ड जल्दी टूट जाएगा, तो जल्दी टूट गया, फिर बॉन्ड एनर्जी कम होती जा रही है। फिर इधर देखो जरा, तो मैंने बोला भी है कैटेनेशन साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। So on moving down the group क्या हो रहा है, ये टेंडेंसी आपकी कम होती जाएगी। So order of catenation of group 14 element अगर अपन बनाएं तो ये इंपॉर्टेंट सा ट्रेंड निकालते हैं। तो कार्बन तो बहुत आगे है भाई, सिलिकॉन जर्मेनियम टिन से, लेड, हाँ लेड नहीं शो करता कैटेनेशन, लेड कैटेनेशन शो नहीं करता, बाकी सब करते हैं, तो याद रखना, बोलना मत, इंपॉर्टेंट है भैया। एक तो वैसे थोड़ा सा बचा है ऊपर से, अब इसमें भी गड़बड़ नहीं, चलो आगे चलते हैं। तो कैटेनेशन वाली इस प्रॉपर्टी की वजह से और pi pi bond, pi bond, P pi P pi bond जो छोटे साइज के लोग बनाते हैं, जिनके पास टू पी होती है, इस वजह से क्या होता है, कार्बन एक और हरकतें कर लेता है, बहुत सारे एलोट्रोप्स बना लेते हैं, एलोट्रोपिक फॉर्म होते हैं, क्रिस्टलीन वाले भी होते हैं, नॉन क्रिस्टलीन भी है। क्रिस्टलीन में तो हम जानते हैं डायमंड है, ग्रेफाइट है, फुलरीन है। नॉन क्रिस्टलीन में क्या जाते हैं, चारकोल, कोल, लैम्प ब्लैक, ये सब आ जाते हैं। कार्बन के आइसोटोप कितने हैं, तीन है, सी ट्वेल्व है, सी थर्टीन है, सी फोर्टीन है। सी फोर्टीन बस रेडियो एक्टिव है, इतना पता होना चाहिए। रेडियो एक्टिव के साथ साथ एक चीज और याद रखना, इसकी जो हाफ लाइफ है लगभग 5770 ईयर्स है, और ये फिर रेडियो कार्बन डेटिंग में भी यूज होता है, तो ये ध्यान रखना। अकरेंस की बात करते हैं तो कार्बन तो अबंडेंट है भाई, अबंडेंट है, कार्बन की कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। सिलिकॉन सिलिकेट्स वगैरह के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, सिलिकेट्स और भी फॉर्म होते हैं, सिलिकॉन्स, एक्सेट्रा। बल्कि सिलिकॉन के ही सिलिकेट्स और सिलिकॉन्स 95% ऑफ अर्थ क्रस्ट में होते हैं। जर्मेनियम लेस अबंडेंट है, ठीक है। लेड और टिन की भी अबंडेंस क्या है, थोड़ा कम है। हालाँकि लेड, अ, एज पीबीएस एक और होता है ये उसका, है ना, गैलीना बोलते हैं अपन इसको, सल्फाइड ओर के फॉर्म में होता है। और टिन जो है, जर्मेनियम हालाँकि लेस अबंडेंट का मतलब है ट्रेसेस। टिन भी ओर के फॉर्म में एग्जिस्ट ही करता है। टिन का एक और होता है एस एन ओ टू, इसको अपन बोलते हैं कैसेटेराइट, कैसेटेराइट, और it is also called tin stone. तो टिन इस फॉर्म में मिल जाएगा, तो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसका अकरेंस, और आसान भी है काफी। कार्बन तो आपको सब पता ही है, डायमंड है, ग्रेफाइट है, बहुत सारे फॉर्म है, कमी नहीं है, फिर भी ना बहुत ज्यादा नहीं होता ये, फर्स्ट मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट नहीं है ये। हाँ जी, फिर वही कार्बन की कुछ हरकतें पिनकने वाली, अपने ही ग्रुप से अलग हरकतें जो शो करता है, एनामोलस बिहेवियर। मैंने बताया था इसका मतलब क्या होता है वैसे। लिटरल मीनिंग तो यह है कि नियम विरुद्ध, नियम विरुद्ध, ठीक है। क्यों ऐसा क्यों? आप उसको छोटू कह के चढ़ा रहे हो, स्मॉल साइज है तो वो क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज्यादा, क्योंकि वो साइज के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, साइज ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम। आयनाइजेशन एंथैल्पी हमने पहले ही देख लिया, साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी। और इसके अलावा इसके पास भी नहीं है क्या, डी ऑर्बिटल, क्योंकि सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है। सेकेंड पीरियड वाले जो होते हैं डज नॉट हैव, क्या नहीं होते, does not have two D, exist ही नहीं करता ना two D, vacant D orbital ही नहीं होती है। हालाँकि कार्बन की एक खास बात क्या है, unique ability to form stable pi bonds बना लेता है, क्योंकि साइज छोटा होता है, डबल बॉन्ड बन जाता है, ट्रिपल बॉन्ड बन जाता है, तो two P two P overlapping क्योंकि स्ट्रांग होती है अपनी। आगे मैक्सिमम कोवैलेंसी कार्बन की कितनी है, सेकंड पीरियड एलिमेंट है, बताओ बताओ, वैकेंट डी ऑर्बिटल है नहीं, सेकंड पीरियड एलिमेंट है, वैलेंस सेल में टू एस टू पी बस है, चार ऑर्बिटल, ज्यादा से ज्यादा चार बॉन्ड, ज्यादा से ज्यादा चार बॉन्ड, तो कितनी होगी, चार। आगे बढ़ते हैं, सो आगे देखते हैं अब अपन जरा। नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टीज, बाहर से कैसा दिख रहा है, मोटा काला गोरा, ये वाली बात कर रहे हैं, अंदर से कैसा है, अच्छा बुरा, वो एक अलग बात है, केमिकल हो गई वो, तो बाहर वाली बात कर लेते हैं। सारे के सारे सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर में, सारे के सारे। कार्बन सिलिकॉन क्या है, नॉन मेटल्स है, बता चुका हूँ। जर्मेनियम अपना मेटलॉइड है, टिन और लेड क्या है अपने सॉफ्ट मेटल, जिनका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट, स्पेशली मेल्टिंग पॉइंट याद रखो कम होता है।
ट्रेंड्स की बात करते हैं, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज की ट्रेंड, है ना। तो अब अपन ट्रेंड में जब चलेंगे तो पहले अपन चलते हैं कोवेलेंट रेडियाई में। तो यार कोवेलेंट रेडियाई तो डाउन द ग्रुप, याद रखना, down the group, down the group, top to bottom, size बढ़ रहा है, कोई नाटक ज्यादा नहीं है, जितने नाटक 13 में थे ऐसा कुछ नहीं है, और नाटक नहीं है इसलिए लेस इंपॉर्टेंट है, नाटक होते तो मोर इंपॉर्टेंट होता। तो down the group carbon, silicon, germanium, tin, lead. बस एक चीज खास है यहां पर, टिन और लेड में डिफरेंस जो होता है वो बहुत कम होता है, डिफरेंस इज वेरी स्मॉल, बहुत कम होता है भाई, स्मॉल होता है ये डिफरेंस। क्या होता है कम? कारण सोचो, सोचो, सोचोगे तो पता लगेगा। लेड में फिर क्या आ जाएगा, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, क्योंकि ये लैंथेनम के बाद का एलिमेंट है और लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन लैंथेनम और लैंथेनम के बाद के सभी एलिमेंट पे लगता है, तो डिफरेंस कम है, फिर भी लेड ही स्लाइटली साइज में बड़ा है। दूसरा ट्रेंड है आयनाइजेशन एनर्जी में चलते हैं, जो कि फिर से साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और यहां पर चूंकि रेडियाई में कोई नाटक नहीं है तो आयनाइजेशन एनर्जी में ज्यादा नाटक नहीं है, ज्यादा नाटक नहीं है, थोड़े तो चलेंगे ना यार, मजा ही क्या आएगा फिर तो, फिर वो सीधा सीधा हो जाएगा। तो कार्बन का साइज देखो, साइज छोटा होगा, आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ेगी, तो कार्बन आगे, फिर सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन, लेड। ऐसे ये कार्बन आगे क्यों है? ये सब जो है ना, ये लोग, ये सब three D covalent giant network बनाते हैं। अब कार्बन मिलेगा किस फॉर्म में तुमको? डायमंड, ग्रेफाइट, सिलिकॉन, सिलिकेट के फॉर्म में, तो इसलिए बोल रहे हैं अपन। और नहीं तो कार्बन अकेला अगर हुआ तो क्या कर लेगा? ऐसे ही तो कर लेगा। सिलिकॉन भी ऐसे चार बॉन्ड बना लेता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना लेता है। और जो लोग नेटवर्क लाइक थ्री डी स्ट्रक्चर बनाएंगे, ध्यान रखना, उनको, उनमें हमेशा मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा। बोरोन याद करो, बोरोन। तो कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, और फिर क्या आ गया? लेड आगे, टिन पीछे, लेड आगे, टिन पीछे। कारण क्या है भाई? तो देखो यहां पर लेड आगे और टिन पीछे होने का कारण यह है क्योंकि इसमें लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन था, है ना। अब मेरी बात को समझो, हो क्या रहा है, टिन का साइज इतना है, लेड का भी इतना ही है लगभग, लगभग थोड़ा सा ही फर्क है। तो हो क्या रहा है, उतने ही डिस्टेंस से टिन और थैलियम के न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को पुल कर रहे हैं, पर थैलियम में प्रोटॉन ज्यादा, प्रोटॉन ज्यादा, इफेक्टिव चार्ज ज्यादा, तो उसका ज्यादा हो जाता है, थोड़ा थोड़ा ज्यादा देन टिन से। तो ये ध्यान रख लो। फिर मैं ऐसे इंपॉर्टेंट मार्क कर दे रहा हूं भाई, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डाउन द ग्रुप, फिर वही साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, है ना। इसलिए कह रहा हूँ छोटू छोटू मत बोला करो किसी को, क्योंकि वो साइज के चक्कर में देखो नाटक हो रहा है, सब आगे निकल गए कार्बन वाले। सो कार्बन आगे, फिर लेड आगे, जबकि लेड एक मेटल है, पर बात क्या है, लेड में क्या चल रहा था, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। तो लेड का साइज इतना था, एज पर ट्रेंड इतना था, होना था, पर हुआ इतना। इसका मतलब है कि उसका जो न्यूक्लियस है बहुत स्ट्रांगली क्या लगा रहा है, पुल, तो उसकी विड्रॉ या खींचने की टेंडेंसी बढ़ गई, एंड दैट्स वाई लेड आगे निकल गया। सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन की लगभग लगभग दोनों की क्या है, सेम है, तो इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं, बात ही नहीं है इसमें तो। आगे देखो मेल्टिंग पॉइंट का ट्रेंड देखो, मेल्टिंग पॉइंट का तो कार्बन का बहुत ज्यादा है, लेकिन ये कौन सा कार्बन है, तो कार्बन का ये फॉर्म डायमंड वाला ले लो, सिलिकॉन ले लो, फिर जर्मेनियम और लेड और टिन। लेड और टिन में थोड़ा सा नाटक रहेगा ही, याद रखना जरा, ये इंपॉर्टेंट है। टिन और लेड में लेड ज्यादा सॉफ्ट है, तो यार लेड ना इतना सॉफ्ट है, इतना मेलिएबल है कि उसकी शर्ट बनवा सकते हैं अपन। और न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं ना, जहां पर रेडियो एक्टिव रिएक्शन है, जहां हार्मफुल रेडिएशन होती है, वहां पर क्या होता है, लोग लेड वेड की शर्ट पहनते हैं, हार्मफुल रेडिएशन एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये छोटे छोटे से ये जिग्स जो आ रहे हैं ट्रेंड में, यही इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए, इस पर ज्यादा ध्यान देना भाई। बॉइलिंग पॉइंट देखो, कार्बन आगे सिलिकॉन आगे, वही थ्री डी लैटिस बना के बैठे हो तुम, बाकी एक एक एटम। और जर्मेनियम टिन लेड में क्या है, तो यहाँ पर क्या मेटेलिक बॉन्डिंग आ जाती है थोड़ा सीन में। टिन विन और लेड वेड में क्या होता है, मेटेलिक बॉन्डिंग थोड़ा कम होती है, कम कम इसलिए क्योंकि आप अपने इलेक्ट्रॉन को पकड़ के बैठे हो, जान ही नहीं दे रहे उसको खेलने मेटेलिक बॉन्डिंग में, तो इस चक्कर में ऐसा होता है। हाँ डेंसिटी हमेशा की तरह मास, मास ज़्यादा, डेंसिटी ज़्यादा। वैसे भी इनमें तो टॉप टू बॉटम साइज थोड़ा सा क्या है, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन से घटता है, जितना बढ़ना था उतना नहीं बढ़ पाता है। अच्छा, तो फिर क्या ट्रेंड क्या है, ट्रेंड क्या है, कार्बन देखो, कार्बन अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, कार्बन का कौन सा वाला ले रहे हो ये देखना पड़ेगा अपन को। डायमंड लोगे तो 3.51 है, और सिलिकॉन से कंपेयर कराओगे तो ज़्यादा आएगा, लेकिन ग्रेफाइट लोगे तो 2.2 है, सिलिकॉन से कंपेयर कराओगे कम आ जाएगा। पेपर में क्या करेंगे वो बताएगा डायमंड लेना, नहीं बोला तो डायमंड ले लेना। वैसे तो थर्मोडायनेमिकली मोस्ट स्टेबल फॉर्म लेना चाहिए, पर एनसीईआरटी ने ये ट्रेंड लिखते वक्त लिख दिया है कार्बन के नीचे डायमंड वाला इतना, ग्रेफाइट वाला इतना, तो वो हो, अ, क्लियरली आपको बताएगा। और फिर उसके बाद आप देखते जाओ लेड तक जाते जाते डेंसिटी बढ़ रही है, है ना। तो ट्रेंड में थोड़ा इंपॉर्टेंट क्या था, ये वाला डाउन द ग्रुप डेंसिटी बढ़ रही थी, मास बढ़ रहा था, बस कार्बन डायमंड वाला आने से कार्बन सिलिकॉन में स्विच मार देना, ग्रेफाइट में मत मारना।
एक एडिशनल इंफॉर्मेशन और है मेरे पास, यहाँ पर देखो जरा, टिन के भी दो फॉर्म होते हैं, एक अल्फा टिन होता है, एक बीटा टिन होता है, है ना। तो अल्फा से बीटा वाला जो है इसका लैटिस का अरेंजमेंट बस दोनों में अलग अलग होता है। एक अल्फा वाले को ग्रे टिन बोलते हैं, उसको व्हाइट टिन बोलते हैं। व्हाइट वाला मेटेलिक होता है, तो ये ध्यान रखना है। मतलब वहाँ पर एक मेटल लैटिस बनता है और यहाँ पर अलग तरीके का डायमंड जैसा लैटिस बनता है। डायमंड जैसा लैटिस बनने का मतलब कि टिन भी ऐसा करने की कोशिश करता है। भाई लेड तो कर ही नहीं सकता, लेड को कैटेनेशन ही नहीं पसंद है, तो ऐसा। चलो आगे देखते हैं, जेई का एक क्वेश्चन लगा लेते हैं, निपटा देते हैं इसको जरा। Correct order of bond enthalpy, bond को तोड़ने के लिए लगने वाली ऊर्जा एनर्जी का सही क्रम बताइए, बताइए फिर। तो क्या करेंगे अपन फिर भाई, टॉप टू बॉटम लिख लेते हैं ना, लिख लेते हैं कि top to bottom bond length क्या होगी, पड़ेगी, तो बॉन्ड को तोड़ने की एनर्जी क्या होगी, घटेगी, ठीक है। तो डाउन द ग्रुप देखो, सबसे छोटा कार्बन कार्बन होगा, उससे बड़ा बॉन्ड सिलिकॉन का होगा, तो बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगी। बॉन्ड सिलिकॉन सिलिकॉन की बॉन्ड लेंथ ज्यादा पर बॉन्ड एनर्जी कम। लगाओ फिर लगाओ, तो बॉन्ड एनर्जी निकालना है, तो सबसे छोटा बॉन्ड जिसका होगा उसकी एनर्जी ज्यादा होगी। तो ये ठीक है कार्बन सिलिकॉन, पर यहाँ पर थोड़ा नाटक हो गया, टिन जर्मेनियम हो गया, जल्दी मत मचाना इसलिए कह रहा हूँ। कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम टिन मिल गया। अगर हम में पेशेंस नहीं होगा तो हम हो सकता है सी टिक मार दे, डी पढ़े ही ना, गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए बी केयरफुल, ध्यान देना, सारे ऑप्शन पढ़ना जरूरी है। ये रहा आंसर। क्या ग्रुप 14 में इनर्ट पेयर इफेक्ट है? बिल्कुल है। तो उससे क्या होगा? अच्छा ग्रुप 14 में देखो कॉन्फ़िगरेशन क्या आया था, N S two N P two आया था अपना, तो उसमें दो स्टेट थे, एक प्लस फोर था और एक प्लस टू था, है ना। प्लस फोर वाले की स्टेबिलिटी डाउन द ग्रुप घटेगी। क्यों घटेगी? अलाउ ही नहीं कर रहा अपने इलेक्ट्रॉन को बॉन्डिंग में, तो एस वाला इनर्ट हो जाता है ना, इनर्ट। तो फिर लिखा गया है प्लस टू वाले की जो स्टेबिलिटी है क्या हो रही है, डाउन द ग्रुप बढ़ रही है, प्लस फोर वाले की डाउन द ग्रुप क्या हो रही है, घट रही है। तो प्लस टू और प्लस फोर का अगर ऑर्डर लिखना है तो क्या लिखें? और अच्छा प्लस टू प्लस फोर में भी एक बात ध्यान रखा करो, टॉप के दो या तीन तो हायर स्टेट ही ओनली शो करते हैं, नीचे वाले ही दोनों शो करते हैं जनरली। कार्बन को प्लस टू पसंद नहीं है, कार्बन जनरली रेयरली ही प्लस टू शो करता है, सिलिकॉन तो ये लोग प्लस फोर करते हैं। इसलिए अपन कहाँ से लिखें, अगर लिखना है तो आप ना जर्मेनियम से लिखो, कार्बन सिलिकॉन में तो फिर बात कंपैरिजन ही नहीं बनता ना यार, तो अपन जर्मेनियम से बात करते हैं। कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम, जर्मेनियम में प्लस टू जर्मेनियम, टिन और लेड, और यहां भी लिखकर रख लो जर्मेनियम, टिन और लेड, ये रहा। अब क्या करना है देखो जरा, plus two down the group क्या होगा, डाउन द ग्रुप बढ़ेगा तो प्लस टू का ऑर्डर ये आ जाएगा, प्लस फोर इसका उल्टा होगा तो फिर एक एरर हो गई ना, यहाँ प्लस फोर लिख लो सबको पहले, ये तो गलत हो गया ना, सही कर लो यार, प्लस फोर लिखो, प्लस फोर जर्मेनियम, टिन और लेड, लेड। चलो अब बताओ, तो plus four down the group क्या होगा, स्टेबिलिटी घटेगा, है ना, तो फिर क्या होगा, जर्मेनियम सबसे ज्यादा होगा, ऐसा आया। आसान है, एकदम आसान है। चलो आगे देखते हैं आगे क्या है अपने पास। तो आगे अब अपन बात करते हैं ट्रेंड्स की। तो ट्रेंड में आपको दो बातें बहुत अच्छे से समझनी है, ये रट लो, रट लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत, ये रट लो भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं कहता जा रहा हूं। टिन का प्लस फोर फेवरेट है और लेड का प्लस टू फेवरेट है। तो जर्मेनियम, अच्छा बाकी जर्मेनियम, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, वो सब प्लस फोर वाले ही हैं। तो जर्मेनियम प्लस टू में एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट बन जाएगा, क्योंकि जर्मेनियम प्लस फोर में जाएगा तो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, खुद ऑक्सीडाइज हुआ तो सामने वाला क्या होगा, रिड्यूस ही होगा ना, फेंक के मारेगा, ले इलेक्ट्रॉन ले, मेरे को प्लस फोर चाहिए तो चाहिए। अच्छा जर्मेनियम प्लस फोर में फिर प्लस फोर में जाके नाटक नहीं है, प्लस फोर में जाके बोलेगा हाँ अभी मैं मजे में। Tin plus two, again plus two से प्लस फोर जाने वाला, ऑक्सीडाइज होने वाला, खुद रिड्यूसिंग एजेंट, लेकिन प्लस फोर में क्या है, स्टेबल भी है, कोवलेंट भी है। कोवलेंट क्यों है भैया, टिन तो मेटल था, पोलराइजिंग पावर यार, पोलराइजिंग पावर ज्यादा, तो पोलराइजिंग पावर ज्यादा तो कैसे, कैसे मतलब ये चीज ऐसा हुआ कि टिन में क्या हुआ कि कॉन्ट्रैक्शन भी थे ना, पुअर स्क्रीनिंग भी थी ना, तो साइज छोटा भी था, चार्ज डेंसिटी भी ज्यादा थी, तो पोलराइजिंग पावर भी ज्यादा हो गई। चलो लेड में आ जाओ, लेड देखो जरा, प्लस टू में स्टेबल हो रहा है और आयनिक हो रहा है, ज्यादातर आयनिक मोस्टली, है ना। प्लस फोर में लेकिन उल्टा है, ऑक्सीडाइजिंग, क्योंकि लेड कहां जाना चाह रहा है, प्लस टू में जाना चाह रहा है, कैसे जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन मांग के, खुद रिड्यूस होगा ना, तो बन क्या जाएगा, अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो कंपाउंड जो है प्लस टू में ज्यादा आयनिक है देन इन प्लस फोर। हाँ भैया अब हमें अच्छे से पता है, अब हम सीख गए हैं, क्योंकि इसका कारण क्या है, फजान्स रूल को फॉलो करें तो polarising power of cation is directly proportional to charge.
तो प्लस फोर वालों की पोलराइजिंग पावर प्लस टू से ज्यादा, तो प्लस फोर वाले क्या बन गए अच्छे, क्या बन गए अच्छे? हाँ, पोलराइजिंग पावर लगाने वाला अच्छा, कोवालेंट कैरेक्टर शो करने वाले बन गए। चलो आगे देखते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट देख लो जरा। Carbon plus four, silicon, germanium सब पता है ऑलरेडी। अब देखो जरा, है ना, प्लस फोर के अलावा माइनस फोर ऑल्सो, सिलिकॉन भी minus four can be possible, minus four also, ऐसे चलता जाएगा। लेड थोड़ा माइनस वाली टेंडेंसी कम, मेटल, मेटल, मैं मेटल, मेरे को इलेक्ट्रॉन देने का, लेने का नहीं, इसलिए ऐसा। तो those have vacant d orbital undergo hydrolysis, ये बात तो पता लग गई थी, है ना। वाटर की मम्मा ने भी बता रखा था कि तेरे पास कोई आए कटोरा लेके तो उसको जाके लोन पेयर दे देने का, क्योंकि उससे ज्यादा बॉन्ड ज्यादा stability. And have tendency to form complexes by accepting electron pair. ठीक है भाई, वैकेंट डी ऑर्बिटल इसलिए ऐसा कर पा रहे होगे। From down the, from donor species like ऐसा, देखो ऐसा ही एफ सिक्स टू माइनस बन गया, जबकि silicon plus four generally show करता है, मतलब सिलिकॉन जनरली चार बॉन्ड बनाता है, है तो वहाँ भी प्लस फोर में ही, पर हो क्या रहा है ना, अपने पास है डी ऑर्बिटल खाली ऐसे, तो एफ माइनस आसपास जो घूम रहे थे वो आके दे गए पेयर, तो S I F six two minus तक चला गया, बिकॉज ये वैकेंट डी ऑर्बिटल रखता है इसलिए ऐसा हो पाया। आगे देखो जरा, अच्छा ये प्योर वैकेंट डी ऑर्बिटल में है ना, नहीं वो मिक्सिंग विक्सिंग करनी पड़ती है अपन को, बाद में फिर हाइब्रिडाइजेशन कुछ और आ जाता है। अच्छा ये बताओ सी सी एल फोर हाइड्रोलाइज होगा या नहीं होगा, ये बताओ, आप बताओ, इस पर आपको दिया है ना, पाँच सेकंड का टाइम दे रहा हूं, बताओ, ट्राई करो। सी सी एल फोर हाइड्रोलाइज होगा या नहीं? हाँ नहीं, नो। क्यों नहीं होगा? कार्बन के पास चार ही ऑर्बिटल है और चारों से बॉन्ड बना रखा है, तो आने वाला जो वाटर का लोन पेयर आकर, वाटर आकर जो लोन पेयर देगा वो देगा किसमें? हाइड्रोलाइज ही नहीं हो पाएगा। तो carbon does not have vacant d orbital, does not have vacant orbital, ये डी होना नहीं, वैकेंट ऑर्बिटल होना जरूरी है। तो कार्बन के पास नहीं है इसलिए कार्बन हाइड्रोलाइज नहीं होगा, सी सी एल फोर हाइड्रोलाइज नहीं होगा। सिलिकॉन होगा क्या? अगर मान लो सी सी एल फोर की जगह S I C L four हो जाए तब है कि हाँ ये हाइड्रोलाइज होगा, तब ये वाटर से रिएक्ट करेगा। तो हाइड्रोलाइज होने के लिए कंडीशन पता लग गई अपन को। चलो रिएक्शन लिखते हैं, इस बार खुद से लिखते हैं थोड़ा थोड़ा ना। आ, सारे के सारे एलिमेंट ऑक्सीजन से कंबाइन कर लेते हैं। अगर एक्सेस होगा तो ई ओ टू बन जाएगा, वरना ई ओ बन जाएगा, मतलब डाइऑक्साइड बन जाएँगे प्लस फोर वाले, प्लस टू में क्या बना लेंगे ये लोग, मोनोऑक्साइड।
ऐसा बना लेंगे। चलो बनाओ, कार्बन लिख लो यहाँ पर, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और lead. Carbon, silicon, germanium, tin और लेड। मैं दो बार इसलिए लिख रहा हूं, एक बार अपन डाइऑक्साइड लिख लेंगे, एक बार मोनोऑक्साइड लिख लेंगे। पहले डाई वाला लिख लेते हैं, C O two, S I O two, G E O two, S N O two, P B O two, और यहाँ C O, S I O, G O, S N O, P B O. चलो बेसन गाल जी पर याद करो, बेसन गाल जी पर याद करो, याद करो एम्फोट्रिक वाले, है ना। तो यहां पर देखो, पहले तो इनकी बात कर लो जरा। ऑक्साइड जो न्यूट्रल होते हैं पहले उनको याद कर लो यार, इससे फायदा क्या मिलेगा ना अपन को, दिक्कत ही नहीं होगी फिर। फिर एसिडिक बेसिक बचे, एम्फोट्रिक कर ही लिया आपने। तो तीन ही याद करने हैं इसमें, C O, N O, N two O, बस तीन ही है अपने पास। कई जगहों पे वाटर लिखा होता है पर मुझे नहीं लगता वाटर एम्फोट्रिक हो सकता है, है ना, तो वाटर ना लिखें तो बेटर है। अच्छा यहां चालू करो, तो कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, एन फॉर न्यूट्रल। अच्छा ऐसा ही हो सिलिकॉन प्लस टू अनस्टेबल है, क्योंकि सिलिकॉन को प्लस फोर पसंद है, एट वेरी हाई टेम्परेचर ही हो पाएगा, तो लो टेम्परेचर में तो ये ना हो पाएगा, है ना। और C O two, S I O two ये सब क्या है अपने एसिडिक है। बेसन, सन, बेरिलियम, सन मतलब ये था, तो ये वाले अपने क्या हो गए, ठीक ठाक एसिडिक, ना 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 बेसिक, बेसिक क्यों बेसिक होंगे? बेसिक तो होंगे पर एसिडिक भी होंगे, क्यों कि ये एम्फोट्रिक थे। थोड़ा याद करो ना, देखो बेसन, गाल, गाल और जीभ पर, ऐसा याद आया, टिन आ गया इसमें, लेड आ गया इसमें, तो ये आ गए, ये दोनों क्या है एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक। जर्मेनियम का क्या करें, तो जर्मेनियम के साथ समस्या यह है कि डिपेंड करता है ये, है ना। अब मिडिल ऑफ द सीरीज है, एम्फोट्रिक की लिस्ट में अपन लिखते नहीं है जनरली, तो जर्मेनियम में ठीक ठाक मेटालिक करेक्टर होता है, एसिडिक तो नहीं मानते, बेसिक मान लेते हैं अपन उसको, तो स्लाइटली बेसिक अपन ऐसा लिख लेते हैं, ठीक है। चलो इस रिएक्शन को कंप्लीट करके देखो, कार्बन, ऑक्सीजन और N2, कार्बन, ऑक्सीजन और N2। अच्छा ये N2 की बॉन्ड एनर्जी याद करो जरा, N ट्रिपल बॉन्ड N याद करेंगे तो आपको बताया था 950 के आसपास है, 949 है एक्चुअल वैल्यू, किलो जूल पर मोल। यार ये बहुत ज्यादा है, इतनी आसानी से थोड़ी ना मिलेगी, तो ऑलमोस्ट इनर्ट टाइप का बना रहेगा ये तो। तो पहले कौन रिएक्ट कर जाएगा? ये कर जाएंगे, और क्या बन जाएगा? सीओ। सीओ। आपने ऑक्सीजन के नीचे क्या नहीं लिखा? एक्सेस नहीं लिखा, तो मैं, मैं एक्सेस मानूंगा नहीं, तो मेरे पास फिर सीओ प्लस एन टू बन जाएगा। अच्छा, ऐसा किया ही क्यों, एन टू लिया ही क्यों? मेरे को एयर से रिएक्ट कराना था, तो एयर में आ ही जाएगा ना वो, तो प्योर ऑक्सीजन से थोड़ी ना करा रहे थे अपन। अच्छा, ये जो बना इसका नाम याद कर लो, प्रोड्यूसर गैस। एक होता है सिन गैस। सिन गैस मैं यहां साइड में बता दे रहा हूं, synthesis gas, mixture of CO plus H, H two लिख सकते हो, या इसको थोड़ा सा सुधार के लिख लेते हैं, है ना। सिन गैस भी है अपने पास जिसमें सीओ और एच टू ओ आ जाएगा। अच्छा, फिलहाल तो अपन इसकी बात कर लेते हैं। इस पे देखो जरा, प्रोड्यूसर गैस में क्या होता है। प्रोड्यूसर गैस एक इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल फ्यूल होता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। तो इतना याद रखो अच्छे से। आगे बढ़ते हैं।